एक तूफ़ा अनॉस्मेंट लेकर आपके सामने है हूँ नुस्ट अवेटिंग रेगुलेशन इस है शेयर बेस एंप्लोई बेनिफिट एंड स्वेट इकुटी रेगुलेशन तो फॉट इन दोनों रेगुलेशन को सेवी ने कर दिया है मर्ज और आपके सामने अचुकि एक नहीं रेगुलेशन से भी शेयर बेस इंप्लोई बेनिफिट एंड स्वेट इकुटी रेगुलेशन 2021 तो मेटा जी उसका पूरा विडियो यह मैंने रेकॉर्ड के इसके अंदर यूहाफ दे रेगुलेशन आपके सिलिबस में रेगुलेशन में end to end इस वीडियो के अंदर अन्द इस इस बढ़ीशन देखने है और नहीं है और प्रफेशनल ऑच्चे तोनों बच्चों ने यह एंग्युलेशन इमांदारी से डेखनी है यह बीच्चों ने यह इस उपर सिंपलिफाइट रेगुलेशन इस जास एक बार देखने के जरौत एक आप आपने देख ल होगा इसके बाद में दूसरी बात में हाँ पर कर लिता हूं येस अलोड अव स्टूरेंट्स वर स्ट्रॉगलिंग टू फाइंड दी नोट्स तो यह जो रेगुलेशन के नोट्स भी है या फिर हमारे कोई भी नोट्स होते हैं आपको कहां पर मिलेंगे मैं आपको बता रहत इसका भी नोट्स आपको मिल जाएंगे इसके लावा हमारा चैनल है शुबं सुखलिचा में टॉट्ट इसके लावा एक और आपका सवाल था इसका में जवाब देता हूं विद रिस्पेक्ट तो अदर अमेंडमेंट्स यह मैंने आपका क्या क्या एक रेगुलेशन हमने एंड-to-end कप्लीट कर लिए इसी प्रकार से एक और धुवादार रेगुलेशन में आपके लिकर आने वाला हूं पूरी की पूरी मेरी जिम्यदारी है आपकी जिम्यदारी क्या है कि आप अपने रेगुलर कंटेंट को अच्छे से पढ़ते तो फिर आपको अमेंडमेंट्स अब्सॉप करने में इस होती है थोड़ी सी तो आप जी जान से अपना सिर्विस कम्रीट करने पर फोकुस करिये सारे सब्जेक्स के कंपनी लोग सिक्योर्टी लोग फंडिंग M.C.S. I.D.C. सब के अमेंडमेंट्स की end-to-end जिम्यदारी मेरी है आपने अपने पर कहने है आप अपने अपने पर क्या करने है आप अपनी जू अपनी असलिटी का पाने है। अपना syllabus completion का पाट है, आप अपनी अच्छे से करिये, एस अच्छे से लिखिये और अपना पाट प्ले करिये, अच्छे से, रिमीनिंग रिविजिन अमिंटमें पूरा पाट में प्ले करेंगा, अरे भाई, सहाब आपको एक्जाम में मज़ा जाएगा, एक है, एक है, एक है, Yes people, a very good morning to all of you, good morning people, आज, इस Sunday, सुबह सुबह, हम लोग मिले हैं, एक उदेश्य के साथ, बहुत ही पयाला उदेश्य है, तो हमेशा आपके मजे लेता हैं, इस वर आपके मजे लिए हैं, सेभी ने, तो क्या हुआ है, आपको तोड़ा साब बैगराउंड देता हूं, फिर म तो स्कोरिंग रहेगा, आसान भी रहेगा, पर आपको समय देना होगा इसको अब्सॉर्ब इन होने के लिए, चैसी कि हम शुरू से बढ़ रहे हैं, चैप्टर इसको भी difficult नहीं होते हैं, चैप्टर के सिर्फ कुछ topics difficult होते हैं, तो हम अगर उन दो-तीन topics को अच्छे समझ फ़ुरा चैप्टर काफी असान जाता है, तो यहां पर भी एक ही ऐसे topic अज़ाता है, तो यहां पर भी एक ही ऐसे topic आएगा, तो हैं पढ़ाउगा, तो मैं पढ़ाउंगा, मस्ती से, बागिसे chapter is super easy, इस गोँड़ फेच्च यॉट छुडरेफू मक्स इन इए एक Shares का टाइप बुता है जो आप अपने कंपनी की Employees और डिरेक्टर्स को देते हैं आप नाम देखो, नाम का है, Sweat Equity Sweat, पसीना, लॉजिक वहीं से आया है कि जो हमारे कंपनी में काम करते हैं, Employees and Directors उन लोगों को हम कुछ Equity Shares देंगे, उनको मोटिवेट करने के लिए तो यह एक Regulation अल्रडी था, Issue of Sweat Equity Shares Regulation 2002 साथ में एक और Regulation था, SEBI, Share Based Employee Benefit Regulation 2014 इसके अंदर भी आप अपने Employees को मोटिवेट करने के लिए उनको Shares देते थे जो बचपन से आप सुन रहे है ESOPS, ESPS यह आपने सुना होगा, यह सब स्कीम इसके अंदर होती थी Share Based Employee Benefit Regulation 2014 फिर SEBI को लगा, कि भाया जी, यह जो Sweat Equity Regulation है यह भी Employees के Benefit के लिए है, यह भी Shares के थुरू हो रही है यह जो Share Based Employee Benefit Regulation है, यह भी Employee के लिए है और यह भी Share Based हो रही है, तो why not to merge these two regulations तो SEBI ने क्या किया, SEBI ने दोनों regulation को SEBI Sweat Equity Regulation 2002 and SEBI Share Based Employee Benefit Regulation 2014 इसको merge करके नया regulation मनाया और उस नया regulation का नाम है SEBI Share Based Employee Benefit and Sweat Equity Regulation 2021 सुनो मेरी बात, दिमाग शुन या लगाना है पहले एक regulation थी, SEBI Sweat Equity Regulation 2002 SEBI Share Based Employee Benefit Regulation 2014 अब इसको merge करेंगे, तो ने क्या क्या, SEBI Share Based Employee Benefit and Sweat Equity Regulation 2021 तो दोनों regulation को merge कर दिया है, ठीक है I repeat, इसके content में ज्यादा differentiation नहीं है जो पुराने regulation के content में था, वही इन्होंने merge करके एक regulation के content में ले लिया, तो content में ज्यादा difference नहीं है लेकिन बस यह पहले दो regulation हुआ करती थी और यह अब एक regulation हो गई है, हमारा target रहेगा के इस session के पूरी regulation को मच्छे से पढ़के wrap-up करें Are you all with me? ठेक है? तो बहुत आसान regulation है, बड़ा मसा हैगा चल, सबसे बहले क्या करते है, हम इस regulation के bear act को देखने की कोशिश करते हैं इधर अब, 100% focus on the screen SEBI, Securities and Exchange Board of India, Share Based Employee Benefit and Sweat Equity Regulation 2021 ठीक है साब, अब इसको अगर हम देखने की कोशिश करते है, chapter 1 preliminary आता है, जैसे कि हर एक act या regulation हम देखते है इनिशली preliminary chapter होता है, short title commencement and application के कब से commence होगा, इसका short title क्या है इसकी applicability क्या है, this will be applicable to ESOPs this will be applicable to ESPS सुना होगा कभी ESOP, ESPS दोनों अलग चीजें होती है, दोनों के अलग-अलग conditions है, discuss करेंगे हम उसको भी lecture के अंदर आजी stock appreciation right scheme, क्या तूफान concept है, SAR का, SAR भी बढ़ेंगे, general employee benefit scheme, retirement benefit scheme, theoretical है, यह भी बढ़ेंगे और last में आता है, sweat equity share, तो जो पुरानी regulation थी, उसके अंदर applicability में सिर्फ 5 point हुआ करते थे share based employee benefit के अंदर 5 point हुआ करते थे, अब उन्होंने sweat equity को भी mix कर दिया, तो applicability में 6 point ले लिए, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है फिर यह time pass, definition sections चलती है, बहुत सारी, ठीक है आपके काम की चीज़ पर लाता हूं मैं सीधा Chapter 2 Scheme Implementation and Process, तो यह Chapter 2 आ जाता है, जिसमे Scheme Implementation and Process की बात करते है रुकना रुकना आप स्क्रीन पर देखते रहो Chapter 3 Administration of certain specific schemes होती है, ठीक है Chapter 3 चल रहा है, Chapter 4 का इंतिसार है मुझको Chapter 4 Issue of Sweat Equity Share, समझना अच्छे से मैं का मतलब कहा है SEBI Share Based Employee Benefit and Sweat Equity Regulation 2021 अब यह कैसे बनी है, इसका background मैं आपको पढ़ा दिया है that is also very easy, के पहले regulation थी SEBI Sweat Equity Regulation 2002 and SEBI Share Based Employee Benefit Regulation 2014 In दोनों को Merge करके SEBI ने जो Regulation रिसेंटली बनाई है that is SEBI Share Based Employee Benefit and Sweat Equity Regulation 2021 Easy to understand अभी तरह कुछ high-five चली नहीं रहे अब मैं जब इस regulation के अंदर जाता हूं तब मैंने यह देखा कि इस regulation का जो Chapter 1 है वो तो Preliminary है Preliminary मतलब वो तो सब के लिए apply के बहले Prelim एक introduction है उसके बाद में आता है Chapter 2 and Chapter 3 यह जो Chapter 2 और Chapter 3 हमने पड़े on the day these are specific chapters for Share Based Employee benefit Chapter 2 and Chapter 3 are for Share Based Employee Benefit Schemes जो पुराना regulation था ना, समझदा मैं क्या कहने की गोशिश कर रहा हूँ, पहला जो regulation न, Share Based Employee Benefit Regulation 2014, इसका जो content है, वो लोग लेकर आया है इस नए regulation के chapter 2 और 3 के अंदर, इसका content आया है, नए regulation के chapter 2 और 3 के अंदर, जो पहले Share Based Employee Benefit Regulation थी, उसका content आया है, chapter 3 और 3, of the new regulation, Share Based Employee Benefit Schemes, इसके बाद में आता है हमारा, chapter number 4, मुझे जादा चीजों से मतलब भी नहीं है, chapter 4 पहा जाता हूँ, chapter 4 talks about sweat equity share, sweat equity shares, तो जो पहले का sweat equity share regulation, 2002 का content था, वो chapter number 4, of the new regulation के अंदर, आया है, I hope you are getting a fair idea, के पहले 2 regulation थी, merge करके एक regulation बना दी, अब इसी regulation के अंदर content है, chapter number 2 और 3 के अंदर, share based employee benefit schemes का, और chapter number 4 के अंदर, sweat equity shares का, तो हमारे life super easy हो जाती है, हमको बस ये एक regulation पढ़नी है, और हमारे ये 2 concepts, पूरे end-to-end complete हो जाते है, 100% with me, चालो, without wasting any time, let's start share based employee benefit scheme, ये detailed है, sweat equity share तो half an hour का है, sweat equity shares half an hour का concept है, उसमें समय नहीं लगेगा, main समय लगता है हमको share based employee benefit scheme के अंदर, तो without wasting any time, let's hit it, चालो, अब समझ लो, कि सब कुछ हो चुका है, अब हमारा focus है share based employee benefit scheme के ओकर, share based employee benefit schemes, सुना मेरी बात को बद अच्छे से, इसके अंदर पाच schemes है, जो की cover होती है, share based employee benefit scheme में 5 तरह की scheme cover होती है, पहले भी 5 तरह की scheme cover होती थी, कोई change नहीं है, इसके अंदर, 1, 2, 3, 4, 5, पहले दो सब से popular जो आप सबको पता है, ESOP, employee stock option, plan, ESPS, employee stock purchase scheme, 100% focus screen पे रखेंगे, employee, employee, stock, option, plan, employee, stock, purchase scheme, बहुत सारे से students होंगे, जो नहीं दोनों के नाम बहुत बार सिकें, लेकिन दोनों में exact difference क्या होता है, हम 100% उस point पाएंगे, वो भी आज ही आएंगे, पट पहले हम लोग cover करेंगे common provisions को, हम लोग एक regulation पढ़ेंगे, तो regulation ने क्या रखा है, इनके जो common provision है, जो law दोनों के उपर same है, हम पहले उस पर focus करेंगे, और end में इन दोनों के difference है, और साथ में बाकी तीनों को भी explain करूँगा, ये दो हो गए, ESOP and ESPS, third one is, SAR, SAR का कुछ बच्छों नाम सुना होगा, कुछ नहीं सुना होगा, Stock Appreciation Rights Scheme, बहुत interesting concept है, Stock Appreciation Rights Scheme, बहुत ही बढ़िया, और इसके बात के last के दो है न, वो theoretical है, एक होता है, General Employee Benefit Scheme, और ही कहा है, Retirement Benefit Scheme, क्या आपने कोई scheme General Employee Benefit के लिए बनाई है, है, Retirement के लिए, Theoretical Concepts है, General Employee Benefit Scheme, and the last one is, Retirement Benefit Scheme, Retirement Benefit Scheme, सुना मेरी बात को बहुत कैरफ़ली, चल, यह हो गए, जब भी मैं कहता हूँ, Share Based Employee Benefit Scheme, तो Share Based Employee Benefit Scheme, Share Based Employee Benefit Scheme, पाँच हो सकती एक कंपनी के अंदर, ESOP, ESPS, SAR, General Employee Benefit Scheme, and Retirement Benefit Scheme, एक आईडिया देता हूँ, वड़ना आप लोग ऐसे क्वेशन माग के साथ आगे बढ़ेंगे, Employee Stock Option Plan में क्या होता है, खलका साइडिया दे रहा हूँ, Employee Stock Option Plan के अंदर, एक कंपनी ऐसा कहती है, कि जो भी मेरे Employees है, मैं कंडिशन रखूँगा, आप में से जो जो लोग उस कंडिशन को कंप्लाय करते हैं, उनको मैं Shares दोंगा at a given price, For Example, आज Reliance के share का market price है, For Example, 2400, 2400 is the market price of Reliance, फोकुस करणा, Reliance announces कि जो जो employees, दो साल तक मेरे Employment में रहेंगे, जो जो employees, दो साल तक मेरे Employment में रहेंगे, उनको मैं हर एक employee को 100 shares of Reliance दोंगा, at the price of 1500 रुपीस पर share, Reliance का तब का market price के चल रहा है, 2400, मुकेश अमानी के कहता है, हर वो employee, जो मेरे Employment में रहा, जिसने job नहीं छोडी Reliance पे, for 2 years, I'll give him every employee 100 shares each, at the price of 1500 पर share, अब ये employee को choice मिलती है, कि आपको इस scheme के लिए register होना है, या नहीं होना है, Employee Stock Option Plan, Option दिया जा रहा है employee को, कि आपको इस scheme में register होना है के नहीं होना है, कुछ employees सोचते हैं कि नहीं मुझे register नहीं होना, मेरी तो salary जो है न, क्योंकि मुझे 100 share, 1500 मैं खरीदने होंगे, 1500 रुपए तो होने चाहिए, मेरी salary इतनी है कि मैं वो 1500 रुपए भी afford नहीं कर सकता, मुझे नहीं लेना है scheme, या फिर मैं 2 साल तक employment में रहना ही नहीं चाहता हूँ, तो मुझे scheme नहीं लेना है, तो employee stock option plan में आपको एक option दिया जाता है, जो employee stock option को avail करते हैं, कि हाँ हम scheme में register होना चाहते हैं, उनके every month की salary से एक proportion cut होता जाएगा फिर, दो साल तक, दो साल तक every month salary से एक proportion cut होता जाएगा, जैसे ही 2 साल complete होगे, तो वो divide ऐसे करेंगे, 1500 रुपीस थोड़ा थोड़ा करके लेते रहेंगे, और जैसे ही 2 साल complete हुए, उनको 100 shares allot हो जाएगे at 1500 रुपीस पर share, तो 1500 into 100, तो मान लीजे, 1500-200 के 1.5 रुपी हो रहा है, तो 1,50,000, तो 1,50,000 उनकी salary से recover किया जाएगा over a period of 2 years, तो every month थोड़ा-थोड़ा-थोड़ा deduct होगा, Employee Stock Option Scheme, मान लीजे, company में 500 employees है, मैंने अनौन्स किया, 300 नहीं scheme के लिए register किया, तो 300 के ही salary से deduct होगा, 200 लोग चाहते हैं कि भाई, हमारी salary इतनी है ही नहीं कि आप deduct करो कुछ, तो उनको उन्होंने इसके अंदर register नहीं किया, उनका choice है, यहाँ पर एक option दिया जा रहा है, इसके इसे कह जाता है, Employee Stock Option Plan, इसके अंदर Employee Stock Option Scheme भी खा जाता है, same meaning ESOP या ESOS, Employee Stock Option Scheme, Employee Stock Option Plan, same, अगर मान लीजिए, दो साल के बीच में, किसी Employee ने जॉब छोड़ दी, तो उसके जो पैसे हैं, जो भी तक उसके कट हुए, वो उसको वापस refund कर दिये जाते हैं, और वो इस Scheme के अंदर continue नहीं करता है, जो Employee 2 साल complete करता है, एंड में उसको Shares दे दिये जाते हैं, at the given discounted price, that is Employee Stock Option Plan, एक आईडिया लगा सबको, Employee Stock Purchase Scheme एकदम अलग है, Employee Stock Purchase Scheme में क्या होता है, Company का Public Issue आ रहा है, Company Public Issue का दौरान कहता है, कि हमें 5,00,000 Shares बेचने हैं, उनमें से 50,000 Shares हम Employee के लिए रिजर्व कर देते हैं, Employee के लिए रिजर्व कर सकते हैं क्या, Reservation on competitive basis, रिजर्व कर सकते हैं आप, आपने Employee के लिए 50,000 Shares रिजर्व कर दिये, कोई condition नहीं रखी हैं उन पर, उन पर बोला है कि भेया, आप आके ये Shares खरीद सकते हैं, Employee Stock Purchase Scheme, Employee Stock Purchase Scheme में कोई condition नहीं रखी जाती है, कि हम Public Issue में दे रहे हैं, उसमें एक हिस्सा Employee के लिए रख दिया है, आप आके खरीद के जा सकते हैं, Employee Stock Purchase Scheme, No Condition as such, आप खोड़ लोजिकली सोचो, देखो, of course, जब Employee Stock Purchase Scheme में भी आप देते हैं, आप Public Issue कर रहे हैं, उसमें से थोड़े Shares आप Employee के लिए रिजर्व कर रहे हैं, तो थोड़ा तो उनको Discount पे देते हो ना, है ना, एक limit है उनको Discount की, पर उनको आप थोड़ा तो Discount की उपर देते हो, My question here is, carefully understand, एक कंपनी, ESOP में Shares जादा Discount पे देगा, या ESPS में Shares जादा Discount पे देगा, ESOP में, ESPS में भी थोड़ा सा Discount देता है, पर वो सिर्फ इसके लिए, ताकि वो डिफ्रेंसियेशन कर सके, कि पब्लिक को इतने में दे रहे हैं, और आपको इतने में दे रहे हैं, ते वो डिफ्रेंसियेशन के लिए, लेकिन ESOPs are there to motivate the employees, कि आप कंपनी मत छोड़ो, हमारी कंपनी में इकाम करो, I'll tell you, कंपनी लाइक HDFC, कंपनी लाइक, KOTAK, ताटा मोटर्स, तो इनके एक बार इसके जोड़ते नहीं हैं, क्योंकि क्या होता है, और यह बार-बर ESOP की अलग-अलग scheme लाते रहते हैं, अभी एक scheme है, दो साल की, अब employee क्या सोचता है, दो साल रुख जाता हूँ ना, रुख जाता हूँ ना, जैसी दो साल खतम होने आएंगे, वो एक और ESOP की scheme लाएंगे, तीन साल की, दो साल की, तीन साल की, तो इस प्रकार से उनका employee turnover जो होता है, ratio बहुत कम रहता है, कि employees छोड़ के नहीं जाते जाता, और company का बहुत बढ़ा खर्चा होता है, employees को रखने का, बार-बार train करने का, तो इस कारण से employees, आप मुटिवेटर करते हैं अपने employees को, बात समझ में आ रही है कि, ESOP, ESPS, सार एक अलगी दुनिया है, Stock Appreciation Rights, चलो एक एक ग्जामपल से बता रहता हूं, यह जनरली मैं एंड में बताता हूं, Regulation की शुरूआत में बढ़ाता है, बढ़ा मजायाँगा, I have to motivate all the employees के अच्छे से काम करो, ठीक है? तो मैं सबको टार्गेट दूगा काम करने के लिए, बोनस देना है मुझको, तो मान लीजे, मैंने Manufacturing Division को बुला, कि है Manufacturing Division, तूफान काम करो आप, अगर आपने इस साल, मैंने Manufacturing Division को का, अगर आपने इस साल, आपको सेलरी के 10% का बोनस, आपकी सेलरी जो भी होगी इसका 10% बोनस आपको, सब खुश, सब महनत करने के लग गाए, Next, मैं गया, सेल्स टीम के पास, कि पिछले साल कितनी कार बेची थी, बोले सवार 1800, मैंने का, इस साल अगर आपने 2000 कार बेच दी न, तो आप सब को सेलरी का 10% का बोनस, सेल्स टीम को बोल जा, सेलरी का 10% का बोनस, तूफान मचा दो, नाउ सेल्स टीम भी बहुत तूफान तरीके से काम कर रहे है, मैनिफाक्चरिंग हो गया, सेल्स हो गया, और कौन सा दिविशन अच्छा रखो मैं, बनाने वाले बेशन, चलो, सिंपल, यही रखते हैं, अभी सिंपल, concept को एजी रखते हैं, अब क्या हुआ, मैनिफाक्चरिंग डिविशन ने, 2000 की जग़, 200 कार बना दी, बहुत भारी काम के है, बहुत भारी काम के है, बहुत भारी काम के है, इनोंने 200 कार बना दी, हमने का बहुत अच्छा, इनको 10% का बुनस देना पड़ेगा, सेल्स डिविशन ने इस बार सिर्फ 1200 कार बेची, इनको बुनस देंगे क्या, नहीं, बट पता है आपको, मैनेजर का तो कट गया है अपर, मैनेजर के साथ बहुत गलत हो गया, उसको बोनस भी दिना पड़ गया, मैनिफैक्टरिंग को, और ओवरॉल कंपनी का बहुत कॉस्ट भी बढ़ गया, क्योंकि अब जो यह डिफरेंस इन कार है, मानलो हजार कार है, अब हजार का का कैरिंग कोस्ट होता है, कैरिंग कोस्ट समझते हैं बचे, कोई भी चीज आपने खरीद ली, उसको आपके पास रखने का भी तो कॉस्ट होता है, आपनका बखी बुल्क में लेते हैं, आप मानलीजे कोई चीज खरीदने के लिए गया है, नोटबुक खरीदने के लिगा है, उसने कहा, कि सर एक नोटबुक लोगे तो पचास उर्पेगा, और पचास नोटबुक लोगे, तो फॉटीफाइफ में दे दूँगा, और पचास नोटबुक लिलूगा, बड़ मैं रखूंगा गहाँ पर, मैं को घर पर नहीं रखना कि बार-बार उनका ध्यान रखना पड़ेगा, तो कंपनी का केरिंग कॉस्ट और बड़ा, प्रॉफिट तो बड़ा ही नहीं क्योंकि सेल्स नहीं हुआ, और कंपनी को बोनस भी देना पड़ेगा, बेफकूफी हो गई, दूसरा केस, मानलो, सेल्स वालों ने, दोजार की जरब 25 सो सेल कर दिया, बड़ यह मैनिफेक्चर कर पाए सिर्फ 1500, तो भी कंपनी का नाम भिगड रहा है, बिकूस जो कमिटमेंट कर आपने, कि हम आपको टू मंस में दे देंगे, कमिटमेंट क्या होगा, वो कमिटमेंट आप पूरा ही नहीं कर पा रहे हो, यहां पर नु तो यहां पर एक बहुत प्यारा कंसेट लेकर रहा है, स्टॉक अप्रिशेशन राइट, सुनो, मैंने बुलाया, डिविजिन, जो भी आपके मैनिफेक्चरिंग डिविजिन, आजाओ, सेल्स डिविजिन आजाओ, अरे HR को भी बुला लो, उनको बुलाओ, HR वालो को भी ब 14% bonus, हमने हमारे इम्पल Requokus केनओ को किस से लिंक कर दिया? Parks शेर के प्राइस, Stock Price है, लईब मिल्सित इंक्रिस जोनियृइख прим हमने हमारे इमपरिस के बुलाओ के बुलाओ को किस से निक कर दिया? तब जाके share price बड़ेगा, तो यहाँ पर manager भी खोश है, अब अगर पूरी company अच्छे से perform कर रही है, तब share price धीर धीर बड़ेगा, और share price अगर 3000 टेश हो जाता है, then they'll be giving bonus, stock appreciation right, आपने उनके bonus को link कर दिया है, with the share price, now this bonus can be paid in cash, this bonus can be paid through shares also, हमने कह दिया, आप सबको अपनी salary का 10 10% cash bonus मिलेगा, जिसकी salary 50,000 है, उसको 5000 का bonus, rupees में, तो भी SAR होगा, तो भी SAR होगा, stock appreciation right, because उनका bonus is dependent on what, shares, share-based employee benefit है, हाँ, बिल्कुल cover होता है, या फिर हम यह भी कह सकते हैं, कि आपकी salary का 10% के आपको shares मिलेंगे, तो आपकी salary का 10% होगा, उतने के आपको फिर हम shares दे देंगे, तो SAR can be equity settled और cash settled, मैं क्या बोल रहा हूँ, समझ भाया है, आप उनको benefit cash में दिया है, equity में दे, यह वो relevant नहीं है, relevant यह है कि आपने उनके bonus का जो criteria है, वो set कर दिया है, क्या, share price, that is known as SAR, stock appreciation right, two fun concept है, इसके बाद में आता है, general employee benefit scheme and retirement benefit scheme, that is simple कि हमने company के लोगों के general benefit के लिए भी एक scheme चालो किये, company के retirement के benefit के लिए एक scheme चालो किये, that's it, तो उसके लिए जादा दम नहीं है, यह पाँच share based employee benefit schemes है, ठेक है, अभी मैं आपको यह मान के चली कि इनके बारे में कुछ भी नहीं पढ़ाया, एक शब भी नहीं पढ़ाया, आप यह मान के चलो, यह सब हम पढ़ share based employee benefit regulation and sweat equity regulation, तो हमें पढ़ना है कि इनके ओपर क्या law है, that is our primary focus, आपको यह आइडिया जे दिया, तो समझना असान जाएगा, तो सबसे पहले हमने क्या बढ़ा भी तक, कुछ भी नहीं, negligible, हमने सिर्फ एक idea लिया है, इन पांच schemes का, तो भारत में share based employee benefit के लिए यह पांच प्रकार की scheme होती है, एक फ़राओ छोटा सा revamp, share based employee benefit के employees को option देते हैं, एक condition रखते हैं, वो condition comply की, तो shares देंगे discounted price में, share based employee stock purchase scheme, कि जब public issue कर रहे हैं, उसी में से थोड़े shares employee के लिए रखतेते हैं, थोड़ा discount में दे रहेते हैं, खुश हो जाते हैं, ठीक है, सार, जब उन लिंक कर देते हैं, company की share price, ये graph idea हैं पर, चले, अब इस chapter में actually enter हो जाते हैं, 100% focus on the screen, सब का, चले, नहीं, अभी तक आपको note को touch करने की बयावशकता नहीं होगी, Yes, 100% focus यहां पर जाओ, तो share based employee benefit के अंदर, सबसे पहली चीज़, जो हमको देखनी होगी, that is the meaning of employee, 100% focus on the screen, सिर्फ screen पर देखते रहो, आप लोग, सही समय पर हम notes में हैंगे, share based employee benefit, सबसे पहले, कि sir employee का मतलब क्या होता है, that has to be read first, कि what do you mean by employee, understand very carefully, employee की definition होने बहुत ही specific definition दिये, इन्होने लिखा है, employee refers to a person, सबसे पहला point, working, in, और outside India, तो पहला point clear होगा है कि employee, अगर भारत के बहार भी काम करा है, तो भी वो employee है, तो भी उसका आप share based employee benefit, दे सकते हो, scheme के अंदर benefit, जो employee इंडिया में काम कर रहें, जो इंडिया के बहार काम कर रहें, उन सबको benefit मिल सकता है, ठीक है, दूसरा point, understand very carefully, director of the company, कि जो भी directors हैं, वो भी employees हैं, तो आप director को भी benefit दे सकते हो, बट सुनना, whether, यह क्या हो भाई, जादू, whether, whole time director or not, मतला, आप अपने whole time directors को भी benefit दे सकते हो, अपने part time directors को भी benefit दे सकते हो, हो, so a director of the company, whether, whole time or not, including a non-executive director, including non-executive director, क्या आप अपने non-executive directors को भी दे सकते हो, क्या बात है सर, मतलाब हम दे सकते हैं, हमारे whole time director, part time director, हमारे executive director, non-executive director, किसी को भी दे सकते हो, लेकिन, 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 आप किसको नहीं दे सकते हो, इंडिपेंडेंट्रेक्टर को नहीं दे सकते हैं और एनी पर्सन प्रमोटर और र रेलेटेट टु प्रमोटर गुरुप को नहीं दे सकते हैं promoter और promoter group को ने दिए एकदम शांती समझना इसका intention है कुछ हमारा किसी भी employee को दे सकते हैं working in India और outside India Okay acceptable director को दे सकते हो whole time director, part time director को दे सकते हो non executive director को भी दे सकते हो executive को दे सकते हो of course लेकिन कोई भी ऐसा director जो promoter या promoter group से related है उसको आप नहीं दे सकते हैं, और आप independent director को नहीं दे सकते हैं, आप सोचो ना, अगर independent director को दे दिये, dependent हो जाएंगे ना धीर धीरे, company के shares मिल जाएंगे उनके पास, तो independent director को भी ये benefit scheme हम नहीं दे सकते हैं, तो इस employee benefit scheme है, बली पांचों में से कोई से भी, सकते हैं, कौन कौन इसका फाइदा सकते हैं, a employee working in India, outside India, इसका इसके डिरेक्टर सारव एख सकते हैं, एक्जिकते हैं non-Executive, सभ डिरेक्टों सकते हैं, shortly bluff, और आप स संजो ना, Imagine, मुके मानिचा जाप, और वो तो motivated हमिल छिर्सते हैं, वही प्रमोटर नहीं आरे मेरा जमनी लग रहा था तो मैंने खुद को दसदार शेर्ट शिशु कर दिया आप मन लग रहा है मेरा इसंद वोक दर्विन आप यूव तो मोटिवेट अधर देक्टर अप्रमोटर के नौट मोटिवेट इंसल्स इसंद वग देडिव तो फूर्स प्रमोटर प्रमोटर गूट को नहीं देशने का निगर डिपेंडेंट्ट और फिर उसका कंटी में इंट्रेस्ट बन जाएगा या फिर अगर शेर्स दे दिया उसको तो उसको भी नहीं दे सकते हैं चलो लाइव यहां तक भी सीखें अब बहुत अच्छी चीज़ है सुनना एक और यह डिरेक्टर होगा है एनी इंप्लोई इंप्लोई इंपलोई और सब्सिडियेशोचीट इंपलोई व प्रश गर्श गर्श्डीश यहां से रूपस। को बढ़ा है एक आईया लेहां अच्छी लेक्टर प्रश पोकॉस गड़ा इंपलोई इंप्लोई इंक प्रमोटर ओर प्रमोटर ग्र्रूप्स related है, तो उसको भी नहीं, और lastly, any employee who is a director and who owns somehow 10% or more equity shares, समझना अच्छे से, कभी-कभी क्या होता है, कि हमारी company का वो director है वो promoter से related नहीं है, बिलकुल promoter से related भी नहीं है, वो independent director भी नहीं है, ठेक है, और लेकिन उसके पास 10% या उसके जाधा shares है, तो उन्होंने का है, क्यार भली आपका 10% या उसके जाधा shares है, आपको promoter बोल नहीं रहे, आप as a promoter classified नहीं हो, बट control तो आपके पास भी है, तो आपको भी equity shares नहीं दिये जा सकते under this benefit, शान्ती से यह ऐसी employee की definition, बस cover हो गया, मुझे बता नहीं तो और 100% focus करना, क्या कहने की कोशिश करना है हम share-based employee benefit scheme के ताहत, हम share-based employee benefit scheme के ताहत, किन-kिन employees को benefit दे सकते हैं, तो किन-किन employees को benefit दे सकते हैं, सब सले देखाँ, वह व सकते हो ना Nutが एक्टी झाल लिए शगार ये झाल ञेंग के इंडिया इंडिया के बहर ब्रह्रे ध tentang क्योंकर डे सकते को ङुई चिंता की बात नहीं रखंगोड सकते हो यह ynette की संफंट अपनी शुडुक्कॉ य्वन सबस्युलिंघ को मतलब आपकी सबसे अपकी सब्सट्रीघ कम्पनी इंपलईज को दे सकते हूं, कि होल्डिन सबसे ट्रय सब्सट्री bạn इंपलोईजुलिंघ को दे सकते हो अपनी subsidiary company, जिसके shares आप hold करते हैं, उसके employees को भी दे सकते हैं, फिर आपके associate company, जो आप आपस में 20% shares अगर hold करते हैं, तो आप उसके employee को भी दे सकते हैं, तो यहाँ पर it is not, a company can make a scheme not just for the benefit of its employees, a company can make a scheme for the benefit of all the employees of holding subsidiary associate. यह क्यों रखा गया है, मान लीजी है, Reliance है, Reliance के बहुत सारी subsidiary है, Tata's है, बहुत सारी subsidiary है, तो वो क्या करते हैं, कभी-कभी एक ही scheme मनाई है, और उसी के अंदर सबको benefit दे रहे हैं, that is also doable na, हर एक company separate scheme मनाएगा, उससे अच्छा एक ही company अपनी scheme मनाती है, उससे सबको benefit दे र पड़ा होगा, कुछ बच्छो ने, है ना, वो वेक्ती company का promoter भी था, pilot भी था, क्या दा रहे, तो जिन्नों नहीं बड़ा चंता मत करो, वो company law के अंदर आ पड़ते हैं, इधर देहन देहन, किसी बच्छे ने पड़ाया तो बहुत अच्छी बात है, फोकस करो, तो कभी-क तो भी promoter is also an employee of the company, normal सी चीज है, तो मैं company का promoter भी हूँ, मैं आरे, inspire, राज आवटे साब, he is the promoter of the company, as well as he gives professional service as a teacher as well, are you understanding, so then a person can be a promoter as well as an employee, तो promoter क्या बलता है, देखो सुनो ना, मैं अभी promoter हूँ, ये ठीक है, बत मैं ऐसे employee to shares ले सकता हू ना, तो भूला के भाई साब क अभी आप स्कीम के अंदा benefit दे सकते हैं, but an employee who is a promoter उसको नहीं दे सकते हैं, मता promoter किसी भी तरह से ये स्कीम का benefit नहीं दे सकते हैं, for the same purpose ना, कि आप खुद को क्या motivate करने के लिए हो, you need to motivate other employees, and next is, any director who has 10% on more equity shares, directly, indirectly, through relative, कही से भी, अगर 10% on more equity shares, अगर 10% on more equity shares, अगर 10% on more equity company, practically, तो ये हुई definition of employee, अभी employee की definition बढ़ा, clearly क्या कहता है, कि इंडिया के बाहर के employees है, इंडिया के अंदर के employees है, हमारे employees है, holding के employees है, subsidiary के employees, associate के employees, सबको benefit दो, लेकिन mainly exclude किया है दो ही लोगों को, promoter, promoter group को, और independent director को, वही याद रखना है, आप समझो practically, सब लोगों को include कर दिया ना, exclude तो किसी को किया ही निया, सिर्फ promoter, promoter group और independent director, इन लोगों को, आप share based employee benefit के अंदर benefit नहीं दे सकते, exam में घुमाफरा के question आता है, कि इसको दे सकते हैं, कि इसको दे सकते हैं, कि इसको दे सकते हैं, इसको दे सकते हैं, सब को दे सकते हैं, बस promoter, promoter group को नहीं दे सकते independent director को दे सकते and of course a director who has more than 10% equity shares in the company उसको नहीं दे सकते अरे यह already motivated नहीं को क्या motivate करो गया 10% equity shares है already motivated independent को देनी सकते मजबूरी है तो यह basic employee की definition चलो सुनना मेरी बात को एक तमाराम से हज़िए 9999 वैसे सुनना अभी मैं आपको सिर्फ एक ओवर्वीव दे रहो फिरम नोट्स के अंदर जाएंगे तो हम और बहतर तरीके से पढ़ेंगे तब साथा मसा एगा पर पहला मेरा intention है के half an hour के अंदर let's see the entire scheme once then when we'll be studying it in detail तो आपको जादा comfort level आएगा related topics के अंदर अब रुको दूसरी चीज़ सर यह scheme है यह scheme को हम implement कैसे करते हैं यह आगया सबसे tricky part of this chapter implementation of the scheme everyone on the screen अभी तक मैंने जो पढ़ा है उसको बिल्कुल अभी तक मैं जो भी पढ़ा रहा हूं उसको एग्दम ignore करते हुए चलो I am just giving you an overview फिर हम लोग आएंगे notes में notes को एगदम खोद देंगे ठेक है सबसे पहला focus है हमारा एक overview लेने का यह जो schemes होती है सर बली कोई सी भी इन schemes का implementation कैसे होता है this is a tricky part इसको अच्छे समझने की कोश्च करना पूरी class का focus यहां पर scheme के implementation के दो तरीक हैं जो कि 7 ने allow कर रखें क्या आप चाहें तो इस scheme को direct route से implement कर सकते हो या फिर आप चाहो तो scheme को trust route से implement कर सकते हो आप चाहें तो scheme को direct route से implement कर सकते हैं चाहें तो scheme को trust route से implement कर सकते हैं सर मतलब मतलब यह अब सबसे popular इंसब के अंदर है ESOP तो ESOP को दिमाग में रखते हुए पूरा concept समझना कि मालेजिए कमपनी उसको lire इसॉप देना है तो एक कमपनी कर सकती डायर रूट में यह कुंपंपनी अपने सारे इंक्रॉइसиком है option देती है के employees जो हमारे employment में वन तक रह हुआ उसको हमढ़ा इस देंगे एटप्रइस ऑफ 800 रुपीज पर शेर कितने शेर देंगे 20 शेर कंपने रेक्लायर दिया सब इंप्लोई को बुला कि जो भी हमारे यहां पर एक साल तक इंप्लाइमेंट में रहा उन सब को हम 20 शेर देंगे at the price of 800 रुपीज पर शेर market price यादा होगा तभी ना तभी तो employees motivated फील करेंगे I'll tell you if at all we are saying market price 700 हम आपको सिर्फ 800 में देंगे लेलो कैसी बाते कर रहा market price has to be 1000 or 1200 then you are motivating them by saying कि आप हमारे employee हो आप हमारे खास हो अगर आप एक साल तक employment में रहे तो हम आपको 800 में देंगे so employees also feel कि हाँ हमारा company के अंदर हमारा stake आजाएगा we'll get equity shares in the company बली थोड़ा सा बट कुछ तो आएगा so company directly option देती employee को employees scheme को मान लीजिए इसके अंदर register कर लेते scheme के option को उन्होंने accept कर लिए scheme के अंदर register कर लिए मैंने आपको शुरुआत में बताया कि company अगर e-shop launch करती सारे employees register नहीं करते है और को employee हो सकता है कि भाई मेरी salary 40,000 है भाई मेरे EMI 30,000 रुपे का है क्या बात कर रहे हो और उसके बात में वो 3D का movie का scene याद रख लो कि वो पापा की दवाई, बेहन का वो शादी करानी है, मम्मे की खासी सही करानी है, रोटी में छोड़ो वो सब What I'm trying to tell you is, तो हर एक व्यक्ति का अपना struggle हो सता है न? So no matter how lucrative the option might be, a few employees will not register, that is for sure and that is why it's why it's called employee stock option plan कि हमने option दिया जितने लोग चाहते है वो आजा, उनकी salary से छुटा-छुटा amount deduct होता रहेगा और एक साल, दो साल जो भी हमने condition रखा है, उसके बाद में आपको Shares मिल चाहेंगे चला, तो employees ने रजिस्टर कर दिया, जैसे tenure complete होगा, after completion of the tenure, company employees को Shares दे देगे company employees को Shares देगे, as easy as that, so life is very easy, this is direct route, this is direct route, कि company नहीं option दिया, employees ने रजिस्टर कर लिया, उस option के अंदर, scheme के अंदर, और company ने, वो tenure पूरा होगा, on complying with the condition on completion of condition, कि जब condition complete होगी, condition यही होती है, कि आप कितने समय तक employment में रहेंगे जब condition complete होगी, तब company ने उनको Shares a lot करती है, life is easy अभी भी, कोई परिशानी की बात ही नहीं है, right, अब trust route सुनना, यह आपका दिमाग खराब कर देगा, 100% focus यहाँ पर, company, focus यहाँ पर, company create करता है, एक trust, understand very carefully, यह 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 ट्रस्ट, employees को देता है option, कि भाई यह, यह स्वेट इकुटी शेर्ट इस इसू कर रहे है हम लोग, कितने लोग register होना चाहते है, यह option कौँ दे रहा है, trust, यह option कहाँ यह company भी दे सकता है, main issue क्या है समझना, यह option trust ने दिया, employees ने रजिस्टर कर लिया, on completion of tenure, employees को shares कौन देता है, अब, trust, यह दो root हो गए, अभी तक जो लिखा है, वो एक idea तो मिली गया, one is direct route के company, directly क्या कर रही है, company directly option देके खुदी shares देती है, one is trust route के company create करती है, एक trust को, एक trust को create किया, और उस trust फिर option देगा, वही shares देगा, यह सारे कारेकरम चलेगा, सर क्यों complicate करना है, क्यों trust को लाना है, यह सब कर सकते हैं, सुनना अच्छे से, आप कभी भी scheme के अंदर, example ESOP का ही लेके चलेंगे हम, वह best तरीका इस chapter को समझने का, ESOP के अंदर एक company shares देने वाली है, दो तरीके से company shares दे सकती है, या तो company fresh shares issue करेगी, या फिर company market से shares लेकर और वो share उनको देगी, बात सब को समझ में आरी है, company ने कहा employees को के जो जो हमारे, जो जो हमारे employed में रहेगा for two years, after the completion of two years, we'll be giving them these many shares. So now understand, after the completion of 10 years, जब share देने की बात आएगी, company has two options, या तो company fresh share issue कर देगा उनको, या फिर company fresh share issue नहीं करना चाता, तो company market से shares खरी देगा and thereafter उनको देगा, clear है? अगर company fresh shares issue करना चाह रहा है, अगर company fresh shares issue करना चाह रहा है, तो direct route करता है generally कि आप fresh share issue कर रहे हैं, direct route से कर दो कोई problem ही नहीं है, लेकिन अगर company को करना है secondary acquisition secondary acquisition का मतलब समझते हैं कि company secondary market से, stock exchange से shares लेगी और वो share in employee को देने वाली है, तो SEVI ने mandatory किया हुआ है that company will not buy its own shares it will create a lot of complication, buyback अगरा सब पिक्चर में आने लग जाएगा, उस case में आपको trust को create करना mandatory हो जाएगा, उस case में company will give money in the form of loan to the trust, सुनना, the trust will buy shares from the market and these shares will be given to employees तो अगर मैं आसान भाशा में बोलू, तो SEVI ने क्या बुल रखा है, कि अगर आप secondary acquisition करके shares दे रहे हैं, तो trust create करना mandatory है, अनेवार रहे है अगर आपको direct के अंदर भी, अगर आप fresh shares issue कर रहे हैं, तो भी आप trust में देना चाहते हैं, आपकी इच्छा, कोई problem नहीं है लेकिन अगर आप secondary acquisition कर रहे हैं, तो trust is mandatory, trust root it is mandatory, if secondary acquisition is involved. सर, एक और चीज़ हो सकती है, एक company नहीं decide कि है कि employees को shares दे रहे हैं, 10,000 shares देने वाली है, 5000 fresh issue करेगी, 5000 का secondary acquisition, trust root is mandatory, partial हो अगर थोड़ा सा भी secondary acquisition हो रहे है, तो trust root mandatory है, because a company is not allowed to buy its own shares, company नहीं कर सकती, तो company को एक trust बनाना जरूरी हो जाएगा, अगर company secondary acquisition कर रही है, तो, बात सम अगर मान लो, चलो ठीक है, company decide कि पूरा का पूरा shares fresh issue करना चाहते हो, ठीक है, तो यहाँ पर trust root mandatory है क्या, नहीं है, but company को मस्ती है, तो trust root ला सकता है, then it is optional, the question is, trust root mandatory कब हो जाएगा, trust root mandatory हो जाएगा, अगर secondary acquisition है, बाकि आप optionally तो जब चाहे तब कर सकते है, is everyone with me up till here, चलो ठ trust root के अंदर बहुत जादा complication नहीं होती है, company क्या करती है, company कुछ loan देती है trust को, क्योंकि trust को, company कासे तो पैसे रहते है, trust को market से share खरीद ने करे तो पैसे चीए न, company कुछ loan देती है, trust क्या करता है, trust ने employee को option देती है, अब employees से trust को continuously पैसा तो आई रहा है न, थोड़़़़ से every month पैसा तो आई रहा है, तो ये पैसा आता रहता है trust के पास, और trust ने company से loan भी ले रखाए, sir अगर पैसा employees से आ रहा है, तो फिर company से loan ने क्या जरू होता है, अरे गधो, yes, employees से आप अगर 800 ले रहे हो, तो market में 800 में थोड़ी मिलता है, आपको company से extra loan तो लेना ही पड़े हो, so because of these two reasons, company से loan लेते हैं हम ठीक है, तो company से loan लेते हैं, और employees से भी पैसा मिल रहा है, इन सब के through, trust market से shares खरीदता है, और employee को share दे लेता है, time पे, two years के end में, फिर trust के पास अगर end में कभी कुछ पैसा बच जाता है, कभी कुछ पैसा बच बच भी जाता है, अगर पैसा लिया था, employee से भी पैसा है, सब्सक्राइब की पूरा का पैसा खर्च हो जाए, जो पैसा बच गया, वो trust loan का repayment कर देते है, repayment of loan, पर मुझे बताओ, क्या कभी पूरा loan repay होगा, नहीं होगा, तो जो loan repay नहीं हुआ, फिर उसको company charge कर लेती है as their employee expense, मालीचे company ने 15 crore का loan दिया एंड में सिर्फ 2 crore है, तो 13 crore का company को क्या हो गया, employee expense, और अगर ये company है, तो ये company तो पूरा का पैसा directly employee expense में charge कर लेती है, मालीचे इस company ने 12 crore के shares issue किये है, तो 12 crore का 12 crore company charge कर लेगी as employee expense, तो बात तो भी रहे क्योंकि company का employee expense है न, P&L के अंदर charge करेगी company, I hope you are understanding, ठीक है को market price, है न, हमने उनको दे दिये 8 crore में, है न, तो 8 crore तो उनसे आये न, है न, तो 8 crore तो 2 crore, employee expense हो जाता है, as easy as that exactly, अगर बात करो तो, खर वो सब तो बहुत बात में आता है, अभी मस आपको बताना चाहता है कि ये जो scheme implement होती है, उसमें 2 roots है, one is a direct route, one is a trust route, life is easy here also, if secondary acquisition is involved, if secondary acquisition is involved, then it is mandatory to go for a trust route, बात समझ बारिये, अब जब हम पढ़ेंगे, तो हम पढ़ेंगे, बहुत सारे limits आजाती है, कि आप maximum कितना acquire कर सकते हो, maximum secondary acquisition पे भी limit है, कितने shares benefit दे सकते हो, हम धीर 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 पढ़ते है, आराम से, I am not taking queries अभी, ठीक है, क्योंकि मुझे इसका अभी आ आप लोग बने रहा हूं, बहुत ही बढ़िया, सुनना अच्छे से, कंपनी के अंदर, यह जब भी एक कंपनी को, scheme देनी है, तो कंपनी के अंदर, someone has to look into it, someone has to take care of the entire thing, जब भी एक कंपनी, share-based employee benefit scheme launch करती है, तब company forms a compensation committee, compensation committee, 100% focus याभी बनाया, company a compensation committee form करती है, तो compensation committee क्या करेगा, जैसे के आप पढ़ते है audit committee, जैसे के आप पढ़ते है, nomination, remuneration committee, उसी प्रकार से company will be forming a compensation committee, this compensation committee will look after the entire scheme, तो पूरी scheme का ध्यान का काम किसका रहगा, compensation committee तो every company which is launching any one of this scheme the company has to first form a compensation committee the compensation committee looks after the scheme looks after the scheme sir मान लीजे हम share based employee benefit दे रहे है so मुझे बताओ किसका अप्रुवल लेना कंपलसरी होगा what do you think shareholder's approval compulsory रहेगा और सिर्फ बोर्ड के uphold से देढ़े कि जो share shareholder ने market price में खरीदे वो share आप अपने employees को गुलु-गुलु-गुलु करके कम में दे रहे हो तो shareholder's का दो जलेगा ना understand 110% होगा आज आपने कोई भी चीज़ ले ली say for example you buy any apple का product यूबाइपल का प्रड़क्ट फॉर अपने मोबाइपल का फॉर 1 लाग रुपीज एंद दे यूग तो नो कि यार यही एपल का मुबाइपल जो है न यह एपल वाले अपने इंप्लोई को देते हैं 60,000 रुपीज तो आपका दिल जलेगा मतलब यार इतना मारजिन है इनका मतलब कोई चीज जो उनको इतने कम में मिल रही है हमको आप कोई भी आपल प्रड़क लो जितने में भारत में मिलता है उससे 60-70% 60-70% के अंदर आपको यूस के अंदर मिल जाएगा तो वो कितना दिल जलता है मतलब यह पूरा प्रोफिट टेक्स के अंदर जा रहा है जी ह हां so there are certain things there are certain things जो कि when we get to know कि यह कम में मिल रही है तो हमारे लिए इसकी वर्थ कम हो जाती है मैं क्या कह रहा हूं समझ मैं कि आप जो पहले उसकी वर्थ 10,000 समझते थे आप मोबाईल की वर्थ 1,000,000 समझते थे when you get to know कि वो यूस के अंदर 60,000 INR में मिलता है तो आपके लिए उसकी वर्थ ही कम हो जाती है same works for share कि company के shareholder ने share लिया पंतर आसो दोज़ और बाईसो में और भईशे अब आप आटसो आटसो रुपे में दे रहे हैं तो company के shareholders feel odd you have to convince them that we are doing this to make your 1500 का share 2000 का share I repeat again, हमें shareholder को ये बात पर convince करना होता है कि जो share आपने 1500 में लिया वो हम employees को 800 में दे रहे है to make your 1500 का share or 2000 का share 2500 का share because employees motivated तरीके से काम करेंगे to automatically the company is going to prosper this is our way to motivate employees तो हमें कभी भी अगर share based employee benefit आप दे रहे हैं तो आपको compulsory रूप से क्या पास करना होगा एक shareholder's approval mandatory mandatory shareholder's resolution के बिना आप जाई नहीं सकते without shareholder's resolution you cannot give you cannot offer any of these schemes कोई भी scheme offer नहीं कर सकते विदाउट shareholder's approval and logical also because shareholder's का ही पैसा है ना उन्हीं के जो शेर्स थे जो उनके बास शेर्स थे उसी प्रकार के शेर्स आप कम में दे रहे हो तो यह जो पूरा खर्चा आप कर रहे तो shareholder's का और ना अरे company बहुत प्यारी चीज़ है company के अंदर directors मजे लेते हैं पैसा तो पब्लिक का लगा है पूरा का पूरा अच्छे से variation in the terms of the scheme, क्या ही किया जा सकता है क्या ideally तो नहीं किया जाना चाहिए एक बालक बोल रहा है कि sir नहीं आपने एक बार scheme मना दी तो फिर scheme को आप चेंज नहीं कर सकते हो company क्या करेगी अभी बोलेगी कि जो जो employees हमारे employment में रहेंगे 2 साल के लिए उनको हम shares देंगे at the rate of 800 जिसका market price 1200 है और फिर थोटाइं पर नहीं 900 में देंगे तो यार फिर तो company ऐसा करेगी SEBI ने क्या rule बना है मुझे बताओ SEBI किसको प्रेम करता है Retail Investor को सबसे आदा SEBI को यहां पर ध्यान अखना है किसी पितार Retail Investor का नुकसान नहीं हो understand very carefully these employees will be treated like Retail Investor because employees पे भी थाई लाग के लिमेट होरी है 2 लाग के लिमेट होरी है if you remember upper end पर 5 लाग के लिमेट देते हैं but इनको भी Retail Investor की तरह ही treat के जाता है बहुत सारे माइनों में SEBI का क्या कहना है SEBI says listen you can bring variation in the terms of the scheme आपने एक बार scheme मनाई है आप उसके लिएशन ला सकते हैं but this variation should not be देखना में क्या लिख रहा हूं this variation should not be detrimental to the interest of employees detrimental का मतलब क्या होता है हानिकारक नुकसान देह disadvantageous आपने change करना है करो और आसान भाशा में अगर इसको बोलूं तो यह समझो के variation has to be for the benefit of employees कभी भी आप variation ऐसा नहीं कर सकते कि employee के लिए नुकसान देह हो ऐसा variation आप नहीं कर सकते मतबल मतबल यह हुआ आज हमने अगर आज हमने अगर employees को एक आए कि 1200 रुपय का शेर है आपको 800 में देते हैं कलको हम variation करना चाहते हैं 800 को हम 700 कर सकते हैं We can make that 800, 700, 600 क्या आपको 800 में दे रहते हैं ना हम आपको 600 में देंगे share variation कर सकते हो but it has to be for the benefit of employee आप 800 को 900 में नहीं कर सकते हैं हम आपको 800 में दे रहे हैं आपको 700 में देंगे but आप 800 को 900 में नहीं कर सकते यह क्यों आया समझना क्यों आया समझना कि variation allowed है but only for the benefit of employees आज मैंने आप सब को आप सब employees हो Tata Motors के Manager आया है Manager Ankush आया Ankush ने बोला सुनो जो जो लोग दो साल तक employment में रहे उनको हम सब लोग shares देंगे ठेक है आप सबको shares मिलेंगे market price कितनी है 500 आप सबको share मिलेंगे 400 rupees per share 100 share each आप खुब महनत करने लग गए दिन रात एक करके महनत करने लग गए कि भया यार दो साल तक employment में रहेंगे company छोड़ेंगे यह नहीं दिमांग नहीं नहीं चोड़ेंगे और share हमें कितने मिलेगा 400 में 100 shares मिलेंगे market price 500 का है 2 साल is a very long tenure बहुत competition आगे भारत में EVs की नहीं नहीं companies आ गई और Tata Motors का share price गिरने लगा अब Tata Motors का share price हो गया 300 rupees अभी employees क्या महनत कर रहे है कि अगर हम 2 साल तक employment में रहे तो हमें share कितने मिलेगा 400 में 400 की बात वी थी देते हैं market price 500 होगा 400 में मिलेगा आप महनत कर रहे हो महनत कर रहे हो market price 300 हो गई है और आपकी salary से पैसे cut हो रहे है imagine करो आपने जिस दिन 1st of January 2022 इस दिन आपने scheme में register किया market price 500 था आपको कितने मिल रहा था फोन डेड में after 2 years आपने register कर दिया आपके salary से पैसे cut होना चलो गया देड़ साल हो गया देड़ साल में आप substantial पैसे दे चुके हो और अभी market price आप देख रहे हो दक दक 300 अब आपको share कितने मिलेगा अगर आपने 6 महीने और Tata Motors में काम किया तो 400 तो यह कैथा प्यारा motivation नहीं हो जाएगा कि छोड़ो company क्योंकि अगर आपने company छोड़ दी तो पूरा पैसा refund हो जाता है यह मैंना बताया कि अगर आपने company छोड़ी तो कुछ forfeit नहीं होता है पूरा पैसा refund हो जाता है अगर आप end तक रुके तो आपको share मिल जाएगा 400 में तो यह तो motivation की जाएगा demotivation हो गया ना सब लोग company छोड़ना चलू करते हैं कि भाई हमारे पैसा वापस देता हो तो इस case में company has an option to variate the scheme but only for the benefit of employees हम बोलेंगे चिंदा मत करो आपको हम share 200 में देंगे 400 छोड़ो 200 में देंगे बात समझ महारी है एक्स्ट्रापैस अगर अगर salary करत हो गया उसके बाद में एक छोटी सी बात है यह तो बड़ी obvious सी बात है मुझे बताओ कि यह जो benefit मिलता है यह जो benefit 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 क्या होगा मेरा pen कहा गया अफव रुको फोकुस बनाए रहा मैं रो दूँगा है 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 अगर मैं नहीं होता न तो मैं रो देता क्योंकि यह क्या प्यारा octopus बनाया मैंने आपको समझ में रहा है चले दर आओ चलो topic पर आते अज है क्या रुका जाएगा अभी तो खेर pen क्यों नहीं आ रहा अफो अरियर एक तो इस इस एप्लिकेशन के लिए इंटरेट इस मेंड़ी थोड़ास बिद इसलता है न अग्यू चलो रूप जाओ इस नहीं बटकना नहीं है समालो बहुत प्यारा कंसेप्ट चल रहा है इस तरह से चलाना तो आपका ऐसे chapter complete हो जाएगा, 100% focus आपी बनाए रखो बस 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 आजा, लाला अरे, पैन कुठे गेला, फुल मराथी, एक अधू में दे रहो, मला ये थे, हाँ, ही बगवाण, पैन क्यों ने चल रहा है, अफो, यहो, अ यह यह से करते हैं, आपको सम्झाद है, जिए पैन का option होता है, पैन का option क्या इंप कर दिया है, रुखो, मैं दूसरी जगह जा के देखते हूँ, दूसरी जगह pen का option, कहीं सभी हैं, पूरा बन कर दिया मैना, यहां पर लिख रहा है ना चलो चिंदा मत करो कोई बात नहीं I think source कारण प्रॉब्लम होगी बट ठीक है चलो मनच को यह सब एडिट करना बड़ता है विचारे को पूरा बैठके लेक्टर देखता है यह बगवाल चलो इंटरनेट ही गया ना इस कारण से प्रॉलम होगी ना चलो इच इज़रा हो इतना कितना चाथ हुए बाई अले यार इतना चाथ हुए बाई इतना चाथ हुए बाई अभी तक जो भी रीट किया सब कमफटेबल है ना जिमाग बेट रहा है कि हमने पड़ा कि दो रेगलेशन मिक्स करके एक रेगलेशन हो चुका है उस रेगलेशन के अभी तक हम शेर बेस इंपलाई बेनिफिट रेगलेशन के अंदर ही फोकस कर रहे उसके नवड़ा कि 5 प्रकार की scheme होती है अब फिर हम एके करके scheme implement कैसे होती है trust route या फिर आपका direct route होता है फिर scheme में variation हो सकता है विर अपरोव लगता है यह हमने ने minor छोटी छोटी बाते बढ़िए आशा करते हैं कि हम आगे बढ़ेंगे और बड़ी-बड़ी बाते भी पड़ेंगे देखो यार मैंने मेरा, हाँ हाँ, ये रहा, येस हो गया, connected वहो चारा आगया पैन? उरी यार, ये कैसे आप यार इंटेनेट नी जला तो ये पैन ले जाते है बेश शरम पैन आगया, बाकी कुछ नहीं हा रहे नहीं नहीं, है साब है, चलो यारो बहुती प्यारी बात अब मैं आपको एक चीज़ बता रहा रहा था है, येस, येस, येस मुझे एक बार बताओ, अब 100% फोकुस यहां पर ही 100% फोकुस यहां पर इसको क्या हो गया बाई, ये था तो से ही पहले, इसको आपके साफ कर क्या हूं करता है नहीं, कोई बात नहीं, चिंता नहीं करने की कैसा है? कुछ छोटी-मोटी परिशानी हो तो लोड नहीं लेनेगा उससे क्या हो तो नजर नहीं लगती अपने प्रिपरेशन को ऐसा ये बोल के मैं खुद को खुश करता हूं ये वापे साथ होने की कोशिश कर रहा है इतने हम लोग फोकस करते हैं, अब अधर आओ थोड़ा सा लिटल लिटल ही बता रहा हूं जाद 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 नहीं नहीं है आपे मुझे बताओ, ये जो स्कीम के अंदर जो हम बेनिफिट दे रहे हैं ये जो स्कीम के अंदर हम बेनिफिट दे रहे हैं बेनिफिट का उप्टोबस कुथे ये जो स्कीम के अंदर हम बेनिफिट दे रहे हैं फॉर एक्जांपल अमने इस आप का ऑप्शन दिया एक एम्पलोई को विल दिस ऑप्शन बी ट्रांसफरेबल नौ। The shares after completing the option period will be transferrable, but the option will never be transferrable. अच्छे समझना कि इसके अंदर जो भी benefit होता है, इन schemes में जो भी benefit होता है, they are non-transferrable. लेकिन एक बहुत अच्छा viewpoint रखा है, SEBI ने, बहुत ही प्यार viewpoint रखा है, समझना अच्छे से. This, generally, the benefit is not transferrable, अगर ESOP है, और मानली जी की employee है, वो कहता है कि भाई, मैं तो ये company छोड़के जा रहा हूँ, मेरा ESOP तू ले ले, ऐसा नहीं ले सकते हैं, क्योंकि हमें वो employee को चाहिए था employment में, इसके हमने दिया है, ESOPs are never transferrable. यहाँ पर सेभी ने बहुत अच्छे दो, मुले सुनो, वैसे तो ESOPs transferrable नहीं है, लेकिन अगर कोई employee हमारी company में काम कर रहा था, और उसके मृत्ति हो जाती है, ideally transferrable नहीं है, बड़ इस case में, it will be transferrable to the legal air, और उसको tenure और complete भी करने की ज़रुत नहीं है. अब of course, यह थोड़ी expect करेंगे, legal air आओ, काम करो इसकी जगह पे, नहीं नहीं, government काम थोड़ी है, यहाँ पर कैसे है, नहीं, ऐसा नहीं होगा, कि वो कोई परिशान नहीं है, देढ़ साल हुआ था, 6 महीने बाकी थे, यह सारे के जो ESOPs हैं, employee के legal air को देदिये जाएंगे, जब 2 साल complete होगा, तब legal air को shares मिल जाएंगे. बात समझ में आरी है, क्या बोल रहा हूँ? वापिस repeat करता हूँ. Generally, the ESOPs are not transferable. The golden rule is, it is not transferable. The benefit is not transferable at all. बात खतम हो जाती है. लेकिन, if at all an employee has died, तो उन circumcised में क्या करते हैं, कि उनके legal airs को, उनके ESOPs दे जाते हैं, shares तब नहीं मिलते हैं, shares तो सबको साथ में मिलेंगे ना दो साल के बाद. तो जब tenure or complete होने पर सबको shares मिलते हैं, तब इनको भी shares मिल जाते हैं. And same work, the second point, for permanent disability also. कि अगर death नहीं हो, लेकर permanently disabled हो गए, तो भी same चीज, कि उनको फिर भी share मिलते हैं, अगर उनने job discontinue किया, तो भी. Because permanently disabled हो गए, तो job तो नहीं कर सकते हैं, लेकिन उनको भी उनके पैसे return नहीं किया जाते हैं, tenure or पूरे होने पे, उनको भी shares दिये जाते हैं. So normally it is non-transferrable, but एक case में legal error के पास जा सकते हैं, अगर death वगरा हो गई है, तो. सब लोग clear है यहां पे भी? चाले, छुटा था point है, डीटल में, हाँ, जी. मस्ती से हम जब read करेंगे तो हम मैं doubts तो कमाने, जाए थे, दोस्त मिल गया, दोस्त ने बोला कि एक और दोस्त हॉस्पिटल में उसको देखकर आते हैं, हम उस दोस्त को देखने चले गए, उसने जैसी हॉस्पिल पहुंचे, वहाँ पर बाहर दो-तीन दोस्त में उनका, तो अभी structure में deviate नहीं होते हैं, जब उस topic पे हम खूद के पढ़ रहे होंगे, तब queries लेंगे, जाता मसा यहागा, चलो, यह हो गया, transferrable नहीं है, बहुत यह अच्छी बात है, इसके बात में मुझे जाता कुछ बताने की जरुत नहीं है, YES, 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 BAS, यही बताना था, सबसे बहले, let's try and ensure that all of you have understood this entirely, then we'll try and read it, khod khod ke, सबसे ले का शुरू के मैंने बताया आपको के दो regulation merge के है, Share-based Employee Benefit Regulation 2014 and Sweat Equity Regulation 2002, these two have been merged and the new regulation is, SEBI, Share-based Employee Benefit and Sweat Equity Regulation 2021, and 21, easy, अब कैसा था, जो पहली regulations उनको merge के है, तो इस नहीं regulation का chapter 1 preliminary रखा गया, preliminary is easy, उसमे कुछ दम की बात नहीं, Applicability of the Regulation वगरा इस सब बात यहां पर की गई है, preliminary के अंदर, फिर आता है Share-based Employee Benefit के, दो chapter, chapter number 2 of the new regulation and chapter number 3 of the new regulation, talks about Share-based Employee Benefit and then chapter number benefit scheme and then chapter number 4, talks about Sweatiquity Share, अभी तक Sweatiquity को touch ही नहीं क्या है, पहले इसको पूरा complete करेंगे, फिर Sweatiquity की बात करेंगे, ठेक है, और जैसे कि मैंने कहा, मैंने शुरुआत में भी कहा, के, ज्यादा content में change नहीं है, उन्होंने similar content को merge करती है, बस, बट नया regulation है, तो institute का मन हो गया, तो institute भी question पूछ ले कांट है, नया regulation बोलके बस, बागी कुछ content में ज्यादा change हुआ नहीं है, तो ऐसा, कहने के लिए ऐसा कहते हैं कि एकदम नहीं नहीं चीज़ है, बट इसके ज्यादा content wise नहीं है, बस लोनों को merge करती है, चले, yes people, इसके अंदर फिर हमने देखा, कि हमने सब सरे share based employment में employee की definition को बढ़ा कि employee definition के अदर सर, it includes India के अंदर के employee, India के बाहर हमारे employees काम कर रहे है, हमारे directors, even non-executive director, whole time director, part time director, सब included हैं, लेकिन promoter, promoter group included नहीं है, और साथ में independent director included नहीं है, उसके नहीं हमारे employee, हमारे holding, subsidy, associate employee सब included हैं, लेकिन promoter, promoter group included नहीं है, और any director whose holding, कितना 10% or more share, वो included, नहीं है, फिर दिका, sir, इस share based employee benefit scheme के अंदर कितनी scheme आती है, 5 scheme, ESOP, ESPS, SAR, general employee benefit scheme and retirement benefit scheme, अब मुझे बताओ, ये ये तो 4 scheme हो गई, अब जब मैं preliminary पढ़ाओंगा note स तो इसमें लिखा होगा कि this regulation covers 1, 2, 3, 4, 5 and 6 things, 5 तो हो जाएंगी, 5 schemes, और 6 हो जाएगा, sweat equity, क्योंकि preliminary chapter है, वो तो सब के लिए है, फिर chapter 2 and 3 के अंदर हम पांच scheme के आर्में पढ़ते हैं, और chapter 4 के अंदर हम पढ़ते है, sweat equity share के, तो preliminary में लिखा होगा 6, जैसे कि हमने bare act भी वापिस भी देखोगे आप, यह देखो, जिसके नहीं देखो, preliminary के लिए अंदर है, clearly लिखा होगा कि this is applicable on 6, यह रहा, तो इन 6 में यह जो 5 हमने पढ़े, वो तो 5 है ही सही, क्योंकि हमने 5 पढ़े हैं chapter 2 के लिए, तो यह chapter 2 and 3 covers these 5 schemes and chapter 4 covers sweat equity share, ऐसा है, rough idea लग रहा है, चली आ रहा हो, उसके बाद में हमने कुछ और चीजे भी पड़ी थी, हमने कुछ और चीजे ऐसी देखी, कि ठीके यह employee के अंद यह cover होता है, implementation कैसे होता है, तो इन schemes के implementation के दो roots है, one is a direct route, one is a trust route, direct route में company खुदी option देता है, employee register करते है, employees company को ही पैसे थे time to time, और company fresh air issue कर देता है, easy, trust route में क्या होता है, एक trust create की जाती है, फिर company trust को बोलता है कि पूरा का पूरा आप समालो, then trust क्या करता है, trust option देता है, employees को, employee register करते है, employee time time, पैसे देते trust को, trustee market से shares खरीद के देता है, employees को, trust को पैसे कहां से मिलते हैं, तो company trust को देता है, loan, are you all with me up till here, सब लोग कमफ़ड़े यहांता है, चलिए, तो अब finally, इसके बाद में हमने चोड़ी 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 पिदु पॉंट और पड़े, कि भया, compensation committee form करना पड़ता है, आपको to look after the scheme, shareholder के resolution के बिना आप आगे नहीं बढ़ सकते है, variation कर सकते हैं, but only for the benefit of employees, अफिर हम देखते हैं यह सब transferrable नहीं होते हैं, उसके इकाद एक्सेप्शन भी आपको बात भी बातों में पढ़ाए, and with this note, let's start the chapter for the day, चलिए, अब यहां पर आते हम लोग, SEBI, Share Based Employee Benefit and Sweat Equity Regulation 2021, प्यारा regulation है, मैं आपको क्या बताता हूँ, यहां से यहां तक, अगर मैं cut भी कर दू, तो कोई परशानी की बात नहीं है, बढ़ हम cut नहीं करेंगे, ठेक है, यहां से यहां तक आपको read करेंगे, exam look out से कुछ काम का नहीं है, यह बस आपको एक perspective idea दे रहे है, दो regulation था, mix कर दिया, एक नया regulation बना दिया, यह सब लिखाए, give it a read, background, एक दम easy, the chapter should go smooth now, पीछे पास कर देना, extra sheet से तो पीछे रख लीजेगा, कि आवाठाएरो मसे पवाथ गन्गे अपशो है, यह बसे है, दे।ारोग मसेट लुगाराएरों, क्या देरों. हुआ जाएं प्राइद कर दो कर दो अजद बड़ाइड दो प्राइड प्राइड लिए दो सुटन सुटन सो झाल झाल कर लो कर लो कर लो कर लो शांती से बहुत अब्वियस से चीजे लग रही होगी कुछ परिशानी की बात नहीं है क्या बात है हाँ जी हाँ तो कैसा होता है होल्डिंग सबसिट्री असूसिये holding company a company which has 51 more than 50% shares in the another company holding company subsidiary company 50% shares in B limited for example A limited holds more than 50% shares in B limited A limited becomes holding company B limited becomes subsidiary company associate मतलाब if a company holds 20% shares in B limited A and B becomes associate जैसे holding or subsidiary is like पापा बेटा जो hold कर रहा है वो holding कहलाएगा जिसमें hold कर रहा हो subsidiary कहलाएगा associate में कोई किसी में भी hold कर रहा हो वो भाई कहलाएगा associate तो if A limited holds 20% of more shares in B limited तो A और B का relationship is associate चलिए एक बार रीड किया कुछ याद नहीं रखना है कोशिश मत करना बैटके यह सब यह revisiting the framework SB यह सब यह सब कुछ भी रही है बस background दिया उन्होंने कि किस background के अंदर किस background के अंदर आप लोगोंने देखना है इस नए regulation को that is SEBI Share Based Employee Benefit and Sweat Equity Regulation 2021 यह दो regulation का merging है ठेक है फिर यहापे ता एक चीज Revisiting the framework or SEBI Sweat Equity Regulation vis-a-vis Companies Act and Suggesting Policy Policy Changes There Too तो इसका मतलब है vis-a-vis मतलब कि आप कभी भी दो चीजों को अगर comparison में देखते हो तो आपको Sweat Equity Regulation देखना है साथ में आपको Companies Act भी देखना है और आपको उसके साथ सजेस्ट करना है कि इन Companies Act में भी तो Sweat Equity Regulation के प्रोविशन है तो आपको You have to keep them in line सुना अच्छे से Listing की कोई भी रूल SEBI का कोई भी रेगुलेशन It should not ideally contradict Companies Act समझना It can create a stritter requirement but it should not contradict दोनों में difference है समझना अच्छे से अगर Companies Act कहता है कि एक व्यक्ती बीस कंपनी में डिरेक्टर बन सकता है और SEBI कहता है कि नहीं एक व्यक्ती आठी कंपनी के इंदे डिरेक्टर बन सकता है तो वो contradiction नहीं है वो एक stricter requirement है वो एक stricter requirement है That is allowed contradiction का हो जाएगा जब exactly companies है कुछ और बोल रहा है और यहाँ पर से भी कुछ और ही बोलतेगा exactly opposite तो stricter requirement से भी रख सकता है उसमें कोई problem नहीं है तो आपको जियान रखना है Companies Act का contradict ना करते Companies को contradict किये बिना आपने आगे बढ़ना होता है ठीक है चाप्टर 2 & 3 आएगे 1 तो preliminary है तो preliminary का A की topic पढ़ना होता है तो हम उसको इधर ही include कर लेते हैं ताइज़ पर कि में ली part A बी बीतों कि अबाट शेर बेस इंप्लोई बेनिफिट और इसका ही part B आप लोगों को pages flip करने की आवशकता निया part B will be talking about sweat equity share फोकस करें उससे question आने की प्रभल संपाना है because part B super easy part B sweat equity share में कुछ ही इत्तु सा है तो part A कफी प्रभल importance रखता है exam look out से 100% focus on the screen सबसे पहले यह मुझे बढ़ाने की जरूरत नहीं है The provision of this regulation applies to 6 points ESOP, ESPS, SAR, General Employee Benefit Scheme, Retirement Benefit Scheme and sweat equity share Automatically हो जाता है कोई बड़ी बात नहीं है तो यह 6 प्रगार की चीज़ों के ऊपर यह regulation apply करता है और हमको तो पता ही है भाया जी कि यह इसके लिए है Chapter 2 & 3 Chapter 2 & 3 and sweat equity share के लिए है Chapter 4 चल Life is easy up till here कुछ पढ़ा ही नहीं हमने अब यहां पर आता है Companies Covered अब यह अच्छा topic है कि कौन-कौन सी Companies Covered होती है इस regulation में यह regulation किस company पर होगा देख हमको पता है Of course Listed Company आएगी लेकिन उसके अंदर भी एक ऐसी company जिसने कोई scheme बनाई है उसी पर अपलाई होगी मालब यह Company is Reliance उसने Employee Benefit के लिए उन पांच्छों में से कोई scheme नहीं बनाई है तो इस company पर क्यों apply होगा तो एक topic आजाता है सबसे पहला Companies Covered कि यह regulation किस-किस company के उपर applicable रहेगी the provision of these regulation shall apply to any company whose shares are listed on a recognized stock in India and who seeks to issue sweat equity shares or has a scheme क्या या तो आपकी सब्सेल भी preliminary की बाते चल रहे है तो एक company listed होनी चिह listed और उसने sweat equity shares issue के तो भी regulation apply हो जाएगा because sweat equity shares भी covered है या फिर listed है or has a scheme complying with this condition listed है और साथ में has a scheme complying with this condition तो भी यह regulation apply हो जाएगा तो सबसेले regulation कब apply हो जाएगा अगर एक listed company ने sweat equity shares issue किये तो apply हो जाएगा या फिर एक listed company में एक ऐसी scheme है जो इन सब condition को comply करती है तो भी apply हो जाएगा यह condition देखने में एकदम डराब नहीं से लगेगी लेकिन logically पढ़ेंगे तो समझ में आएगी give it a read first यह जो green में है इसको read करो कि कोई भी एक scheme कोई भी एक scheme which complies with the following condition उसके उपर यह regulation apply होगा that the scheme is for the benefit of employees ऐसा पूरा लिखावा है read करने की कोशिश करो ओफो क्या बात है झाल चलिया एक बार read तो क्या होगा अरे देखो याद रखना बहुत easy है कैसे याद रखना easy है कि यह जो schemes होगी share based employee benefit schemes what do you mean by share based employee benefit schemes यह यहाँ पर पढ़ा रहो हो है कि share based employee benefit schemes का मतलब कह है सबस्वाल है employee benefit लिखाए ना clear? employee benefit इसका मतलब है the scheme should be for direct or indirect benefit of the employee, पहली condition that scheme होनी चाहिए for direct or indirect benefit of the employee, ठीक है दूसरा, it has to be share based मतलब, it should involve dealing in or subscribing to or purchasing it should involve dealing, subscribing or purchasing it should involve dealing, subscribing or purchasing अरे अलग अलग नाम है same चीज़ के it should involve dealing, subscribing or purchasing securities of the company directly or indirectly share based employee benefit it is for direct or indirect benefit of the employee, share based, it should include subscribing, dealing or purchasing securities of the company directly or indirectly यह हो गया अब एक लास्ट कंचिशन आती ही के साथ ही साथ it should satisfy directly or indirectly anyone or the following condition directly or directly तो तीनों पॉंट मैं ना तो याद रखना सदा असान हो जाता है ठीक है last point it should satisfy directly or indirectly any one of the following condition क्या one of the following condition पहला the scheme is set up by the company or any other of the company, any of the company in its group कि या तो scheme set up कि आपकी company ने या फिर आपकी group की किसी भी company में मैंने पढ़ाया यह भी आपको कि अगर एक company भी इसको set up करती है अपनी holding, subsidy, associate का सबके लिए रख रख सकती है the scheme is set up by your company or any of your group company second या फिर और the scheme is funded or guaranteed by your company or any other group company or the scheme is controlled or managed by your company or any of the group company तो इनके के कहने का मतलब है कि यह अलग-अलग words लोगोने scheme में लिख रख है either the scheme is funded by your company or group company or the scheme is controlled managed by your company or group company or the scheme is set up by your company or group company कोई भी language use की है इस scheme को हम कहेंगे share-based employee benefit scheme तो सबसे बड़ा सवाल आ रहता है यहां पर किसरी regulation किन-किन schemes पर अप्लाय करता है कोई भी listed company के अंदर कोई भी scheme है पहला directly or indirectly for the benefit of employees second directly or indirectly it involves subscribing, buying or dealing subscribing, purchasing or dealing in the securities of the company third it complies with it's satisfied at least one of the following condition what it is either set up by the company or its group company it is funded guaranteed by the company or the group company and last one is what? it is control managed by the company or the group company इन में से एक भी पॉइंट को हम satisfy कर लेते हैं तो यह इस regulation में cover हो जाता है नहीं if in the lecture I just have to teach तो तो और जल्दी हो जाएगा हमें कोशिश यह करनी कि यहीं पर पढ़ा और यहीं पर दिमाग में ऐसा बैट जाना चाहिए कि हमें self-study कर रहें पर उतना जाद याद करने में efforts नहीं देने पड़ें 100% focus यहां पर हम पढ़ रहें point number A2 companies covered आप लोग कुछ लिखेंगे नहीं साथ-साथ में जब मैं आपको कहूंगा तो आप लिखेंगे ठीक यह हमारे octopus के लिए जगे छोड़ देते हैं और यहां पर आचाहिए का A2 100% focus यहां पर class का topic number A2 companies covered क्या पढ़ाने की कोशिश करना हूँ कि regulation किन-किन companies पर apply करता है इन्होंने क्या आसान तरीके से कह दिया सबसे पहला तो बहुत easy है कोई भी listed company which has issued इसके पर regulation हो जाएगा applicable companies भी covered और second कोई भी एक listed company which has a scheme now the scheme should satisfy three conditions yes or no yes the scheme should satisfy three conditions तभी उस पर regulation apply करेगे पहली condition it should be for the benefit of employee directly or indirectly it should be for the benefit of benefit of एक तो यह पर इतनी line मारता है मै क्या करो पड़ा लिखा है पिद्यान दो employees it should be for the benefit of employees हमारा आजाता है directly or indirectly wonderful second क्या था it involves अवक्स yes it involves देखो dealing subscribing purchasing it involves dealing or subscribing or purchasing in securities of the company purchasing securities of the company वापेश भाई, डिरेकली और हे भगवान, सुधर भाई, सुधर पड़ा लिकाया भी त्यान दो आप लोग एडिव्स दीलिंग, सुब्स्राइबिग, परचीजिंग, इन सिक्योरी अपनी डिरेकली और इंडिरेकली, ये भी ठीक है last, it should satisfy at least one of the following condition ठीक है? it should satisfy, रुकन, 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 रुकन A, मिरस आगे मत बड़ो, रुक जा C, सुनन the scheme is, has to be either set up by the company or any of the group company the scheme has to be funded or guaranteed ये ही लिखाना, second funded or guaranteed by either the company or any of the group company and third, the scheme has to be controlled or managed managed by either the company or any of the group company set up by the company or any of the group company listen toπ 같아요, on? is it dirty? even though part of this in Tino, कोई भी then the company is covered under this regulation. There is a listed company which has a scheme about it. तभी तो स्कीम को हम बोलेंगे. आप देखोई नीचे इनो ने बस इस वर्ड को एक्स्प्लें किया है. Then this scheme can be termed as Share Based Employee Benefit Scheme. Then this scheme would be termed as Share Based Employee Benefits Scheme. तभी नाम अगर अच्फेस देखें, तो कोई भी एक listed company जिननाशुनाशूट इस फट्रेशन इस्यूदर शुकिया, तो भी एक regulation apply हो जाएगी. और कोई भी एक listed company जिसने ऐसी scheme isुकिया, which is Share Based Employee Benefit, तो भी regulation apply हो जाएगी. तोड़ा सा घुमाफिरा करकते हैं, और शबीका रेगुलेशन है इतना स्ट्रेट तोगा नहीं कि एस प्रैक्ष एडिरेक्ली का हरीग अलग मतलब है फॉसकी इंपलॉई के बेनिफिट के लिए और चीए या तब ड्रैक्ली उसको शेर दो या फिर उससे बेनिफिट और Indirectly तो इसका मतलब के कंपनी खोद डिरेकली शेर्स करीद़ी है या फिर Indirectly Trust के तुरू करीद रिया तो हरी जिगप पर अलग अलग मतलब होगा बर डिरेक्ली और इरेकली हरी कर चलता है Yes कुई भी अर फिरी यहाँ तक अभी तक हमने क्या पड़ा हमने दो टॉपिक पड़े हैं A1 और A2 A1 में हमने पड़ लिया है Applicability of the scheme, 6 points आता है ESOP, ESPS, SAR, General Employee Benefit Scheme Retirement Benefit Scheme and Swetiquity A2 हमने पड़ा Companies Covered कौन-कौन सी Companies Covered Are you all with me? कोई भी सवाल यहां तक A1, A2 तक A3 सबसे घातक चीज है A3 ही है ना, Implementation नए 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 अभी तो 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 अभी है A4 सबसे घातक है वहाँ पर हम लोग जाएंगे A4 के लाब सबसे चैप्टर में कुछ है नी जिससे में A4 हो गया ना मतलब उटके चाने मतलग जाना बढ़ हम रिलाक्स हो जाना के A4 के बाद कुछ पी नहीं शालौ हम आते हैं Definitions पे Definition में सिर्फ एक definition हमारे काम किये बागे definition easy है That is the definition of employee I want you to read the definition of employee first All of you Read the definition of employee अपनी अपनी इसी लगेगी पेचानी पेचानी लगरी है न Yes Yes शाले स्क्रीन पर देखवा जाओ Employee Except in relation to issue of sweat equity share मतलब क्या है Chapter 2 & 3 Share based employee benefit के लिए employee का मतलब अलग होगा और sweat equity share के लिए employee का मतलब अलग होगा तो जब sweat equity share पढ़ेंगे वहाँ पर वहाँ पर employee का मतलब अलग है यहाँ पर employee का मतलब अलग है तो अभी तो हमने Sweat equity share की बात ही नहीं किया हम अभी सिर्फ share based employee benefit की बात कर रहें तो उसमें हो उसमें employee का मतलब क्या होता है अपताय आपको क्या करना पढ़ेगा एक कऊ अर बापढ़ना पढ़ेगा एक और बाप पढ़ेगा तदो में बैट ये चारजर लगा तो इसके अर बाप पढ़ेगा मैं आइसे का देख रहे हैं में कौँ sorry मैंने किसी को sorry बोला ए बढ़ाई लिकाई पर आंतो चलिए सब लोग यहां पर employee सब से पहला पॉइंट an employee as designated by the company who is exclusively working in India or outside India कोई परिशानी की बात ही नहीं है कोई भी हमारा employee जो की बली भारत में काम कर रहा है भारत के बाहर काम कर रहा है उसको हम यह share-based employee benefit के अंद बेफिट दे सकते हैं so employee का first point employee includes any employee working in India or outside India life is easy a director of the company whether a whole time director or not मतलब आप whole time director है part time director है दोनों लोगों को हम यह benefit दे सकते हैं including a non-executive director non-executive director को भी दे सकते हैं promoter promoter group को नहीं दे सकते हैं including a non-executive director who is not a promoter or member of the promoter group but excluding an independent director independent director को आप exclude कर देंगे और last an employee as defined sub clause 1 or 2 यह जो 1 or 2 में define कर दिया कि डिरेक्टर होगा कोई सभी आपकी इंडिया इंडिया के बाहर काम कर रहा है इसा employee of a group company मतला हमारी holding, subsidiary, associate इसमें कहीं पे भी काम करता है including subsidiary or its associate company in India or outside India or holding company of the company but does not include तो सबसे पहले आसान भाशा में बात करता है employee can be a person working in India outside India second it includes a director whole time director, part time director but does not include any even non-executive directors are included but those directors who are related to promoter those who are promoter who is not a promoter and members of the promoter who are promoters they are not included तो हमारे non-executive director तो की promoter है उनको आप benefit नहीं दे सकते और जो executive promoter उनको तो of course नहीं दे सकते हो तो वो नीचे cover हो जाएगा यहां पे यहां पर तो आप promoter जो है उन्हें नहीं दे सकते हो और independent director को नहीं दे सकते लेकिन ऐसे director non-executive directors को भी दे सकते हैं इसे directors जो की promoter है या promoter group में cover होते हैं उनको आप नहीं दे सकते हैं उसके बाद में आता है independent director को आप नहीं दे सकते हैं next point आप employees को दे सकते हो अपनी company के अपना छोड़ो अपनी group companies अपने holding company के employees अपने subsidiary company employees अपने associate company के employees इन सबको भी आप benefit दे सकते हो तो हमारी company ने एक scheme बनाई and the scheme के अदर who all can register even holding, subsidiary, associate all of them can register it is allowed it is allowed BUT it does not include कि सारे employees register हो सकते हैं लेकिन कौन register हो सकते हैं an employee who is promoter or promoter group or person belonging to promoter group कोई भी वैक्ति चो promoter है or promoter group में belong करता है वह वैक्ति के favor में आप कभी भी benefit नहीं दे सकते हैं और any director who either himself or through his relative or through anybody corporate directly or indirectly holds more than 10% of the outstanding equity shares of the company कोई भी director directly, indirectly किसी भी तरह company के 10% equity shares own करता है, control करता है ऐसे वैक्ति को भी आप कभी भी share-based employee benefit के नहीं दे सकते हैं इन पे question आ सकता है सुननो तो आपको specifically यह ध्यान रखना है कि किसको नहीं दे सकते हैं अगर आपने वो धियान रखना लोगाज है, life becomes easy independent director को दे सकते हैं नहीं दे सकते हैं कोई भी promoter promoter group को दे सकते हैं नहीं दे सकते हैं भलाई नन executing director promoter उसको दे सकते हैं इस तरह से दिमाग है फ्रिक्चल क्रियर होनी चिए कि इनको दे सकते इनको नहीं दे सकते सर क्या इस प्रकार से कॉशिण आ सकते है Define Employee as per this regulation जनरली तो नहीं आता है बट अगर आप भी गया तो दिमाग में काफे ध्यान रखना है Define Employee, सबसे बहला Employee, can be an employee working in India or outside India मैं आपको पहले है बोल चुका हुआ, language नहीं हो सकती आपकी but the content has to be the same Employee can be a person working in India or outside India Second आपका हो गया के, any director whole-time director or part-time director even non-executive director but should not be a promoter or promoter group and you cannot give it to independent directors then even employees of group companies example holding subsidiary associate companies employees to them also you can give but it excludes promoter or promoter group and any director who directly or indirectly holds 10% or more shares in the company 10% or more holds more than 10% holds more than 10% holds more than 10% तो जो एक्ती 10% से जादा ओन करता है हम हमारे उसमे भी इसमे तेन पर संट और मूर लिखा इसको करेक कर देता है इसको मत देखा, इसको देखके आप गबरा जाते हो more than 10% तो दिमाग में कैसा ध्यान रखना है कि किन-किन को नहीं दे सकता है अगर वो दिमाग में ध्यान रखना है तो आपके लिए बिकम्स वरी इसी ठीक है, यह हो गया, employee का definition इसके बाद में बाके definition कोई सादा काम के नहीं है यह जिस नया regulation है, तो इसके सारी definition दे दिए है Scheme मतलब कोई भी एक ऐसी scheme of the company proposing to provide share-based benefit to its employees under chapter 3 of these regulation which may be implemented and administered directly by such company or through a trust in accordance with this regulation कुछ काम की नहीं कुछ काम की नहीं है, आप चाहिए तो tick कर सकते है tick कर सकते हैं, मतलब यह reference आपको याद नहीं करनी है exam के लिए ठेक है Secretarial Auditor Secretarial Auditor Secretarial Auditor मतलब कौन? हम लोग Means a company secretary in practice appointed by a company under rule 8 of companies meeting of voters per rule 2014 to conduct secretarial audit pursuant to regulation 24A of SEBI क्या कहने की कोशिच कर रहे है SEBI का एक regulation नहीं वो कहता है कि आपको Secretarial Audit कराना कंपल सरी है Listed companies को Secretarial Audit करना होता है Secretarial Audit is an audit which is done by a CS इतना idea होगा न? एक होता है Statutory Audit Statutory Audit is done by a CA Secretarial Audit it is done by a CS Cost Audit is done by a CWA CMA तो इस प्रकार से अपने अपने area कर रहे हैं, सब अपना खेल रहे है तो उसमें Secretarial Audit कान होता है एक Company Secretary जो की Secretarial Audit करता है वही लिखा है बस इन्होंने Complicate का कर दिया कि Secretarial Audit Means a Company Secretary Appointed by a Company Company नहोंने को किसके अंदर Under Rule 8 of Company's Meeting of Board and its Power Rule 2014 To Conduct Secretarial Audit Which is Required by SEBI Under Regulation 24A of SEBI LODR Regulation 2015 Simple ऐसा उसके आद में Employee Stock Option Employee Stock Purchase Scheme कुछ भी नहीं मताब इतना गंदा Explanation है Means a Scheme Under which a Company grants Employee Stock Option to Employees बहुत बढ़या तो इन्होंने Employee Stock Option के अंदर ही Employee Stock Option ही लिख दिया हमें कैसमज में आयागा है बहुत चीज़ बात है बट इन्होंने को एक चीज़ लिखियो समझेगी Employee Stock Option Scheme Means a Scheme Under which a Company Grants Employee Stock Option to Employees Directly or Through a Trust हमको पता है फिर Employee Stock Purchase Scheme Means a Scheme Under which a Company Offers Shares to Employees As a Part of Public Issue Or Otherwise Or Through a Trust Where the Trust May Undertake Secondary Acquisition For the Purpose of the Scheme थोड़ा-थोड़ा समझ में आता है जब हम इसको डीटेल ले पड़ें के तो पुरा क्लियर होगा तो अभी अगर हम ESOP और Employee Stock Purchase Scheme को Compare करते हैं तो यह समझ में आता है कि Employee Stock Option Plan के अंदर इन्होंने इतना सा लिखा It's a Scheme जिसके अंदर हम Employees को Shares देते हैं Options देते हैं Employees को Options देते हैं या तो directly या through a trust Employee Stock Purchase Scheme में clearly लिखा है और it is a part of the public issue जैसे कि मैं आपको बता रहा था कि it is a part of the public issue कि जब हाँ public issue कर रहे हैं उसी के अंदर थोड़े Shares आप देते हैं Employee को कोई condition नहीं रखते हैं कुछ नहीं रखते हैं यह सब आगे chapter में detail में हैं यहाँ पर लोड लेने की ज़रत नहीं है फिर आता है General Employee Benefit Scheme फिर आता है Retirement Benefit Scheme यह भी हमें नहीं पढ़ना है Appreciation Appreciation का मतलब क्या होता है यह बता रहे हैं means the difference between the market price of the share of a company on the date of excise of SAR or the date of wasting of SAR as the case may be and the SAR price सब्सक्राइब क्या है मैं आपको क्या बताया था कि कंपनी क्या करती है कि कंपनी एक price target लगा देती है कि अगर यह वन यह का 10-year है वन यह के एंड में शेर का प्राइस अभी 2000-3000 रहा तो आप सबको bonus मिलेगा आज मैं आपको SAR दे रहा हूँ मैं आपको कहा है कि अगर year end पर अभी price 2000 है अगर year end पर price 3000 रहा तो आप सबको इतना bonus मिलेगा यहां पर क्या लिखा है means the difference between the market price of the share on the date of excise of SAR excise of SAR मतलब आज का दिन हो गया or the date of wasting of SAR as the case may be and the SAR price और SAR के अंदर आपने अग target price भी दियोगी तो यह जो difference है that is the appreciation आज मान लीजे मैं आपको कहा कि आज price है 1500 रुपए एक साल बाद जितनी price होगी उस पर depend करेगा कि आपको bonus कितना मिलना है तो आज 1500 है एक साल बाद if the price is 2200 तो appreciation कितने का हो गया 700 इसके ओपर depend करेगा कि आपको bonus कितना मिलना है a company can even do it in this fashion कि जितना share price बड़ा जितने percentage से share price बड़ा उतने ही percentage का आपको bonus मिलेगा तो इसदा share price is increased by 15% everyone will get a bonus of 15% company even can keep this in this fashion तो company के ओपर depend करता है यहां पर तो हम सिर्फ ब्रीफली देख रहे है उसके आद में exercise exercise period क्या लिखाया exercise means making of an application by an employee to the company or to the trust for issue of shares or appreciation in the form of cash as the case may be against vested option or vested SAR in persons of the scheme covered under part A or part C of chapter 3 of the regulation as the case मत बल सिर्पे हाथ मत लगाओ इधर आजाओ यह जो भी में आपको बढ़ा रहा हूँ यह यहां पर हम सिर्फ time pass के लिए पढ़ रहे है क्योंकि यह हम कहां पर पढ़ेंगे यह देखो यह दिख रहा है employee stock purchase scheme option scheme employee stock purchase scheme यह यहां पर पढ़ेंगे तो वहां पर हम सिर्फ formality तोर पर पढ़ रहे हैं अभी तो इस चीज का इतना वहां पर लोड मतलू चलो रुको हमें नेक्स पॉइंट पर जाने है उसके लिए फटावर्ट से एक बर जाना चाहते है exercise, exercise period exercise का मतलब क्या हुआ exercise का मतलब क्या हुआ नितिन exercise का मतलब क्या हुआ आज मान लीजिए हमने option दिया है एक साल के बाद अगर आप employment में रहे तो शेर मेलेगा आपको पंतरा सुरुबह में तो एक साल के बाद आप क्या करोगे उस option को exercise वो देखा है क्या आपने अरे यार एक बहुत यह जो अपना बिस्वा है ना बिस्वा popular तो हो गया बाद में बिस्वा और कनन यह बहुत पहले एक चीज बनाते थे pretentious movie reviews अब यूट्यूब पर जाएंगे अभी नहीं जाएंगे हम लोग यूट्यूब पर जाएंगे और यूट्यूब पर लड़की लिख रही के pretentious movie reviews अब यूट्यूब पर जाएंगे अब यूट्यूब पर सर्च करेंगे pretentious movie reviews यह उस जमाने की बात है जब stand-up comedy भारत में नहीं हुआ करती थी और बिस्वा इतना popular करनन इतना popular नहीं हुआ करते थे तब यह लोग दोनों क्या करते थे दोनों ऐसे बैठते थे एक टेबल लेके और यह movies के reviews बनाते थे pretentious movie reviews बाई साहाब मतलब तूफान तो उन्होंने एक movie का review बनाता I think मैं प्रेम ऐसे वो वाली movie थी मैं प्रेम की दिवानी हूँ शायद इस movie का था जिसके अंदर बहुत तूफान तरीके से वो एक शी होते है exercise तो इससे मुझे वो जाद आगया समालो आपको आप लोगों को जब समय मिलता है ना जब समय मिलता है तब देखना pretentious movie reviews अरे तूफान मचाते वो लोग और तब इतना popular भी नहीं था चलो छोड़ो हम लोग पड़ाय लिखा ही करते है let's get back to our exercise तो हमारे exercise में यहाँ पर उनका मतलब क्या होगा कि आज अगर कंटी ने option दिया है कि 1500 रुपय में आपको share मिलेगा अगर आप एक साल तक employment में रहे आज आपने option को ले लिया एक साल बाद उस option को आप क्या करोगे exercise तब आपको share मिलेगी तो इस exercise से इनका मतलब वो है exercise price क्या हो जाएगी कि जिस market price से मतलब नहीं है मुझे किस price में मिलने वाला है वो हो गई मेरी exercise price मुझे मतलब नहीं कि market में किस price में चल रहा है I have been given an option कि मुझे तो 1500 में मिलेगा तो I want to exercise at my exercise price बात समझ में आदिये क्या आप सिंपल समझो मेरी एक दुकान है मान लीजिए वड़ापाव की मैं आपको कह दिया है कि एक साल बाद आप लोग CS बनके आओगे तब मैं आपको वड़ापाव दूगा एक रुपए का एक बस जितने खाना है एक रुपए का एक वड़ापाव दूगा ठीक है आप एक साल बाद आते हो Now you are not concerned about the market price You want to exercise your right and buy the वड़ापाव at your exercise price exercise price तो अगर कंपनी के employees ने कुछ डील की हुई है पहले से कि हमें इतने रुपए में शेर मिलेगा तो वो अपना tenure होने के वाद अपने exercise करना चाहते है वो शेर को at their exercise price Super easy Stock appreciation और SAR ये एक बार रीड कर लेते हैं ऐसे Means a right given to SAR grantee grantee मतलब समझते है जिसकोई option मिला है entitling him to receive appreciation for a specified number of shares of the company where the settlement of such appreciation may be made by way of cash or shares क्या कह रहे है SAR means a right given to SAR grantee माली जा हमारे company employees थे आप सबको हमने SAR दिया है entitling him to receive appreciation appreciation विलेगा for specified number of shares of the company where the settlement can be in cash or in shares मैंने आपको बताया था कि SAR can be cash settled or equity settled मैंने आपको कह दिया employees जी जान से काम करो एक साल के बाद company के share का price में जितना appreciation होगा उतना आपको bonus देंगे मान लो share price 10% से बढ़ा है आप सबको आपकी salary का 10% bonus मान लीजे मैंने ऐसा कह दिया आपकी salary 1 lakh rupees उस पर 10% का 10,000 now this 10,000 can be given in equity shares also this 10,000 can be given in money form also मतलब लेकिन आपका benefit is linked to share ना तो वो cover इसी regulation में होता है वाली cash settled है equity sell explanation 1 a SAR settled by way of shares of the company shall be referred to as equity settled SAR जहां पे आपको benefit मैं shares में दूंगा तो वो equity settled कहलाएगा for the purpose of these regulation any reference to stock appreciation right or SAR shall mean equity settled SAR and does not include any scheme which does not directly or directly involve dealing in or subscribing to or purchasing security of the company इनका कहना है कि यहां पे कुछ नहीं दे रखा है तो यहां पे to be equity settled SAR so SAR can be cash settled also allowed है लेकिन यह regulation presume करता है कि SAR हमेशा कैसा होगा equity settled होगा क्योंकि हम उपर definition बढ़कर है it should involve dealing in buying and purchasing of security तो इनका ऐसा कहना है कि इस regulation में we will presume actually SAR का concept could be cash settled or equity settled तो SAR के concept में हो गया लेकिन यह regulation presume करेगा that SAR is always equity settled और इसका logic क्या है इनका if you make SAR as cash settled तो वो concept यही रहेगा लेकिन उसके अंदर आपने equity share खरीदे कहा फिर अगर SAR को आप cash settle कर लेते हैं कि equity share में जितना price बड़ा उतना percentage हम आपको salary के अंदर bonus देतेंगे cash तो उसमें the concept is of SAR only लेकिन आपने हमारी scheme should involve some purchasing of security आपने security purchase तो की नहीं कोई सी भी तो इस case में हमारी regulation के लिए we always presume that it is a equity settled SAR but conceptually कलको आप जाते है इदर उदर news में पढ़ेंगे SAR can be cash settled also तो बताया है दो होता है but here regulation presume करता है equity settled SAR रुक जाओ सिर्फ बस इतना सा और अपनी हिम्मत रखना Westing और Westing period क्या होता है अब सुन जाओ Westing means a process by which the employee becomes entitled to receive the benefit of a grant made to him or her under any of this scheme आपको वो जब benefit मिल रहा होता है उसे कहा जाता है Westing for example आज कह दिया के जो जो employees 1 year तक मेरे tenure में रहेंगे उनको ESOP मिलेंगे तो ये 1 year में क्या हो रहा है option is Westing in you Westing चल रही है Westing period मतलब वही 1 year का tenure हो गया Westing का मतलब ये option आप में West हो रहा है पूरा option West होने के बाद में option का आप exercise करते हैं रुको रुको Westing period means the period during which the Westing of option SAR or a benefit granted under any of the scheme takes place छोड़ दो देखो हमने सब कुछ पढ़ा आप चाहो तो सब के आगे Cross लगा सकते हो या फिर आप चाहो तो इसके आगे Star लगा सकते हो employee की Definition है जिसके उपर Express question आ सकता है Employee की Definition है जिसके उपर Express question आ सकता है वाकि किसी भी Definition के उपर Express question आना पॉसिबल नहीं है फिर भी अगर आप चाहते हैं तो क्या करो, employee की definition पर start लगा दिया, उसके बाद में आप चाहो तो, general employee benefit और retirement benefit यह हम पढ़ेंगे थोटा है बात, यह तीन definition पर start लगा दो, इसके अलावा किसी भी definition के उपर question नहीं आ सकता है, लेकिन आपको वो definition समझ में आना बहुत जरूरी है चलो, तीन स्टार लगे समझ में आगया, तीन स्टार कहुंचे लगया, जिन पर हो सकता है, direct question आजए, बागी किसी पर तो direct question नहीं आतकता है, मतलब आपको किसी भी definition को याद करने के आवशकता, नहीं है, अब रुप जाओ, एक चीज़ को समझ के आगे जाओ, what do you mean by vesting and exercising? Shhh, everyone here, पुरी class का focus नहीं पर, vesting और exercising में क्या difference होता है, का concept क्या होता है, A3, A3 के अंदर employee की difference होता है, अच्छे से पहले ही पढ़ चुके है, अब समझ हो, मान लीजिए, आज, Shhh, सब लोगे आप है, 100%, मान लीजिए आज, Example, Reliance Industries Limited, offered their employees hundred shares each at 1500 rupees per share after one year if they remain in employment for one year so now Reliance Industries offered their employees 100 shares at the rate of 1500 per share after one year if they remain in employment for one year say I will say here Reliance Industries Limited on 1st January 2022 offered their employees 100 shares each so we have 1st January offer 1st January 2022 this is the whole year so the whole calendar year of 2022 if you stay in employment then you will get the shares at the rate of 1500 per share 100 shares each you understand the story? listen to me listen to me here Westing period what can you tell me? yes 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 just this thing was just here the moon wait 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 हरा मैं सोचता हूं कि अब नया क्या हो सकता है और यह हर बर कुछ नया करतेते हैं ओफो मैं सच में पता है यह topic बढ़ाने के वाद आपको हलका सा ब्रीग ही देने वाला था नहीं नहीं समवाला यह topic इवार कंपी topic मतला बस यह concept बता रहा हूं Vesting period चलो अब आपको मुझे लगता है मेरी best handwriting के दिखानी पड़ेगी मचको अरे रुको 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 ए फोकुस इधर वही कोशिश कर रहा हूं मैं इधर हो ए पढ़ा लिखा यह दियान दो कि आप लोग सब ठीक है चलो समालो मैंने बोला नहीं तो इधर क्यों कर रहा हूं तो मैं बोलूगा तब करो गए इधर आओ Vesting period बहुत बढ़ा है पढ़ा लिखा दो मुझे बताओ Vesting period क्या रहेगा One year तो है बट इट विल भी One One 22 Two One One 23 यह क्या हो गया? Concept यह हो गया Vesting period इस दौरान यह option आपमें West हो रहा है समझे मैं रहा हूं यह West हो रहा है यह पूरा period यह पूरा period अगर मैंने employment में रहा So the option will be Westing completely तो then Exercise Date हाँ भाई साब यह बाखिये Exercise Date वोड बी One One 23 End of Westing Is the Exercise Date इस दिन में exercise कर सकता हूं मेरे Option को And I can get the Share Exercise Price Is what? 1500 Rupees Per Share Exercise Price is 1500 I am not concerned with the market price Exercise Prices के मुझे इस benefit के कारन मुझे इस benefit के अंतरगत किस प्राइस में वो शेर मिल रहा है That is my exercise price Exercise Price Exercise Date One One Exercise Period भी गभी कि इस दिन आपका option होगा इस 10 दिन में इस 20 दिन में इस एक महीने में आपको exercise करना तो exercise period हो जाएगा Exercise Date इस प्राइस प्राइस पर में exercise कर सकता हो मेरे scheme के तो मुझे क्या मिल रहा है Investing Period Is the entire period जब आपको condition comply करनी है Now answer me in this language क्या Employee Stock Purchase Scheme यह तो ESOP है यह तो ESOP है ESOP है sir कैसे समझ भाया Condition रखी है Condition रखी है Condition रखी है मतलब ESOP है अगर यह ESPS होता बाकी Definition आपके कुछ ऐसा बहुता काम की नहीं है यह आपको concept समझ भाया जाना चाहिए I think which is too easy also Vesting Period is the entire period during which the option vests in you That period in which you have to comply with the condition That is the Vesting Period Exercise Date जब आप अपने Option को exercise करके अपने Shares दे सकते है Exercise Price जिस Price पे आपको Share मिलेगा जिस Price पे आपको Share मिलेगा ब्रेक के उस तरफ आपके लिए क्या है ब्रेक के उस तरफ आपके लिए है सबसे तूफान provision that is implementation of the scheme इसके सिर्फ points देखो एक बार दिख रहें दो पेच का है पूरा scheme है सिर्फ यह बढ़ लिया तो इस chapter में कुछ हाही नहीं फिर बहुत easy easy है के eligibility का है compensation committee shareholder approval एक दम पिदू-पिदू सी चीज है तो I'll see you people after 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 चली आरो पड़ा लिगा करेंगे के हम लोग ना रुखेंगे हम हम कर्षपत कर्षपत चली वह गलत नहीं है वह अलग है mobile नीचे किराने का नहीं नीचे पानी भी जा रहा है flow के वह दो तरफा हल्मरा हो जाएगा उसके उपर तो क्या एकदम ऐसा फेखो mobile चली यारो अरे यार बगवान कौन सी city से आप ऐसे परबनी अरे तो आप जानती होंगे हाँ येस येस परबनी में आपके वो सर भी नहीं दिनेश शर्मा सर उनको भी चाहता बड़े नहीं बड़े परे नहीं बड़े हाँ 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 हेता मुझे नहीं बड़े बहुत बड़े अरे बफर हो रहा है क्या है ओफो स्क्रीन ही गया है ओफो ये वो लोग गधें बता है वो लोग नाश्टा कर पाया है इसलिए वो ऐसा कुछ प्रे करते है कि कुछ टेक्निकल प्रोलम आजा है और हम लोग टाइम पर पहुंचें तब तक हो जाया काम अफो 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 वीडियो सिगनल ये वीडियो सिगनल नहीं जाने का तो कोई कारण ही नहीं है ये आपे तो सब कुछ आ रहा है इक बहाँ इक बहाँ ओफो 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 झाल झाल चलिया रहूं शुरू करेंगे कारिकर हैं फड़ावर्ट से बैट जाओ अपना रुकेंगे हम ना जुकेंगे हम यह सर् एक सकत्त अहुद मैं मैं डिसाइड कर लूँ यह सब आपसे बात करेंगे सब लुके अपना पंडिसाइड कर लूँ गदो क्या है साड़े बार बज़े किसी नगर मुवी बुक के तो देख लेना कितनी बज़ेगी यह बास साथ खा जाओंगा उस मुवी को देखना अजाब की मुवी खा जाओंगा मैं देखना बहुत बढ़ा है कौन सी मुवी जा रहे हो कश्मीर फाल अच्छी है चलो बड़ी किया नई कैसा जीब लगेगा नॉमली एसा टीचर लेक्टर लेता है एक व्यक्ति उठके जा रहा है क्योंकि मेरा बीकॉम का एक्जाम है समझ में आता है आज में जा रहा हूं मैं कश्मीर फाल देखने जा रहा हूं अजीब लगेगा ना भाई इसलिए हम लोगे आप प्रिसीडेंट सेट कर देंगे यह परिशानी हो जाएगी जैसे कि आपको बता है एक दिन एजैंपल लिया था हो मैंने उसके बाद से प्रिसीडेंट मतब आप समझे रहें वह इस्टेबलिश हो गया है अब बस यह है तो लेक्चर के एंड के लिखते समय तो बस यह कितना अच्छा एडिया है इतनी इच्छी बात आपके दिमांग में आ कैसे जाती है यहां आपका कश्मीर फाइल्स कर दू मैं चलो पड़ा लखे करते हैं चलो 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 आओ वो डिरेक्टर की सारी मुवी स्टूफानी होती है एक दम ऐसा उन पॉइंट्स पर रहती है चलो छोड़ो उस एरिया पर डिस्कुशन नहीं करते हैं बहुत डिबीटेबल इ अरे यातरी पहले खुद की मदद करें बूलता बहुता बाहर चलो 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 इदर क्या कर रहे हैं वो लोग वो पानी बर रहे हैं ऐसे हो नहीं है तो कि वो गाउं में मटकी लेके जाते हैं सुबर सुबर लेडीज वहां बैठके और तुम्हारे घर में क्या चल रहा है इनके हां तो ऐसा ये तो ऐसा करते हैं क्या कर रहे हैं वो लोग कि वह मटकी करके आएंगे अंपही क्या चल रहे हैं का कि जल्ड हाइ बाद पी ले था मुठ लगा पिल्ट आपने बहरा ना कि कि च्छले आपके सारे कारिक्रम हो चुके हो तो अब lecture continue कर लें गदों कितनी पंचाई थी आपको दुनिया फर की चलो बस बस समालो पने आपको चलो इश चलो क्या ओन कर लो मैं क्या करूं चलो गदों क्या कर रहा है अच्कल बच्छे आप लोग है चलो चलो समालो मैंडम च्छोड़ ऑन चले क्या बात है बहुत ही बढ़िया हम लोग अभी तक शेशन में कहां पर बढ़े हम लोग यहां तक पहुंच चुक एंक हम लोग ने शुरू किया था हम लोग एक नया रेगुलेशन बढ़ रहे हैं SEBI, Share Based, Employee Benefit and Sweat Equity Regulation 2021 दो regulations को merge करके एक नया regulation बना इए हमने पड़ा फिर हम लोग ने पड़ा इस regulation के चैप्टर वन प्रिलिम्नर ही है उसमें पिद्दूसी बाते लिखी हुई है कि यह regulation किन-किन schemes पे कवर होता है 6 schemes पे कवर होता है यह regulation 6 schemes कौन सी हो गई? ESOP, ESPS, SAR General Employee Benefit Scheme, Retirement Benefit Scheme and Sweat Equity Share उसके अदम कहे? कवरेज के कौन-कौन सी कंपनी पे रेगलेशन कवर करता है अनि इस्ट कंपनी विचेशुट, Sweat Equity Share or any listed company which has a scheme which provides for A. directly or indirectly benefit of employees 2. which involves subscribing, dealing or purchasing the securities of the company directly or indirectly or which satisfies any one of the following three conditions 1. either it has to be set up by the company or any of the group company guaranteed or funded by the company or the group company and last is controlled managed by the company or any of the group company यहमनेपड़ा, फिर भागेगाईदेशन के ओपर employee के definition important, आगे सब ताइमकास definitions है employee के definition के अनदेशन के अनदेशन के अनदेशन के अनदेशन के अनदेशन के अदेशन के अनदेशन के अथा employee means either even if the employees working in India or outside India it includes director, whole-time director, part-time director even non-exige director but not those non-exige directors who are promoter or promoter group under that also excludes independent director and it even includes the employees of our company or subsidiary company, holding company or associate company but it does not include promoter or promoter group and second, any director who has more than 10% shareholding in the company directly or indirectly. Are you all with me? just here we have read chapter too and now we are going to chapter 4 that is administration of scheme through trust यह इस chapter का सबसे tricky part होता है once this is done, then the chapter, then the entire regulation goes very easy. 100% focus के साथ screen पर ध्यान देंगे. चरुब Implementation of scheme through trust सबसे पहला point हम लोग क्या पढ़ रहे हैं? कि हम scheme को दो प्रकार से implement कर सकते हैं one is direct and one is through trust direct में तो कोई काई काई है ही नहीं trust के थुरू करते तो बहुत सारे provision से जिनका हमको ध्यान रखना है यहाँ पर हम लोग बहुत सारे points पढ़ने वाले है आपने यह नहीं सोचना है कि यह points याद कैसे रखेंगे आपको सिर्फ यह सोचना है कि हम point number one पढ़े यह में समझ में आया है कि है समझ में तो एक स्मॉल टेक आजाता है second point पढ़ रहे है समझ में आया है कि है एक स्मॉल टेक तो में हमें focus करना है कि यह सारे points जो दो पेज भर के points है यह में समझ में आ रहे हैं या नहीं याद कैसे रखेंगे is not the area to be focus right now first a company may implement a scheme either directly or by setting up an irrevocable trust जिन बच्चों ने बड़ा है trust के बारे में उनको पता है trust दो प्रकार के हो जाते है एक हो जाता है revocable trust एक होता है irrevocable trust irrevocable trust इसको आपने एक बार बना दिया है तो आपने साथ कुछ भी random changes नहीं कर सकते irrevocable trust so company may implement a scheme either directly or by setting up an irrevocable trust if the scheme is to be implemented through a trust the same has to be decided up front at the time of taking approval of shareholder for setting up the scheme scheme को setup करने के लिए शेरोडर का प्रूवल लगता है यह तो हमको बता है अब ही क्या कह रहे हैं कि आपने upfront upfront का मतलब क्या होता है advance में शुरू करते ताइम पहले ही तो आपने upfront बता देना है कि scheme will implement will be implemented through trust at the time of taking approval आप ऐसा नहीं कर सकते के शेरोल्डर हम एक की स्कीम लाना चाहते है अप्रूवल ले लिया फिर आप decide करेंगे trust से करेंगे या फिर आप उसको direct करेंगे नहीं यह व्यूप्ट पहले and then take shareholder का प्रूवल ठेक है तो आपके दो अप्शन है इधर directly or through trust but आपको शेरोल्डर के अप्रूवल ले ने के पहले शेरोल्डर को बताना है that you will be implementing this scheme directly or through trust very easy however if prevailing circumstances so warrant the company may change the mode of implementation of the scheme subject to the condition that a fresh approval of shareholders by a special resolution is obtained prior to implementing such a change and that such a change is not prejudicial to the interest of employee second point कहता है माल लीजिए अपने शेरोल्डर से अप्रूवल ले लिया यह कहते हुए कि हमारे direct scheme रहेगी पट बाद में आपको लोगा नहीं या direct scheme नहीं हमें तो फ्रूवर trust करनी है तो आप इसको implement नहीं कर सकते हैं जब तक आप शेरोल्डर से क्या नहीं ले ले लेते हैं अप्रूवल तो आप इस जर्नल बीडि मिटिंग करो शेरोल करो और आप चेंज की नहीं टीक हैं लेकिन अचेंच थेढ़ एंश भी पर आप आप आपूट तायर से एंवर से direct but it has to be for the benefit of employees as well as you have to take approval of shareholder. Easy. Further it is provided that if the scheme involves secondary acquisition or gift or both then it shall be mandatory for the company to implement such a scheme through a trust. What do you mean by gift? इन्होंने एक्षीज को इंक्लूड की है लेकिन ये बहुत मुश्किल है कि होगा. Gift का मतलब क्या? हो सकता है company के अंदर. किसी वेक्ती के पस shares है. वो अपने shares को gift कर रहा है. कि मैं मेरे shares दे रहा हूँ आपको trust को और आप ये employees को दे दो. क्या वो possibility exist करती है? येस. येस. बट वो practical नहीं है. येस. बट वो प्रैक्टिकल नहीं है. येट possibility होई. negligible possibility को बड़ो possibility हो सकती है. तो अगर कोई gift भी दे रहा है और उन shares को आप employees को दे रहे हो. या फिर आप secondary acquisition से खरीद के employees को दे रहे हो, तो उस case में trust बनाना अनिवार है. लेकिन अगर आप fresh shares issue कर रहे हो, तो आप direct route से भी जा सकते हैं. तो ये gift वाला point एक बहुत ही ऐसा rare possibility को include करने के लिए point रखा गया है. कल को मान लेते हैं. बहुत सारे ऐसे हैं, especially रतन टाड़ा साब, philanthropy trust चलाते हैं उनकी जो भी shares हैं, वो mostly उन्होंने खुद के नाम पे भी नहीं रखे हैं, उन्होंने trust बनाया है, philanthropy trust मतलब जो charitable purpose के लिए उस करता है, और उनका पूरा का पू we can gift the shares to the trust and trust thereafter can do what? can issue ESOPs. पैसे लेगा employees से भी, but market से कम. तो इस प्रकार की चीज़े करना भी संभव है, focus यहां पे. ठेक हैं? तो यह सब include किया है, that is the first point. First point की summary किया है हमारे लिए, 100% focus करना. First point की summary यह है कि कोई भी, कोई भी scheme है, आपने लिखना नहीं है, कुछ भी. तो यह दो रूट से जा सकती है. One could be direct route, one could be trust route. अगर secondary acquisition है या फिर gift है, तो trust route क्या हो जाता है? mandatory. एक बार आपने route decide किया है, फिर आप route को change कर रहे हैं, तो उसके लिए भी आपको लेना पड़ता है shareholder का approval. दूसरी चीज, पहली चीज हमने यह पड़ी, कि अगर आप change कर रहे ह है route. Change route से मतलब समझ जाओगे ना, कि आपने trust का सोचा था पहले approval लिया shareholder का, फिर आप बोल रहे हो direct है, कि आपने direct सोचा था फिर आप बोल रहे हो trust route है, तो change भी आप कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए भी आपको shareholder का special resolution पास करना पड़ता है, और साथ में it has to be for the benefit of employees. यह ह हो गई इस पूरे point number one की summary, तो point number one में दो point पड़े हमने, सही है, पहली चीज़ पड़ी कि scheme direct भी हो सकती, trust भी हो सकती, बट अगर secondary acquisition है, तो trust route mandatory है, change भी कर सकते हो route, लेकिन उसके लिए special resolution भी पास करना होगा, and it has to be for the benefit of employees. क्या अफसान चीज़ है, क्या अफसान चीज़ है पड़के यहां पर clear कि, second point, a company may implement several schemes as permitted under these regulations through a single trust, company ऐसा भी कर सकती है, कि उनका ESOP भी है, ESPS भी है, और वो सार भी चला रहे है, तो company एक ही trust create करे, यही trust, ESOP का भी option दे रहा है, ESPS भी दे रहा है, और time to time सार भी दे रहा है, this is also allowed, वो यहां पर लिखा है, a company may implement several schemes as permitted under these regulations through a single trust allowed है, however, अगर ऐसा करते हैं, तो आपको सबका हिसाब तो separately रखना पड़ेगा, however, such single trust shall keep and maintain proper books of accounts, records and document for each such scheme so as to explain its transaction and to disclose at any point of time the financial position of each scheme and in particular give a two and fair view of the state of affairs of each scheme, तो क्या single trust से multiple schemes हो सकती है, तो क्या single trust से multiple schemes हो सकती है, the answer is yes, but the trust will have to maintain proper books of accounts separately for each scheme, again life is very easy, second point भी इसी लिए अडिस्टेंडेबल है, क्या पढ़ा है, second point ने, single trust से manage की जा सकती है, multiple schemes multiple schemes बस आपको एक चीज का धियान रटना है, कि हर एक के लिए आप सेपरेट, वह तो obvious सी बात है, कि separate books of accounts maintain करोगे, separate हिसाब रखोगे, ताकि आप transaction बता पाओ कि कितने लोगों ने ESOP में है, कितने लोग ESPS में है, कितने लोग सार वगरा में है, तो आप सिंगल तो सिंगल ट्रस्ट कैन गिव, कैन हाव, कैन मैनेज मल्टिपल स्कीप, थर्ड, दर ट्रस्ट डीड, जभी एक ट्रस्ट होता है, जैसे कि आप कहते है, जभी एक कंपनी बनती है, तो AOA and MOA are mandatory, उसके मेना कंपनी नहीं सकती है, तो जब एक ट्रस्ट बनता है, तो ट्रस्ट क्रियेट कर रहे हैं, तो हम लोग LODR में नहीं पढ़ते हैं कि हर एक चीज़ डाकिये हैं, आप जाके बता उसको, तो यहाँ पर अगर आप एक लिस्टिड कंपनी है, और लिस्टिड कंपनी इती बड़ी स्कीम इंप्लिमेंट करें, एक ट्रस्ट बना, तो इसकी जो ट्र में कभी चेंज भी हुआ, तो वो चेंज भी आपको सम्मेट करना है, हमने सिर्फ अभी तक तीन पॉइंट पड़े, चल, आपको एक बैग्राउंड देता हूं बस, you have to 100% understand all the points, बट आज तक ऐसा question नहीं आया नहीं आएगा, कि implementation of the scheme की बारे में बताओ, नहीं, तो आपको याद नहीं करने है, बट हर एक point समझ में आना चाहिए कि exam में अगर किस तर से case study question में पूछ लिया, कि ऐसा कोई question आ गया, कोई एक question आगया, बड़ा सा, और उसके अंदर सब question आ गया, can a trust manage multiple scheme, you should know the answer, yes a trust can manage multiple scheme, are you understanding, so you don't have to ratify these points, but you have to samjhify these points, कि अगर exam में कोई भी case study question आत 3 points में ने समझा है अभी तक, कोई भी query इन 3 points में अभी तक, पहला point कहता है, एक scheme direct से भी कर सकते हो, आप scheme को, या trust route से भी कर सकते हो, लेकिन gift या secondary acquisition हो mandatory हो जाए का trust route, sir हमने एक बार trust route बोल दिया था, बड़ा हम change कर सकते हो, कर सकते हो, special resolution पास करना होगा, और साथ-साथ बहुत easy चल रहा है, procedural चल रहा है, आगे, हाजी please, permission stock exchange की किसी सकर लेनी पड़ेगी, अगर आप fresh shares issue कर रहे है, तो stock exchange से in principle अपरो लेना पड़ेगा, बस, हमें, उनका question यह है, कि sir हम अगर ऐसी को scheme launch कर रहे है, तो क्या हमें stock exchange की permission लेनी पड़ेगी, जी नहीं, आपको stock exchange की permission नहीं लेनी पड़ेगी, क्योंकि stock exchange पर आपकी company's share listed है, अब अपनी company में कुछ भी करो, stock exchange को आपको हमेशा सिव inform करना होता है, आप कहीं पर भी नहीं पड़ेगे, पूरे law में, that you have to obtain permission of stock exchange, नहीं, you just have to inform stock exchange, एक चीज के अंदर उनका approval लेना पड़ता है, अगर हम और shares को list करना चाहते है, तो shares issue करने के पहले उनका क्या लेते है, in principle approval, तो अगर आप fresh shares issue कर रहे है, तो उसके लिए आप एक in principle approval लेंगे पहले, obviously, otherwise कहीं पर भी approval नहीं लेना होता है, सिर्फ इन फॉर्म करना होता है, चाला, इन अभे आप सोचोगे न, तो stock exchange हम पे favor नहीं कर रहा है, हम stock exchange के ओपर अपने securities को list करने, year end पे fees देते है, are you understanding, तो kind of stock exchange giving us a service, और वहाँ पे listing services दे रहा है, और हम उसको year end पे fees देते है, तो हमें generally उसका approval नहीं लेना पड़ता है, कभी भी, उसको हरी चीज inform करनी है, as per the listing regulation earlier it used to be as per the listing agreement, या दा रहा है, फिर सारे listing agreement को merge करके बना दिया था, क्या, LODR, तो LODR में जो जो चीजे लिखी है, उन सबसकी हिसाब से आपको intimation देना होता है, बस inform करना होता है, approval नहीं लेना होता है, except for issuing security, क्योंकि वहाँ पे 1 lakh securities already listed है, अब हम बोलने है कि 20,000 all list कर दो, त उसका approval लेना पड़ते है, otherwise नहीं, चलो, तीन point हुए, चौथे point साथ है, fourth point is important, important क्या, आपको मेरी ज़र्वत ही नहीं है, read the fourth point by yourself, star mark कर दो four point को सब लोग, छोटा सा star लगाना, क्योंकि बाद में कुछ लिखना होगा तो फिर जगे नहीं मिलेगी, छोटा सा star लगाओ, और read the fourth point by yourself, कौंसे वाले point में, require, if the prevailing circumstance so warrant, मतलब need आचुकी है, अर्गाइबाएम क्यों छोटा क्षगा घट जगाता ही नहीं है, ठूले वाले Под obsess how you can hear gencin, should you do आहीं कर यह जरी दिस लिदेशानेंग यह इंपोर्टेंट जोटेकल इसुपे सेपरेट कुछिछ रहे सकता है जैसे कि director, KMP, promoter of the company or its group company including holding, subsidiary, associate company or any relative of such director, KMP or promoter. तो हमारी company या हमारी company के holding subsidiary associate company का कोई भी director, KMP, promoter या उसका कोई भी relative. I repeat again, हमारी company और company के साथ में holding subsidiary associate सब इंक्लूट कर दिया, हमारी company उसके सारे related companies. वो, इनका director, KMP, promoter और उनके relative, या फिर कोई भी व्यक्ति जो कि substantial बडा शेरोल्डर है, who's holding 10% or more of the shares of the company. However, where individual or OPC, as we find that the company is appointed as trustee, there shall be a minimum of two such trustee and in case a corporate entity appointed as trustee, there may be sole trustee. या बात की बात है, however, छोड़ो. इसको छोड़ते हैं अभी हम. अभी हम फोकस कर रहा है के, कौन trustee बन सकते हैं, कौन नहीं बन सकते हैं, इन्होंने क्या का? Director, KMP, promoter of the company or its group company, including holding, subsidy, associate. और any relative of such, director, KMP or promoter. तो मान लीजिए, हमारी कंपनी है, हमारी कंपनी पे चार माक लगाता हूँ, मतलब हो गया है, इसकी holding, subsidy, असोचेट, सबको include कर रहा हूँ, मैं जब इस चार लगाता हूँ तो, हमारी कंपनी, हमारी कंपनी की holding company, हमारी कंपनी की subsidiary company, हमारी कंपनी associate company, इन सबको include कर लिया, हमारा कोई भी promoter, director, या KMP, ये लोग तो trustee बनी नहीं सकते, ये लोग तो KMP, promoter, का कोई relative है, वो भी trustee नहीं बन सकता, तो कौन नहीं बन सकते है trustee, हमारी company, including its group companies, का promoter, director, KMP, या फिर उन का कोई भी relative, कभी भी हमारे company, जो trust create किया, उसके trustee नहीं बन सकते है, because we need an independent person, हमें एक independent वेक्ती चीए, तो related नहीं होना चीए, साथ में second point पे नहीं नहीं का, कि हमारी company का कोई भी shareholder, हमारी company का, जो shareholder है, वो भी trustee नहीं बन सकता, लेकिन shareholder तो लोग एक एक share खरीद की भी हो सकते हैं, तो उनका रूको, shareholder मतलब उसके ने लिमिट लगा दी किसकी, 10% की, हमारा shareholder, जिसके पास 10% shares of the company है, वो कभी भी trustee नहीं हो सकता, जिसके 10% से कम share है, वो trustee बन सकता है, बट कोई भी वेक्ति दिखता है, जिसके 10% है, उससे ज्यादा shares है, तो वो वेक्ति ट्रस्टी नहीं बन सकता, बात समझ में आ रहे हैं? चाले, कोई सवाल हैं पर है, नहीं, कोई भी बन सकता, कोई भी डिरेक्टर नहीं बन सकता, independent, executed, non, executed, कोई भी डिरेक्टर आपका trustee नहीं बन सकता, easy to go, यह हो गया, कोई trustee बन सकता है, अब एक सवाल आए, कितने trustee होने चाहिए, तो उन्होंने कहा के trustee, individuals भी हो सकते हैं, OPC भी हो सकते हैं, company भी trustee बन सकते हैं, हाँ, आप कोई भी mutual fund open करना, mutual fund के दिए भी trustee होता है ना, हमेचा mutual fund का trustee is a company, कोई ना कोई company उसका trustee बना होता है, तो companies भी trustee बन सकते हैं, आप लोगोंने आज तक जीवन में क्या देखा है, individuals can be trustee, even companies can be trustee, तो यहाँ पर हम पढ़ रहे हैं कि यह जो trust है, उसके इंदर कितने trustee होने चाहिए, तो लिखा है, अगर individual या OPC यह trustee बन रहे हैं, आपको कम से कम कितने चाहिए, two trustee, लेकिन अगर company trustee बन रहे हैं, तो वहाँ पर क्या चलेगा, minimum one trustee, तो minimum कितने trustee तो minimum one, that's it, that's it, तो यह एक चीज हुई, यह हमने बढ़ा कि trustee कौन नहीं बन सकता है, उसके आद में minimum trustee, अगर OPC या फिर individual है, तो two, अगर कोई भी company है, तो फिर one, easy as that, अरे आप सम्झोए, छोटे-छोटे provision है, examiner इसमें घुमा सकता है अपन को, examiner सिर्फ इस point के अंदर examiner case study question बना सकता है, कि पूरा ESOP, ESOP तो छोड़ो, हमें ESOP, ESOP को question नहीं, ESOP जो trust बना है, बता उसमें कितने trustee हो सकते है, हमने क्या किया है, हमने सिर्फ एक ही OPC को trustee बना रखा है, तो चलेगा क्या, तो चलेगा क्या, बोले नाई, OPC या individual है, तो कम से कम दो चलेगा होता है फिर या फिर एक individual है, हमारी कंपनी का भी एक डिरेक्टर, इंडिपेंडेंट डिरेक्टर, उसको trustee बना दिया चलेगा, कि नाई, हमारी कंपनी या कोई भी डिरेक्टर या उसका रिलेटेव या केम्प या प्रमोटर कभी भी trustee नहीं बन सकता है, लोटुँ वेरी केरफ इनलाइस इस पूविशन, वापिसा रिपीट रटना है नहीं, लिकिन समझते वे चलना है किक पूविशन, चले, यह हुआ, यह हुआ, यह एक इम्पोर्टन स्टर्माग पॉइंट हुआ, ठीक है, आगे बड़ता है, फिफ्थ, त्रॉस्टीज अफ ट्रॉस्ट इस गवर करने वाली है, तो हमने कंपी ने ट्रस को लोरं दिया, कि है कर्स्ट तो मार्केट से शेर्ष उठा लो, ट्रस्ट ने मार्केट से शेर्ष उठा लियét, अब ट्रस्ट के बास मार्केट से 2%, 1% को शेर्ष उठा थ. इस भीच कंपनी की जनल मीटिंग हो गई, सुखिए, यह काम करती है company के company promoter डिरेक्टर के डिरेक्शन पर चल रही है अब उसी टाइप जनल मीटिंग में अगर वोटिंग करने की बात आई प्रामोटर को थोड़ी सी वोट कम पढ़ रहे हैं को decision के लिए परामोटर बोल सकता है अजिवे यह पीछlie quality देने वाले लेकिन यह shares जब trust ने खरीदें यह eventually company के पैसें खरीदें से खरीदेंगे उज़ई हैं इन इन shares पे voting right कौन exercise करेगा यह problem है जब यह शोटफुलउइसको दे दिये उसके बाद उन्ट उन्टॉइ करे गा कुई टेंशन नहीं है जब तक वेस्टिय पिरीट चल राएं वेस्टिय का सबसल बता है ना तब तक विह में आप दिया नहीं है तब उन् the trustees of a trust which is governed under these regulations shall not vote in respect of the shares held by trust to avoid any misuse तो यह जो shares held by trust होते हैं इस पर voting right किसी को भी नहीं मिलता है, trust cannot give voting right अथर्वाइस तो misuse हो सकते हैं, आपको समझा है misuse का मतलब क्या है, because यह आगे-बीचे अपने employees को जाएंगे but अभी तो trust के control में है, मतलब company control में है, मतलब director की control में, तो इस कारण से यह आप exercise नहीं को, उन trust के पास जो shares हो उस पर voting right नहीं होते हैं, तो इसको summary में लिखना चाहता हूँ, no voting for shares held with trust क्या-क्या possible problem आती है, इनको पता है, उन सब को तो ध्यान में रखते हुए, उन्होने summary बनाई भी है, उन्होने provisions बनाई, Summary तो हम बना रहे हैं, उन्होने प्रोविजिंस बनाई, 6th point, the trustee should ensure that the requisite approval from shareholder has been obtained by the company in order to enable the trust to implement the scheme and undertake secondary acquisition for the purpose of the scheme, company ने shareholder का अप्रूवल लेना है, यह हमने पहले से पढ़ा है, तो trustee ध्यान रखेगा कि company ने shareholder का अप्रूवल लिया है, बस, तो special resolution, shareholder's approval has to be obtained, simple, तो हमें यह पहले से पता है, shareholder approval to be obtained, यहाँ पे इतना सा लिखा है कि यह किसकी duty है, trustee की to ensure के shareholder का अप्रूवल आपने लिया है, अगर आप secondary acquisition ले रहे हैं तो उसके अप्रूवल लिया है, यह सारे चीज़ें हुई है, तो shareholder का अप्रूवल प्रूवल लिया है, trustee की duty है, यह पिद्दू पॉइंट नेक्स्ट, हाँ, सेवंफ पॉइंट करो, बहुत आपको बातों ही बातों मैंने पहले बताया है, derivative एक अलग concept है, delivery based trading एक अलग concept है, तो derivative के अंदर आप actually shares खरीते नहीं है, आप उसको बस सट्टा लगाते है, खेर वो discussion नहीं रखता हो भी मैं, तो derivative अलग होता है, और delivery based trading अलग होता है, तो यह क्या कह रहे हैं कि trust ने सिर्फ क्या करना है, delivery based, उनको derivative नहीं करना है, उनको delivery based करना है, क्योंकि ideally trust के आप पैसे हैं, उनको shares को तो बस buy करना है, और employee को देना है, कभी कभी क्या हो सकता था risk, हमने trust बनाया, कुछ तूफान लोगों को trustee appoint कर दिया, वहाँ पर उनके पास 20 crore रुप है, अब वो क्या सोच र derivative करता हू, put option, call option, एकदम, full trading आ रहे, मैं 20 के, चालीस तो ऐसे कर दूगा मैं, ऐसा, and then if at all the trust does that, there is a huge possibility of loss as well, नहीं क्लियर किया कि भाई, the trust is not here to make money, the purpose is to buy the shares and to give it to employees, तो trust के पास जो पैसे है, वो shares से secondary acquisition कर सकती है, लेकन वो derivative नहीं कर सकती है, the trust shall do only delivery based transaction, this is something very obvious, वैसे है, के चो आपका trust है, वो करेगा सिर्फ मातर के वल, delivery based transaction, आपको यादे नहीं, delivery based transaction क्या होते है, जिसके अदर आपको actually delivery मिलेगी shares की, shares खरीते हैं, पैसे जाएंगे, और shares हमारे DMAT account मैंगे, delivery based transaction, spot delivery जिसको कहते हैं, 8th point, last point of this page, subject to the requirement of companies, act the company में, लेंद में लेंद मनी to the trust, हमको तो यह पहले से पता है, company हो सकता है के trust को पैसा लेंद करे, on appropriate term and condition to acquire the shares, either through new issue, और secondary acquisition for the purpose of implementation of the scheme, तो company loan दे सकती है, majority cases में company loan कब देती है, मुझे बताव, trust route कब mandatory हो जाता है, secondary acquisition में, तो तभी तो company loan देती है, तो यहाँ पर क्या लिखा है, legally, के company loan दे सकती है, for new issue, as well as for secondary acquisition, और अगर new issue होता है, तो generally trust आता ही नहीं है, यहाँ पर क्या लिखा है, देखो, के subject to the requirement of companies, act the company may lend money to the trust, on appropriate terms and condition to acquire the shares, either through new issue or secondary acquisition, तो उन्होंने legal four corner बड़े रखे हैं, कि आप किस transaction में भी पड़ा था, तो loan देनी की जरौत ही तब पड़ती है, जब secondary acquisition हो रहा है, आप logically सोचो, if the company is issuing new shares, तो उसके अंदर loan देनी की जरौत का पड़ेगी, उसके लिख तो trust को create ही नहीं करना पड़ेगा, ideally, कभी-कभी क्या होता है, कि company combination ले रही है, जिसके अंदर थोड़ to trust, हमको तो यह पहले से पता था, अब सुनना मेरी बात को, अभी रुख जाओ, इस page पे हमने 8 point पड़े, let's try and understand the 8 points, इसमें से हमारे काम के actually 2 point है, बड़ हमने 8 point पड़े, छोटे-छोटे-छोटे 8 point, जिसको हम एक बार समझ नहीं कि हम एक एक point समझ में है कि नहीं, पहला point क्या कहता है, कि दो root है, direct root और trust root, अगर secondary acquisition या gift है, तो trust root mandatory, एक बार आपने root decide भी कर लिया, उसका आप change भी कर सकते हो, but दो condition, special resolution भी पास करना पड़ेगा, और साथ में, it has to be for the benefit of employees, बहुत easy, दूसरा point हमने पड़े, कि एक ही trust multiples की manage कर सकते है, कोई चिंता की बात है, उनको trust में, कितने trustee होना जरूरी है, अगर OPC individual है, तो दो company है, तो एक, trustee कौन नहीं बन सकता, trustee कोई भी बन सकता है, except for, हमारी company या holding, subsidy, associate company के, director, promoter, KMP, और their relative, ये लोग नहीं बन सकते है, बाकी कोई भी बन सकता है, second point, कोई भी shareholder जिसके है, कितने share है, 10% और more shares of the company, ये व्यक है, उसको कोई भी voting right नहीं मिलता है, shares है, ये आपको shareholder का approval लेना होता है, before issuing, before creating the trust, trust सिर्फ डिलिवरी बेस transaction करेगी, and company may lend money to the trust, life compatibly असान लग रही है, first point, fourth point पर focus करना है, exam में fourth point importance रख सकता है, चला, इसकाद में इसी तरह से कुछ और points रिखते हैं, काफी असान असान से, ninth point, for the purpose of disclosures to recognize stock exchange, the shareholding of the trust shall be shown as non-promoter, non-public shareholding, अरे यारो, मदा आगया, सुनना अच्छे से, हर एक कंपनी के अंदर, promoter को भी एक minimum requisite set क्या है, उतना रखना पड़ेगा, कितना, 20%, public के पास भी minimum requisite है, कितना, 25%, अब सवाल या आया, कि ये जो इसके पास share है, trust के पास, दो साल जब तक westing period चल रहा है, तब तक trust hold करके बैठा है share, दो साल, देड़ साल, तीन साल, एक साल, जो भी time period है, westing period के दुरान, the shares are with the trust, तो ये जो पैसे न, इसको promoter shareholding में गिन ले गया, public बोला, इसको public shareholding में तो इसके लिए इस regulation में लिखना पड़ा, कि जो shares held by trust है, shares held by trust है, आप में से कितने बच्चों के sibling रहे हैं, छोटे, बड़े, भाई, बहन, कुछ भी, majority के siblings है, है न, हाँ, वैसे one child culture तो अभी आया है, हाँ, तो ठीक है, majority के siblings होंगे, अच्छी बात, हाँ तो येसे कोई पर कि आप और आपके बाई, जलने दो भाई अगर कभी होते न, तो मुझे लगता है कि मम्मी पापा मतलब मैं आपको क्या कह रहा हूँ, छोड़ो, ideally is one brother and a sister, बड़ कभी दो भाई हो जाते हैं, मतलब मम्मी पापा के लिए बहुत ही परशानी हो जाती है, क्योंकि कैसे समाले इनको, इनको कैसे समाले, और मतलब क्यों समाले कभी-कभी ऐसा लगता है, ठीक है न, छोड़ो इस बात को, तो क्या, घर में एकदम जगड रहे हैं, ठीक है, एकदम आइडियल ही बताओ, मेरे साब से, एक भाई और एक बहन, उसमें बहन बढ़ी हो, वह सबसे आइडियल स दूसरे को, ठीक है, मतलब इमानिटी तो ही नी घर के अंदर, ठीक है न, मानली जब किसी भी चीज़ पर लड़ रहे हैं, for example, you are fighting over remote, कि remote मैं देखूँगा, मैं देखूँगा, कैं, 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 और दो sibling में आप देखोगे, ये automatically घर में देखोगे, for example, you like, you like idli, he will like pizza, he like pizza, you will not like pizza, you like idli, he will not like idli, अरे हमारा नेचर शुरू से वैसे डिवलप होता है, तो automatically आपकी प्रिफरेंसिस है, वो अलग-अलग-अलग-अलग होने लग जाती है, तो for example, जगडा चल रहा है, ये remote के ओपर, क्या देखना है TV के ओपर, ठीक है, और जगडा चल रहा है, तो आपकी माताजी बीच में आती है, और आपकी क्या बोलती है, ना तेरा चलेगा, ना तेरा चलेगा, रिमोड लेके मैं जा रही हूं, are you understanding what I am trying to say, तो at times क्या है कि यहाँ पे हम किसी को दे दे थे, लेके मैं बुले कि Shares held by trustee, क्या लेका है regulation में, The Shares held by trustee will be named as Non-Promoter, Non-P Shares, कि जो Shares held किये गए हैं, they'll be Non-Promoter, Non-Public, कि ना तो Public तुमें मिलेंगे, ना प्रमोटर तुमें मिलेंगे, कि ना तो तुम्हारे 25% में Shares consider होंगे, ना प्रमोटर तुम्हारे 20% में, तुम 25% अपने हिसाब से देखो separately, और तुम भी 20% अपने हिसाब से देखो separately, मतलब तो अगर कोई कंपनी में, आपके academic doubt के आ सकते हैं, कोई कंपनी में cut to cut 25% चल रहा है, तो ये trust आ के secondary acquisition करेगी कैसे, अगर ये trust पुलिक से थुरता भी लेना चाहती है, तो वो तो Non-Public shareholding होगी, ना तो फिर पुलिक 24-23 हो जाएगा ना, तो the point here I want to make is very simple, the shares held by trust will not be considered as public holding, as well as not will not be considered as promoter holding also, ये non-public non-promoter आएगे, तो ना तो 25% को satisfy करने में help करेंगे, ना promoter के 20% को satisfy करने में help करेंगे, तो the shares held by trustee will be non-promoter non-public shares, एक बर और read करते है point को, for the purpose of disclosure in the recognized stock exchange, the shareholding of the trust shall be shown as non-promoter non-public shareholding, ये आपको ये लोडर के requirement होती है, हर quarter end में आपको shareholding बतानी है, तब आपको बताना पड़ता है, ये promoter के हैं, ये public के हैं, तो इस ताहएं पर trust के जो शेयर होंगे, वो जाएंगे, non-promoter non-public, explanation, the shares held by the trust shall not form part of public shareholding, which needs to be maintained at a minimum of 25% as prescribed vendor SCRA, हर जग पर 25-25 बोलते हैं, बढ़ हमारा मन जानता है, कि popular is 25, it can be 10 or 400 crore as well, वहा पर जाने ही रहा हूं मैं चलो, तो 9th point is easy, 10th point पर आते हैं, हाँ, अब 10th और 11th point बहुत important है, हर एक विक्ति का focus है आप है, 9th तक easy थे, 10th और 11th important है, उसके वापिस लट्डू points आजाएंगे, कुछ काम के नहीं है, Shhh, focus करना, secondary acquisition in a financial year by the trust, shall not exceed 2% of the paid up capital of the company at the end of previous financial year, आप अप क्या सोचने है, secondary acquisition करके आप e-sobs issue करना चारहें, तो आप कितने e-sobs issue करते हैं, हम क्या क्या करेंगे, company के total capital का 10% हम मार्केट से ले लेंगे और employees को देंगे, not allowed, secondary acquisition in any financial year is allowed how much? 2%, maximum limit दिए एक year की 2%, कि आप secondary acquisition maximum 2% का कर सकते हैं, हमने सोचा है कि हम इस बार employees को shares देना चाहते हैं, up till 5%, for example 5%, अब ये हमने 2 years का wasting period चल रहा है, तो इस year में maximum secondary acquisition से कितना acquire कर सकते हैं, 2%, next year कितना कर पाओगे, 2%, तो compulsory 1% का क्या करना पड़ेगा, public issue, इस कारण से कभी-कभी combination आता है, क्योंकि एक year में maximum, आप secondary acquisition कितना कर सकते हैं, 2%, अब ये आप सोचो, sir, एक year में maximum 2% है, तो हम क्या करेंगे, ESOP में wasting period दे देंगे 6 years का, 6 साल तक अगर employment में रहें, तो आपको इतने machines मिलेंगे, और हर साल 2%, 2%, 2%, 2% करते रहेंगे, समालो अपने आपको, देखो आगे का है, ये तो per year की limit हो गई, not exceed 2% of paid up capital of the year at the end of the previous financial year, ये in a financial year, मतलब ये पर year की limit है, aggregate limit के आगे दिये समझना, the total number of shares under secondary acquisition held by a trust shall at no point of time exceed the below mentioned limits, as a percentage of paid up capital of the company at the end of previous, at the end of financial year, immediately prior to the year in which the shareholder approval is obtained, तो आप क्या करते हैं, पिछले साल की year end की capital देखते हैं, कितनी हे 100 करोड, तो इस साल मक्सिम पन 2 करोड का secondary acquisition कर सकते हैं, that is okay, 2% in a year, aggregate limit के, for the schemes enumerated in A, B or C of chapter 3, 5% is the aggregate limit, for the schemes enumerated in part D or E, 2% is the aggregate limit, for all the schemes in aggregate, 5% is the aggregate limit, रोको, what do you mean by A, B, C, what do you mean by D, E, A, B, C, A, A मतलब है ESOP, B मतलब है ESPS, C मतलब है SAR, D है General Employee Benefit Scheme and E है Retirement Benefit Scheme, तो अगर आप, वैसे ही मैंने बताया है कि A, B और C ही popular है, यह जो D और E है, यह सिर्फ theoretically हम लोग पढ़ते हैं यहापे, A, B और C के अंदर उन्होंने clearly लिखके दिया है, कि अगर आप कोभी भी ESOP कर रहे हैं, यह ESPS कर रहे हैं, या फिर आप SAR कर रहे हैं, तो आपका maximum कितना aggregate आप secondary acquisition कर सकते हो, 5%, 5% जादा नहीं कर सकते हैं, तो एक year में 2%, एक और year में 2%, एक और year में फिर 1% यहाप, एक scheme के बात को, एक और सवाल आया, सर, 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 एक trust जो है, वो multiple scheme manage कर सकता है, अभी आप scheme specific बता रहे हो, तो हम क्या करेंगे, हमारी trust 3 scheme launch कर रहे है, ESOP, ESP, ESP, SAR भी, तो 5%, 5%, 5%, 15% का secondary acquisition मिलेगा क्या, the answer is no, सब scheme का मिला के भी कितना है, 5%, क्योंकि कोई भी company ऐसा नहीं करती है, कि SAR भ PSP चल रहा है, at a time, एक ही scheme चलती है, ideally, पर अगर दो scheme भी चला रहे हो, तो आपकी aggregate limit हो जाती है, 5%, तो अगर आप multiple scheme भी ले रहे हो, चले का नहीं, trust की limit पढ़ा रहा हो, मैं आपको, ओपर देखो क्या लिखा है, trust के लेके, कि एक trust कितना acquire कर सकता है, that is this limit, सर, अब हम क्या क to have one trust for one thing, one trust for multiple is allowed, उस case में the aggregate limit is gonna be 5%, what you can have, it is optional, that you can have one trust for one scheme, one trust for one scheme, one trust for one scheme, तो अगर आप चाहें तो ये भी कर सकते हैं कि एक ट्रस्ट है उसमें आपका E-SOP चल रहा है एक ट्रस्ट में आपका ESP चल रहा है एक ट्रस्ट में आपका सार चल रहा है इस लाओट देखो one trust multiple scheme की language को पढ़ो एक बार a company may implement several schemes as permitted दीजी दिए रुटार्ट्रेशन थुर सिंगल त्रस्ट तो वो जदा कन्वीनियंट होता है कंपनी को लेकिन अगर कंपनी चाहे तो हर एक सीम के लिए सेपरेट ट्रस्ट वपन करी सकती है ना ऐसा लेट्स उट कंपलीट अब अगर आप चाहें तो एकी ट्रस्ट से मल्टिबल स्कीम चला सकते हैं त्मेक्स इसी हम लोग लेमिट बढ़ रहे थे लिमिट के लिपार यहां पर इयर की लिमिट 2% aggregate limit for ESOP ESPS and SAR is 5% and for General Employee Benefit Scheme and Retirement Benefit Scheme it is 2% और अगर आपका एक ही ट्रस से आपकी multiple schemes भी चल रही है तो भी aggregate limit is how much? 5% 5% I hope you are getting a fair idea about it चला सुना भी अच्छे से ये वापिस चार मार्क है तो अगर मैं स्टार मार्क में पूछनता हूं तो secondary acquisition की limit पढ़ा ही यहां पर secondary acquisition की limit पढ़ा ही है per year you can secondary acquisition से acquire 2% aggregate you can acquire depending on your scheme इधर 5% और 2% so understand मैं चो लिख रहा हूं देखो आप अगरी करते हो क्या ESOP ESPS SAR इनकी अगर मैं बात करता हूं तो limit limit per year is 2% aggregate is 5% of what? of the share capital total ka और वही अगर मैं बात कर लेता हूं general employee benefit scheme retirement benefit scheme तो इनके अंदर limit per year is 2% छोडो aggregate is also 2% only aggregate is also 2% only तो इनके 2% ही secondary acquisition का right है सब लोग मेरे साथ में है आपे चालो अच्छा outside stock exchange off market का मतलब क्या होता है off market transfer outside stock exchange outside stock exchange transactions rarely cases allow किये गए अब आपको बता रहे तो simple कि कुछ rare cases के अंदर outside stock exchange आप personally negotiate करके भी transaction कर सकते है जैसे कि take over code पे जो trigger होता है तो आप promoter से off market ही तो करते हो तो आप transaction तो कुछ cases में off market transactions are allowed तो यह क्या बोल रहा है कि trust कर सकते है off market transaction only under the following circumstances a and b transfer to the employee जब trust employee को दे रहा है तो off market हो रहा है यह कौन सापने stock exchange पे कर रहा है देखो generally हम क्या मानते है सुना मेरी बात को बहुत अच्छे तो आपका पूरा dots connect होंगे generally हमारा क्या मानना है focus here focus here focus here generally हमारा क्या मानना है अगर मानलो मेरे पास कुछ share है मैं decide करता हूँ I want to give shares to her I want to give shares to Dolly कि इनको मैं बेशना चाहता हूँ इनसे पैसे लेगे इनको shares में दे सकता हूँ क्या नहीं यह होता है off market transfer हम लोग जो retail investors है हमें share को compulsorily बेशना है stock exchange पही हम लोग listed company के shares को ऐसे personal negotiation से नहीं बेच सकते it requires a lot of requirement approval and procedure तो यहां पर क्या मानते है हमारा normal mindset है कि off market transfer नहीं होता है stock exchange पही होता है तो उन्होंने बताया कि जब यह trust employees को shares देगा वो तो off market होगा तो regulation ने लिखा है कि वो specifically allowed है कोई यह बोलने नहीं आएगा कि वो illegal है trust off market transfer outside stock exchange employees को shares दे सकता है तेखो company fresh shares allot कर सकती वो तो obvious law है यहां पर trust fresh share थोड़ेना allot कर रहा है allot कर रहा है market से खरीदेवे stock exchange से खरीदेवे share दे रहा है किसी को तो वो off market ही कहला है that is very well allowed So the trust shall be permitted to undertake off market transfer of shares only under the following circumstances a. transfer to the employees b. देखो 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 क्या लिखा है while participating in an open offer under SEBI substantial acquisition of shares and takeover regulation 2011 or while participating in a buyback, delisting or any other exit effort by company generally to its shareholders क्या कह रहा है सुटना क्या कह रहा है पहली चीज़ तो यहाँ आप इप्सो्स कु देजो that is a regular way regularly क्या होगा company shares लेगा trust shares लेगा market से और मार्कत से oh that is a regular means तो यहां से यहां तक तक तो आप सबको समझ में आ रहा है कि यहां से यहां तक सबको समझ में सब आधा है कि trust क्या करेगा trust shares लेगा और off market तरीके से employees को देदेगा जिन जिन लोगों ने ESOP में apply किया है और vesting period पुरा complete किया है अब ये क्या लिखा है सुनना मुझे बताओ आपने बच्चों ने take over code पड़ा है take over code के अंदर एक open offer आता है जहाँ पे normally open offer normally जब company shares issue करती है यहाँ पे promoter shares को खरीदते है company shares को खरीदती है and the one who is holding share can sell his share ये open offer में होता है similar चीज़ buyback के time पे भी होगी जब company buyback कर रहा है मतलब जिनके आप shares है वो अपने share को बेच सकते है जब company delisting करता है या कभी भी exit opportunity देता है तो तब company आपके shares को खरीदने के लिए ready है ना yes or no I repeat again take over कह दो या फिर dissenting shareholders का हम exit opportunity देते हैं वो कह दो आप buyback जब करते हैं वो बोल दो delisting के अंदर भी जब देते हैं exit opportunity इन सब में होता क्या है company आपको कह रही है या company का promoter आपको कह रहा है के हम आपके share खरीदने के लिए ready है yes or no ये समझ में आ रहा है वापस repeat करो question समझ अचे से normally company में shares issue करती है ठीक है but in सब cases में company आ प्रमोटर खड़ा है हमारे shares खरीदने के लिए open offer में क्या होता है एक व्यक्ति आता है acquirer वो कहता है कि मैं आपके share खरीदने को रिड़ी हूँ so in सब cases में any person who is holding share gets a right to sell the share do you agree with this sentence or not you are understanding वापस repeat करता हूँ मैं अच्छे समझने के गोशिश करो बली buyback हो रहा है बली takeover हो रहा है बली delisting हो रहा है in सब cases में issue of security में का difference है issue of security ICDR के अंदर company shares बेच रही है company shares issue कर रही है आपको shares खरीदने इन cases में जब company exit report दे रही है company share बेच थोड़े न रही है company share खरीद रही है गंगा उल्टी बैद रही है और हर बार जब ये company promoter या acquirer share खरीदता है ये बहुत higher price पर खरीदता है और इस बीच इन में से कोई golden opportunity आ गई यार earlier trust was not allowed to sell the share तो trust को share लेके बैठने पढ़ते था because trust को सिर्फ allowed क्या था shares किसको दे सकते हो employee को but ये तो हम सब को बता नहीं ये golden opportunity होती है जिसमें आप अपने shares को company acquirer या promoter को बेच पाते हो at a very higher price फिर आप market से वापिस lower price पे खरीद लो रहा लेकिन यहां पे तो price regulated होता है so the trust has been given a right कि आप चाहो तो इन offers में participate करके अपने shares को बेच सकते हो because this is how even the trust can benefit ना मान लीजिए इन सब cases में exit opportunity मिली 1200 में market price तब 800-900 का होता है तो trust के पास अगा share है तो trust and shares को 1200 में बेच देगा पैसे मिल गया है उस पैसे से 800 में वापिस market से shares खरीद लेगा ना ये कुछ ऐसी golden opportunities है जो कभी-कभी मिलती है आप company के takeover के time पे अगर shareholder है तो you are the lucky one who will be getting an exit opportunity at that higher price यादे पढ़ाओगा ना higher of the above तो यहाँ पर इतना सा point लिखा है कि अगर trust है और trust भी चाहे तो उस time पे अपने shares को बेच सकती है because this is a time to mint money mint money समझते हैं ना this is a time to have an arbitrage profit arbitrage profit भी समझते हैं without any risk वाला profit this is a time to mint money कि आप मस्ती से पैसे कमाऊ ना trust के पास जो share है वो market में 800 का मिल रहा है और वही शेयर इन एक जर्पॉर्चिन बारास को खरीदने को रेड़ी है तो बारासों में बेचो पैसे लो और आट्सों में वापिस खरीद लो complicated नहीं करता हूं आपके लिए मैं वापिस लाता हूं थोड़ा भावू को जाता हूं इंसा क्या करेगा मार्केट से शेयर लेगा और इंपलोई को देदेगा इंपलोई से जो पैसे मेले ओ ठीक है बचावा उनका खर्चा सही है ना लेकिन ये कुछ केस में अलाव किया गया है कि अगर इस बीच को exit opportunity आ गई तो trust उसका फाइदा क्यों नहीं उठाए तो trust उस case time पे अपने शेयर बेच देगा जो भी exit price से वो ले लेगा और उसके बाद चाहे तो trust case option है वो चाहे तो बेच के पैसे कमा लेगा और उतने में वापिस शेयर मार्केट से acquire कर लेगा are you understanding एक छोटा से एक्जांपल से देखता हूं कुछ faces मुझे blank दिख रहे हैं इसलिए मान लो यह हमारा पूरा example है trust चल रहा है trust ने अभी 1 lakh shares खरीद है trust के पास कितने shares है 1 lakh six months के बाद employees का wasting period complete होगा six months के बाद employees को देने है 1 lakh shares six months के बाद employee को 1 lakh shares देने trust ने already 1 lakh shares खरीद लिए खरीद सकता है ने trust of course company से loan loan भी तो मिलता है इसको trust 1 lakh share खरीद के बैठा है 6 महने बाद employees को 1 lakh share देने इस आप के ताहित ठीक है अभी क्या हुआ company के अंदर open offer आया company के अंदर management change हो गया promoter change हुआ होगा तो किसी promoter ने 25% shares acquire की तो open offer आया open offer में जो price calculate हुई तो एक share की कितनी price देने को ready थे वो मान लीजे 2500 और market price क्या चल रहा है मान लीजे 1900 अभी trust क्या सोच रहा है कि हमने 1 lakh share acquire की हमने 1800 1902 रैंडम price पर acquire की थी 1 lakh acquire करके बैठे है वो exit price में हम अपने 1 lakh share कितने में बेच सकते है 2500 और वापिस market में से कितने में से acquire कर सकते है 1900 the trust can make easy money here यहाँ पर कोई risk भी नहीं है ऐसा निए कि risk की जगह पर है तो यहाँ पर trust is allowed to sell the share under the open offer बेच देगा और फिर जो पैसे आ गए उस पैसे से मार्केट से आपसे खरीद लेगा तो इसमें company का फाइदा क्या होता है मैं आपको बता रहता हूं company का फाइदा यह हो जाता है कि company जो loan repay पहले कम कर पाती थी अब जयादा कर पाएगी ना क्यूंग थोड़ा था profit बना लिया यह पर तो यह specifically allow किया गया है are you getting an idea of this point what's over this point but I don't know the you have a kidney कोशिश करें के off-market transfer is allowed only in two cases one so you can give it to employees and second you can participate in the exit opportunity or offer given in case of buyback delisting or open offer under takeover code that is allowed good point is is practically last point चलो अच्छे से बड़े लास्पॉंट कहता है that trust लेकिन having said all of that अब आपको कहा लग रहा हुँ मस्तिर ट्रस्टो पैसे कमाएगा बुले रोको that trust shall not become a mechanism for trading in shares and hence shall not sell the shares in secondary market except under the following circumstances कि trust के बास जो भी share है वो secondary market में बेचेगा नहीं अभी क्या हुआ अब आप लोगों को अलग-अलग मांज़े तो सही है न तो फिर trust क्या करेगा छे मेने का टाइम है जभी कम में मिलेगा ले लेगा ज्यादा मिलेगा बेज़देगा कम ले लेगा स्यादा बेज़देगा करता रहेगा आपने क्या प्रोहिबेट किया अभी तक shares की trading को लेके Trust shall not become a mechanism for trading in shares and hence shall not sell the share in secondary market अब मुझे एक और चीज़ बताव लॉजिकली एकदम basics पे जाएं तो trust को ideally shares का भी sell ही नहीं करने चाहिए Trust का काम क्या है market से secondary acquisition में shares को buy करने का और किसको देने का employees को देने का तो उनको ideally तो sell करना ही नहीं है तो यह बोल रहा है कि नहीं नहीं आप sell नहीं कर सकते except under the following circumstances मतलब A B C D E F और G in G के cases में आप share को sell कर सकते otherwise आप share को sell नहीं कर सकते देखने का पहला to enable the employee to the fund the payment of the excise price the amount necessary to meet his or her tax obligation and other related expense pursuant to excise of options granted under ESOS ESOS and ESOP same है employee stock option plan or employee stock option scheme same होता है समझना यह क्या कह रहे है यार कभी-कभी क्या होता है employee को कुछ पैसा refund करना है यह employee का कोई tax बढ़ना है तो इस case में हम थोड़े से shares को बेच के वो चीज कर सकते है जैसे की समझना हमने 1,000,000 shares खरीद के रख लिये यह employee 6 महीने और job में रहेंगे और फिर उनको 1,000,000 shares दे देंगे respect हो मान लो कुछ employees ने job छोड़ दी तो क्या करोगे मैंने आपको पहले ही बता है अगर वो job छोड़ देते हैं तो उनको उनका पैसा क्या कर दिया जाता है refund अब हमने तो उनके भरोसे shares खरीद के रख लिए थे ना आप क्या करेंगे वह share को बेचेंगे और उनका पैसा है वह उनको कर देंगे refund तो उनको refund करने के लिए भी उनको जो पैसे return करने के लिए भी चाहिए तो हम shares को बेच सकते हैं या फिर उनका कभी-कभी कुछ tax obligation आ जाता है तो अगर हमें उनका कुछ tax भरना है तो वह tax भरने के लिए भी हम shares को बेच सकते हैं तो what are they trying to say first point में अगर amount necessary to meet his tax obligation and other related expense pursuant to exercise of options granted under ESOS तो ESOS में उसने option को grant किया है उसके बाद में अगर उसका कोई tax obligation है या फिर उसका कोई भी other related expense आ रहा है तो इसके लिए shares को बेच सकते हैं तो आप shares बेच सकते हैं employee के ही tax obligation या other expense को meet करने के लिए पहला point दूसरा on investing or exercise as the case may be of SAR under the scheme covered by Part C or Chapter 3 of the regulation अब मालीजी SAR है तो SAR के case में तो shares बेचना ही पड़ता है अगर SAR कैसा है cash settle दे तो सुनना अच्छे से मेरी बात को अच्छे समझना मैं हूं management आप सभे employees example लेलो मैंने आपको कहा कि share की price में जितना बड़ेगा उतना ही percentage से आपकी salary भी मैं आपको दूँगा अब मुझे आपकी salary जेब से देनी पड़ेगी ना तो मैंने कहा कि हैसे अच्छा मैंने अभी 10 लाग share खरीद के रख लिया एक साल बाद अगर वह 10 लाग share actually उसकी value भी बढ़ गई तो उसको बेच हूंगा और जो profit हुआ वही तो आपको bonus की रूप में दे दूँगा ना तो सार अगर cash settled है हमने क्या पड़ा कि सार cash settled हो सकता है equity settled हो सकता है हम presume तो करते हैं कि that is equity settled लेकिन अगर सार cash settled है तो उसके दर आप share को खरीच सकते हैं और time भी डोन का share को बेच दो और जो appreciation हुआ उससे bonus दे तो sir अगर appreciation नहीं हुआ तो तो bonus भी नहीं देना है ना bonus कब देना है appreciation के case में so that also can be done अभी कहता है कि हम syllabus में इत्ता सा पड़ता है actually vision बहुत बढ़ा है तो अगर आप हलका सा समझ पाओगे तो यह कर सकते हैं कि मान लीजिए हमने 1 crore rupees के shares खरीद लिए एक साल के बाद वह shares ही हो गए 1 crore 20 lakh के तो हम 1 crore 20 lakh में shares बेच देंगे और यह 20 lakh रुपए bonus के तोर में सब में distribute कर देंगे और यही तो उनको वादा भी किया होगा हमने कि share का price बढ़ा तो bonus मिलेगा तो इस प्रकार के arrangements होते हैं तो उस case में shares को of course बेचोगे आप तो उस case में shares को sell करना loud है ESOP के case में shares को दिया जाता है बट SAR में तो shares को बेचा जाएगा उसके बाद में इस of emergency for implementing the scheme covered under part D & E D & E कौंसी schemes थी? General Employee Benefit and Retirement Benefit Shares खरीद रखे थे general benefit के लिए और लोगों के retirement benefit के लिए और कुछ emergency आ चुकी है तो emergency के लिए तो रखे थे share को बेज देंगे और emergency को पूरा कर लेंगे So emergency under part D & E of chapter 3 of these regulation and for this purpose the trustee shall record the reason for such sale क्यों बेच रहे Money so realized on sale of shares shall be utilized within a definite time period as stipulated under the scheme or trustee General Employee Benefit or Retirement Benefit scheme में भी ऐसा ही कुछ होता है वह थुदा theoretical है वह इतना popular नहीं है भारत में तो उसमें क्या होगा? कि हमने employee को बोला है कि आपके benefit के लिए आपने जैसे की provident fund सुना होगा तो उसमें पैसा इखटा करके रखते है और उनको दिया जाता है हम आपके benefit के लिए shares इखटे करके रख रहे कि जब भी ज़रत पड़ेगी आपके retirement benefit के लिए तब इन share को बेचेंगे और वहां से पैसा आपको देदेंगे तो उसमें फाइदा क्या हो जाता है अगर provident fund यहां पर पैसा इखटा हो रहा है तो पैसा बढ़ता नहीं है जो आपका contribution वह इखटा हो रहा है यहां पर retirement benefit fund में अगर आपने shares इखटे कर रखें तो जैसे जैसे value बढ़ रहा है तो यह नए concept अभी तो इतने popular नहीं हुए बढ़ इस प्रकार की concept भी हो सकते हैं कि हमने fund में employees के लिए पैसा नहीं रखा है fund में employees के लिए shares रखा है You just imagine कहां पहुँच रहे हैं कि पहले क्या होता था कि एक fund इखटा करते थे fund में हम लोग पैसे खटे करते थे और उसको बुरे वक्त में काम लेंगे अब यह लोग fund में DMAT account बना रहे हैं और DMAT account में shares खटे कर रहे employees के लिए कि बुरे वक्त में काम आएंगे तो वह उस प्रकार से तो जब बुरा वक्त आ गया emergency आ गया और जो purpose उसके लिए उसके लिए time and benefit general benefit next you can sell to participate in buyback, delisting या कोई भी exit offer के अंदर यह हमने पढ़ा already last for repaying of loan if unappropriated inventory of shares held by trust is not appropriated within time यह क्या कह रहे है समझो बहुत detail में यह point भी रुकर रुकर पेज फिलिप मत करो समझा क्या है point flip क्यों कर रहे है बहुत जल्दी यह घर जाने की सम्हाल होगी माम, पक्की बात है चलेगा focus करना है यह क्या कह रहा है देखो क्या कह रहा हूँ exam में ऐसा question आएगा ही नहीं बताओ क्या क्या प्रोविजन है implementation की impossible नहीं क्या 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 it doesn't it cannot यह आपको फसा सकते हैं किसी concept में तो समझने की कोशिश करो I am trying to explain it to the best of my efforts even with a restricted time because हम समय भी इस पे limited दे पाते न तो इस restricted time के अंदर जो best possible समझा सकते हो मैं समझाने की कोशिश करो यह point क्या कह रहा है the same regulation can be taught in five times of the time as well but हमें balance रखना पड़ता है यह क्या कहने की कोशिश कर रहा है आज हमने क्या किया हमारे trust में loan लिया loan हमारे पास आ गया उस loan से हमने 1 lakh shares खरीद लिया 1 lakh shares हम employees को दे देंगे जो जो wasting period में हमारे साथ में रहेंगे end में क्या हुआ employees को हमने shares भी दे दिया हमारे पास 20,000 shares बच गए बच जाते हैं कुछ employees बीच में छोड़के गए कुछ कुछ हुआ और हमारे पास shares बच गए हमारे पास 20,000 shares बच गए अब इस 20,000 shares का trust क्या करेगा आप जो trust बंद करना ना scheme over हो गई क्या करेंगे बेचेंगे और जो पैसा आया उससे loan repay कर देंगे as easy as that वही लिखा भाए देखो इसका मतलब क्या है for repayment of loan if the unappropriated inventory trust के लिए inventory क्या है? और unappropriated मतलब जो employees को दी नहीं है employees को दे दिया वो तो बात खातेम हो गई जो unappropriated है जो employee को दे नहीं पाए उसको बेच कर हम loan repay कर देंगे तब ही तो trust के पुरे so for repayment of loan if the unappropriate inventory of shares held by trust is not appropriated within time तो अगर आपका जो inventory unappropriated वो आप appropriate नहीं कर पाए, employee को नहीं दे पाए time खतम हो गया है, जिन जिन को exercise कर दा था वो कर चुके है, time जा चुका है फिर इसका क्या करेंगे unappropriate inventory का बेचो, loan repay करो, free हो जाओ I'll just take the question after these two points ठीक है नहीं, shares रख लो तुम नहीं, shares को रख लो सम मर जाएंगे, पर यादे रह जाएगे है न, winding up of the scheme भाई साब, scheme ही wind up हो रही है तो share को बेचो, खतम करो and, last point based on approval granted by board to an applicant for the reason recorded in writing in respect of the schemes covered by A, B, C of chapter 3 of these regulations upon payment of a non-refundable fee of rupees 1 lakh to the board along with the application by way of direct credit in the bank account through any FTA, RTG, IMPS or any other mode allowed by Reserve Bank of India Sir, यह क्या हो रहा है हम लोगो ने सुना होगा, सुना हम लोग तेखते है कभी-कभी क्या होता है क्यामान लीजिये आप कोई मंदर में दरशन करने के लिए यह बड़ी-बड़ी लाइन है ना, बाहर एक दिर्ट गंटे तक line में लगया ठीक है, आप जैसे तैसे जैसे से पहुँचे यह पीछे से मिला, दो-ती लोगों से मिलके सीथा दरशन करके लिए होता है कभी-कभी कुछ जगा भी आपन देखते है कि हम लोगों ने बहुत संगर्ष किये, रिल्वे टिकेट के line में लगये, कोई लगया है कभी सुबह चार बिज जाके line में, क्या बात, लगया ना, लगया मैं भी लगया हूँ, मैं भी लगया हूँ, कोई शर्मानी की बात ने ठीक है, और मैं तो यह देखन वाली line में लगा था कर जाना है, कोई और option available नहीं है तब train से ही जाना है, तो आपर सुबह चार-पांच बही लोग line में लगते हैं, और line में लगते हैं मतलब कुछ कर दीन, line में लगी है, क्योंकि line आगे ticket counter खुलेगा 10 बजे तो 4-5-6 गंटे से line में ही लगया लोग, फिर ticket counter खुलता है, फिर एक एक करके line होते हैं अपन वेट करते हैं कि 2-5 minutes होगा है, क्या कर रहा है क्या कर रहा है, वो कटकर जल्दी type कर, क्योंकि हमारे ticket से ला जागे तीर में लोग online भी कर रहे है, और इतने में हम हम पढ़ रहे हैं, उन special treatment के बारे में, सुनना अच्छे से अब, based on approval granted by the board, यह board में कौन से board की बात हो रही है सोचो, board की 2 मतलब हो सकते हैं, या तो company का board of director, या फिर SEBI, security and exchange board of India, पूरा point पढ़ाता हूं, फिर आप मुझे बताना, board का मतलब क्या होगा based on the approval granted by board to an applicant, हमारा एक applicant था जो scheme के इंदर registered था for the reason recorded in writing उसने reason लिखके दिये for scheme covered in A, B or C ABC मतलब ESOP, ESPS या फिर SAR बहुत सालर से चलने वाली schemes हैं हमारी of chapter 3, of these regulations upon payment of a non-refundable fees of 1 lakh to the board आप board को एक non-refundable fees देंगे, non-refundable fees कौन सा board लिता है SEBI तो ये board कौन सा board है SEBI non-refundable fees लिए SEBI ने 1 lakh की और आपसे reason लिया in writing along with the application by way of direct credit in the bank account SEBI ने अपने सीधा credit in bank account लिया है through, anyhow मैं क्यों बता रहे हो, पता नही NEFT, RTGS, IMPS ये सब हाँ, ये भी बता रहता हू तो तीन प्रकार से आपके bank account में पैसे आ सकते हैं One is NEFT, NEFT ऐसा धिरे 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 होता रहता है One is RTGS, ये और धिरे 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 होता है One is IMPS तूफान, lightning, fast speed से होता है Or any other mode, इसके लाव भी Google पे लेगा भी लेगा वह, बहुत अच्छी बात है Or any other mode, I'm just kidding Allowed by Reserve Bank of India तो कह रहे हैं, ये आखरी की दो लाइन बिलकुल time waste ये कह रहे हैं कि SEBI किस तरीके से non-refundable fees ले सकता है क्या होता है कभी-कभी As a student, आपका पढ़ाई में मन नहीं लगता है Cash नहीं ले सकता है आपका पढ़ाई में मन नहीं लगता है तब आप ऐसी कुछ, ऐसी line होती न जिसका कोई मतलब नहीं है अब वहाँ फसे रहते हो, परिशान होते हो कि समझ नहीं रहा और mood अगर अच्छा होता है तो वह एक minute में समझ में आता है कि इसमें कुछ पढ़ने जैसा ही नहीं इसमें कुछ नहीं है कि a non-refundable fees of rupees 1 lakh to the board पर रुक सकते हो, ठेक है, कोई मतलब नहीं है along with an application by way of direct credit in the bank account, थुरू यह क्या बोल रहा है कि RBI ने कुछ means specified कर सकते हैं, जिससे कि SEBI पैसे लेगा, बस वो, तो RBI के specified तरीके से ही लेगा, of course, जैसा आप पूछ रहे है cash वकरा सभी नहीं ले सकता है ठेक है, तो RBI के specified तरीके से एक लाक रुपए सभी लेगा तो यहाँ पर क्या एक special excess है कि कोई भी व्यक्ति scheme के बीच में shares लेना चाहता है, तो यह regulation कहता है कि वो share ले सकता है, provide the scheme should be A, B or C वाली किसम है ESOP, ESP, SAR की scheme है और कोई व्यक्ति, SEBI से approval लेकर आया Approval by SEBI plus reason in writing Sir, कौन से reason पर मिलेगा भगवानी जानत है इन्होंने कोई भी example नहीं दिया कोई case study आज तक देखा है कि किसी को पहले दे दिया हो, but provision उन्होंने बनाया इस regulation के अंदर कि कोई भी SEBI को Approval application देगा SEBI ने Approval दे दिया, साथ में उसने reason बताया in writing के, इस reason के कारण मुझे अभी के भी shares चाहिए, plus उसने non-refundable fees दे दी है to SEBI, तो इस case में भी company directly shares इस व्यक्ति को दे सकती है, हम क्या पढ़ रहेते हैं कि किन cases के अंदर shares sell हो जाएंगे SEBI ने non-refundable fees ले लिये और उसने reason and writing भी दे दिया तो इस specific case में भी उसके shares बेचे जा सकते हैं तो इन cases में हम पढ़ रहे हैं कि किन-किन cases में shares बेचे जा सकते हैं Normally trust का का काम क्या है shares खरीदना, trust का का काम shares बेचना नहीं है Normally trust का का काम shares बेचना नहीं है तो इन exceptional cases के अंदर trust shares बेच सकते हैं क्या exceptional cases है एक बार वापिस देखते हैं फटाफट से पहला exceptional case हो गया कि employee की जिनको ESOS हम दे रहे है tax obligation other expense के ठेक है SAR है तो बेची सकते हैं लोगों को cash benefit कैसे देंगी हम उसके बाद में हो गया अगर D or E है तो उनके emergency के case में भी आप दे सकते हैं उसके आद में buyback, delisting या कोई भी exit offer के अदर participate करने के लिए अगर unappropriated shares बच गए end में तो repayment of loan के लिए भी आप use कर सकते हैं अगर आपकी scheme ही बंद हो रही है winding of the scheme है तो भी आप दे सकते हैं और अगर कोई भी exceptional case SEBI का approval आया है SEBI को non-refundable fees मिली है और साथ में reason and writing दिये हैं तो इन तीन cases के अंदर भी यह तीन चीजी satisfy होते हैं तो इस case के अंदर भी you can actually sell your shares the trust can sell the shares यहां पे खतम होता है हमारा सबसे जो hefty part होता है इस regulation का वो यहां पे खतम होता है इसके बाद का जो हम पार्ट देखते हैं वो इतना hefty नहीं है वो इतना hefty नहीं है actually जो hefty part होता है वो यहां पे खतम होता है समझना अच्छे से एक बार आप सब अच्छों से मेरी request है you'll have to pen just this thing down पूरा नहीं you just have to pen this thing down in that given space only जिससे कि आपका ये जो implementation of the scheme है ये कंठस्त हो के निकल रहा क्या implementation of scheme बाला part है वो पूरा अच्छे से done हो चुका है ये यही पे pen down करना है थोड़ा से space है नहीं हो पे उस थोड़ा से space में pen down करना है इसी प्रकार से कि scheme है वो direct route या फिर trust route हो सकती है लेकिन अगर secondary acquisition या gift है then it is mandatory to go for trust route, change कर रहे है आप route तो आपको special resolution plus it has to be for the benefit of the employees just pen it down once, बड़ा मसा येगा मुझे, हाजी कोई भी query है अब आप पूछ सकते है मस्ती मैं shoot करिये आप जब trust, नहीं हाँ बिलकुल कर सकते है कुछ केसे में promoter exit offer देता है न तो promoter buy कर सकता है यहाँ पर tension क्यों नहीं, डर क्यों नहीं है because the price is regulated by SEBI तो regulate करता है SEBI price को, तो उस case में trust can even sell the shares under the buyback or under delisting regulation to promoter it is allowed company loan देगी trust को नहीं नहीं कुछ पे नहीं हाँ जी सुनो सुनो एकदम chill करके pen down करो 110% आप pen down कर पाएंगे change route change route उसके उपर कहे, scheme, direct route, trust route secondary acquisition या फिर gift है, तो mandatory trust route, यहाँ पर आप अगर चाहते हैं तो आप summary लिख सकते हैं अगर जगे नहीं है second वाला single trust can manage multiple schemes single trust can manage multiple schemes मजा जाएगा H जगडे नहीं क्या बात है the objective is कि यह पूरा regulation वो दिल में उतर जाना अची as it is तो अभी का short term target क्या हुआ यह जो implementation वाला part है यह दिल में उतर जाना सबसे पहले हाँ जी oh मैं उनके बीच में आ रहा हूँ story of my life मैं क्या करेगा अभी actually हाँ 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 सही बात करे है कोई परिशानी ठीक है shh मैं क्या करेगा रोको मुझे देखने तो पढ़गी तुमारे college को ठंडक हो गया मैं side में दुमारे nice ए चलो गदो लिखो time waste मत करो time waste मत करो आप लोग लिखो आप लोग लिखो आप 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 अप आप चली आप प्लीज मुझे आगे बढ़ने दो मुझे रोखो कूमत सुना मरी वाद को हरे ओ हाँ है कैसमें है श्क्रोल को शुकर वार शुकर वार सुना ही दी रहा है क्या चल रहा है आपका सुनो फोर्थ प्रट को बहुत कैरफुली लिखना फूर्ट मुट्रन ए उसमें क्या-क्या लिखना है बता रहता हूं दो चीजे लिखनी है एक तो ये पूरा कार्यकरम लिखना है जिसके अंदर पर लिखते हैं कि कौन-कौन ट्रस्टी नहीं बन सकता और साथ मिनिमूम ट्रस्टी कितना है ये भी लिखना है फोर्थ पॉइंट अच्छी हंट्राइ इसी शक्ले मत बनाओ इतनी प्यारी हंट्राइटिंग है देखो कंपनी के ओपर स्चारमाक मंजे होल्डिंग सब्सिडिरी असोसियेट कंपनी के प्रमोटर डिरेक्टर केंपी अंदर रिलेटेव केंड़ बीट्रस्टी कंपनी के शेर होल्डर नीचे लिखा 10% और मोर जो ओब सब्सक्राइब कर ना जी आप और मोर मतलब कम्पनी के वो शेर होल्डर जिनकी वाप शेर हैं 10% और मोर वो शेर होल्डर नहीं बन सकते उसके पासिए पांट लिखा ना वोज शेरोल्डर सब्सक्राइब कांपनी अनी शेरोल्डर कांपनी वोड़िंग 10% और मोर शेरोल्डर कांपनी वोड़िंग कनोट बिकम ट्रस्टी लाला वह बहुत बढ़िया no voting for shares held with trustee shareholders approval to be obtained shareholders approval to be obtained trustee झाल See you ईट झाल झाल चलिए येस पीपल ये आरो, नहीं मुझे रोको मत मुझे आगे बढ़ने दो श्क्स वाल बता हूँ शेर होल्डर अप्रूवल तो बी अप्टेंड ब्रैकेट में ट्रस्टी मतब ट्रस्टी अस तो इंशूर ठीक है कोई परिशानी तो नहीं है बस ठीक हो गया तिंग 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 येस पीपल I will not be teaching anything further we have to just pen down a lot of things we'll just pen it down and that'll be all yes yes you're welcome प्रूब्साना हुआ क्वेशंस बस प्रूब्साना हुआ झाल झाल गजब बुली ना आगे बढ़ेंगे? क्या बात है आप लोग स्क्रोल बोलते हो मैं एक सिंग लिए घबरा जाता हूँ मुझे सुनाए दिया रोल एई पढ़ाय लिखाई मर्यादा अरे सुनो पढ़ाय लिखाई भी जान दो क्रीम रोल ठेक है? हाँ एई कुछ नहीं है विशाल को बिगाड़ो है आप है विशाल आपके लिए लग से स्ट लगाएंगे आप इन लोगों से बात मत किया करो आप ठेक है? राज सर को पूचु आप राज सर को क्या पूचु मैं? विशाल के साई हारे बहुत बढ़या मैं बीच में आ रहा हूँ यह लोग बोलेंगे रुको मैं कहां ख़डा रहा हूँ? मैं यहां पर खड़ा हूँ यस लिखो लिखो क्या बात है? जबर्दत स्विशाल नहीं नहीं अच्छा है हाँ फुल जुबागी इसरी फुल जुबागी इसरी एक अधन सुनो हसी मजाग ठीक है इसब गंधी चीजे मत किया करो नहीं नहीं I'll tell you one thing चलो लिखते लिखते सुनोगे ना लाइफ में कोई भी ऐसे चीज मत करना जिससे हमने ऐसा हो जाओ कि करनी ही पढ़ रही है ये कुछ नहीं होना चीजी जीवन में कोई भी चीज क्या कैसी बाते करता हो Eeeh Ruko Eeeh Chh I am reading it up ठीक ना अधना लिखा है share based employee benefit क्या के अंदर कांस्यो basic teen regulations होती है वह यह रही तीन regulations जैसे की ESOP, ESPS and SAR उनके लिए लिमित is per year 2% aggregate 5% for general employee benefit scheme for general employee benefit scheme and retirement benefit scheme the limit per year is 2% and aggregate is also 2% yay चलो कोई बात कर दो मैं क्या बात है इस दान मैं स्क्रोल करना चाहता हूं यह सुनो यह भी लिखो A, B & C talks about ESOP ESPS and SAR D & E talks about GPS and RBS लिख लो लिखा ना? बहुत आगे जाओ गया चाहला बहुत वो आरे ओ यह सुनो यह क्या पीचे बहुत अरना अरय यह उरना अरह कर रहे हो यह क्लास पागल हो जाती के संडे के दिन और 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 क्या चल रहा है पीछे कौन सा वाला सर पुछो लो General Employee Benefit Scheme Slash Retirement Benefit Scheme Limit पूरा भिंडी मार्केट कर दिया मैं मैं क्या करू इंका मैं अरे वो नक्को समालो शुछ चले शुछ ए शुछ प्रकेट शुछु ये सुनो सुनो इनको पोड़ो साँ हाथ अगे रखलो कोई बात नहीं आप अपने ठकेवीड़कोई है जैवरिवन रिटेन एवरिधिं अप तिल हेखलो अब सुनो, आज का एक छूटा टूडू बता रहा हूँ, सिर्फ आप जब इस chapter की self-story करोगे ना, सिर्फ ये जो, implementation के दो पेजना ये आपको परिशान करेंगे तो कम से कम implementation के दोनों पेज तो कंठस्ती कर देने, immediately जैसे lecture खतम होता है, आपको time मिलता है, गूगल रहा है, अब ही time मिलता है, जब time मिलता है, इसने आप इसको पड़की खतम कर लेना है अरे, सुनो, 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 notebook को लो, अभी बहुत कुछ बाकी है सिंदगी में हाँ, हाँ, मैंने काये कि मैं कुछ पड़ाऊंगा निबट यवफ तो complete everything, जो pen down करके जाओगे आप लो, यह कौन से पेच पह है ढूंडो जहां पे match होता है, यह उपर recording and writing खुक्ष्छ APPROVAL, BY SEBI, PLUS REASON IN WRITING PLUS, NON REFUNDABLE FI, TO SEBI APPROVAL APPROVAL सेभी प्लस रीजन राइदिंग प्लस नौन रीफंडिबल फी तुसेभी ए गदे हो किती बाते गरते हो यह आपका क्या ब्रेक का टाइम हो गया नहीं वह ठीक है खाओ मुझे खाने में क्लास में अब ढून की निकाल रहे है उसमें खू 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 अराम से कोरेस्ट अरेक या चल रहा है क्लास में देंगे लोग देंगे लोग बस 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 सूपर एक्सेप्शनल केस है और वि अल्ड़ डिन अप्लिया चल मापस्टनोना जो भी आपको कहना है वो आप मन में कहेंगे सब लोग सुनो आपको जो नोट्स के एंड में ये ब्लैंक पेज दे रखा है ना उसके फर्स पूरे ब्लैंक पेज पर आओ सुनो यू हवव दुर्ण ये और पडुट्स को इसको आप उस पेज को लैंड स्केप में लेकर रो प्राचार जा रहना चाहिए यह पूरा डाइग्राम आपके उस page पर आजाना अची है, अब इसको आप कैसे draw करते हो, that's your lookout, अब अपने comfort level के साब से draw करो, landscape लेके draw करो के तो ज्यादा बहतर होगा, इस प्रकार से, के ये आपका, जहां पर सारा written part of the chapter complete हो रहा है, उसके इस page पर, ऐसे landscape लेके, organized तरीके से, पूरा octopus draw कर दो, now what I'll do, I'll zoom in with the respective parts, shh, what you have to do, एक और सी समझेगा, ये मैं zoom in कर रहा हूं, respective parts पर, आपने ये जो ऊपर का पार्ट है इसको लिखने पर साथा time waste मत करना, because ये तो एक मिट में दिमाग में बैठ गया ना, दो रेगलेशन ती मर्जो के, एक बनी, बस, invest more time in writing this down, अब मैं क्या कर र बेह हैं, ठीक है, ठीक है, ठीक है, आपकी कि कर लो, देख लो पहले, बस, नहीं, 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 ये बर राको रेको चैलो, this is done, पहले, जिनको फोर्य देना है वू लेलो, कोई चंतागी बात मिया, यह हो गया है रहो बस नाव जस्पन इड़न और फ्कॉर्स चलो अब ऐसी शकले बनाओगे तो मैं क्या बोलू हो गया जिसको जो करना था अब या रहो चलो स्टार्ट द्रॉइंग दिस अप अप लोग एथी शकले मत बनाओगे जो व्यक्ति जाना चाहता है उजा सकता है बद एंशियों के आप यह द्रॉआ करके हैं और कोई व्यक्ति रुख के द्रॉआ करना चाहता है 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 झाल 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 4th झाल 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 yes we will I hope it all with me I had a basic expectation from you guys that upload on a job in a bit of what I will put it around again and as you all know just say it's after the mother was kept up your seat on a valley so scale up net to fund the history and you take over code or is chapter key sublogue this chapter is a very easy chapter of very easy chapter but I'm going to discuss the part of the course of the discussion that I can revise the question of the question here is chapter key Parishanikya is that I want to study the time of the other time I can study because you can see the introduction of the elaboration so it's easy chapter but it's not generalize how to do it and we don't understand what I want to do a short summary I want to do it so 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 I want to do it चैप्टर को रिवाइस करने बैट इसा लगता है क्या ही रिवाइस करें ऐसा उसके कारण थोड़ा साम एक्टाइम लेकर आगे बढ़ रहे हम लोगने सब्सक्राइब करते चैप्टर के दो पार्ट होते हैं हम लोगने बेस पड़ा था कि दो रेगुलेशन से से भी शेयर ब बात कर रहे थे शेयर बेसंपलाइब बेफिट का पाट बी में लोग बात करने वाले हैं सवरी क्विशन का पाट भी इजी है एंड में डिसकस करेंगे शेयर बेस एंप्लाइब के अंदर आगे बढ़े तो इस रेगिलेशन का चैप्टर नमबर 2 & 3 टो फिर बाउट शेयर में हम लग थुद अगर कांव कांव सी अपनी कमपनी थावरे लिए लिए फूरी लिए उस्टेए कुछ पूर अवरे लिए लिए रट रीटिविट इस पीम शीम शीम, साथिवाइं फूरे इंटरी सोनी ठीटिए इलवरी इनटेट लिए पर तेसिंग पूरे इलें शीम, अगर सेकंडरी एक्विजिशन और गिफ्ट हो रहा है तो फिर क्या मेंडिटरी है रस्टूट अधर वाइस आप डिरेक्ट रूट से जा सकते हैं रस्टूट को सेकंडरी एक्विजिशन पर लिमिट पड़ी इन एए अट्रस्केन मैक्सिमुम अक्वायर हो मच तू और 1 2 & 3 schemes ESOP ESPS and SAR when it comes to general employee benefit scheme and retirement benefit scheme they can acquire only 2% in aggregate as well इस प्रकार को चीज़े पढ़ते हैं फिर जब भी ट्रस्ट इन सिक्योरिटी इसको जनरली तो सेल नहीं कर सकता है कुछ exceptional cases में सेल कर सकता है फिर वो ट्रांसर कर सकता है employees को off-market या फिर वो चाहे तो delisting regulation बोल दो take-over court बोल दो या कभी भी exit opportunity मिलती है महाँ पी participate कर सकता है यह से हमने पड़ा फिर हम आगे बड़े हमने पड़े हमने पड़े स्पेशल resolution पास करना जरूरी है कि जब भी आप ऐसी resolution ऐसी scheme launch करना चाहते है इस regulation के अंतरगत तो आपको एक resolution पास करना होगा then you have to pass separate resolutions for the four cases अगर secondary acquisition involved है तो एक separate resolution आप extra secondary acquisition कर रहे हैं because of capital expansion एक separate resolution आप अपने subsidiary employees को देना चाहते हैं holding employees को देना चाहते हो इस scheme का benefit separate resolution and the last one was अगर आप identified employees को 1% या उस्टाद आप एक separate resolution आप एक compensation committee बनाते हैं यह compensation committee बनती है same like which committee nomination remuneration committee तो आप चाहें तो अपनी nomination remuneration committee को designate कर सकते हैं as compensation committee यहां तक हम सब लोग साथ में life is very easy up till here ऐसे हमने कुछ पिद्दू पिद्दू छोटे-चोटे topics पढ़े जैसे लिस्टिंग करानी है तो अगर हम मान लीजिए पूरा का पूरा scheme regulation के हिसाब से होना चाहिए दूसरा आपको क्या अप्टेन करना है एन प्रिंसिपल अप्रूवल और जब वेक्ती exercise कर रहा है तब आपको क्या करना होगा इन फॉर्म करना होगा चौक एक्षेंच को बहुत पिदू-पिदू चीज़े पड़ी थे कल के लेक्षे के लास्ट में लास्ट सेशन के लास्ट ने डिसक्स क्या था ईस आप एस पियस मुझे बताऊं कौन से में एक कंडिशन होती है इस अप में विच्वन इस पार्ट कि लोकिन और दोनों कि इन प्राइस कें बीकम फॉर्टीब डिटर्मेंट बाइधा कंपनी कीपिंग इन माइंद अकांटिंग साथ में लाइप इजी है वापे साथ में रिपीद इस नौट इफिकल्ट इस ज़स्ट इस वरी जनरल इन नेचर यह प्रॉलम इस चैप्टर क अब हमारा नेक्स्ट आपिक आता है सार चलो बेटाची बहुत बढ़िया आशा करता हूं सब लोग यहां पे अच्छेज देख और सुन पा रहे हैं सार सार के बारे में मैंने आपको अल्री एक आइडिया है कि हाव ड़स सार फंक्शन स्टॉक अप्रीशेशिशन राइट अब यहां पर आपके अप्रीशेशन बेस्ट इंसेंटिवाइस कर दो उससे फायदा ही होता है कि अगर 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 शेयर बढ़ रहा है मतलब इंटायर कंपी इस परफॉर्मिंग वेल अदर्वाइस हम अगर उनके परफॉर्मेंस बेस्ट उनको इंसेंटिव देते हैं त आप उनको इंसेंटिव दे दोगे लेकिन बाकियों को तो आप कुछ भी नहीं दोगे और बाकियों की परफॉर्मेंस के कारण कंपनी का नुकसान हो रहा है लेकिन फिर भी आपको कुछ लोगों को बूनस देना पड़ेगा विकास अच्छे से काम कर रहे हैं तो रादर द इंगो फॉर सार स्टॉक अप्रिसियेशन राइट सार सार के अंदर इतना सा है कि आपका जो बेनिफिट है जो शेर होल्डर सो इंप्लॉईज को बेनिफिट देना चाहरे हो तैट इल बी लिंक्ड विद द अप्रिसियेशन ऑफ द श्टॉक स्टॉक मंजे का शेर स्टॉक इस पीस में यह सब्सक्राइब इस पीस में इस पीस इंचेल कंटेंड दो डीटेल ऑफ दो मैनर इन विज दिस्कीम विल बीमेंटेट कैसे अद्मिस्टरेशन इंप्लिमेंट करेंगे जैसे स्कीम में लिखा है वैसे बहुत अच्छी बात है हमने इस आप में भी बढ़ा एड्रीशन इंपलिमेंटेशन कैसा होगा इस और यह इक इस करेंगे जैसे स्कीम में लिखा है वैसा पढ़ने लाइक बात ही नहीं है अब आपे सम्हों लोग आज दने इधर सार में भी एक है Compensation Committee तो उसी के हिसाब से आपकी पूरी स्कीम चलेगी आगे क्या लिखाया अगे क्या लिखाया अगे क्या लिखाया अपनी सालरी पे 10% का बोनस मिलेगा इफ शेर प्रैस टॉच इसमच अमाउंट तो आपको इतना इतना बोनस मिलेगा अब यह बोनस आप आप इसके है या एंक तो बोनस में निटेक काइं इंसमें इंस शिर्स में भी इसकते है आप बोनस कैसे दे रहे हैं वह रelement नहीं वह बोनस में लेगा depending on the increase in share price war relevant तो सार का बोगा stock appreciation right जब उनका benefit उनका जो उनको फाइदा मिल रहा है उनको जो अप्रिसेशन मिल रहा है उनको जो इंसेंटिव मिल रहा है that is dependent on the share price stock price the stock appreciation right it can be cash settled or equity settled we've already read no sir shall be offered unless the disclosures specified by seven this regard are made by the company to the prospectus are grantees कि हमने हमारे सार के grantees को सब सारा disclosure दे देंगे उसी के बाद में आपी Implement करोगे देखो practically speaking यह जो point है वह आपका इसॉप और यसौस में भी है लेकिन problem कि एशॉप के बारे में और इसौस के बारे में awareness है ईसॉप के बारे में और ESPS के बारे में awareness है लेकिन सार के बारे में इतनी awareness है आप सोचो कि यह जो पॉइंट है यह एक्चुली इस आप और ईस इस पीएस इन दोनों के अंदर भी लिखा हुआ है बस इस पर फोकस नहीं क्या है अब इसको पर करते हैं इस पीएस सार मिनिमम वेस्टिंग पीरिए इस पीएस में नौट एपली केबल वहां पर तो यहां पर अगर आप लोगों को कहना चाहते हूं कि कम्पनी के शेर प्राइस इतने हो जाएंगे तो आपको बोनस मिलेगा तो उसमें आपको ट्यणिया रखना मिनममनन आउन का विकसे लोग महनत करेंगे उसका एैट शेर प्राइस में आने में काफी महन लगता है तो टौज रखा गया है वनियर का ओके राइट आफ सार होल्डर शुन्य पहले भी पड़ चुके हम लोग के जब तक वह बेनेफिट आपको मिलने जाता इस आप है एक साल के बाद में जब आपको शेर मिलेंगे तब आपको सारा बेनेफिट मिलता है यूट राइट टू अटेंड जनल में डाउट आसकता है एक तो डाउट इसका जवाब भी नहीं है एक डाउट तो यहां सकते किसी बच्चे के दिमाग में माली जिए सब्सक्राइब कि उसने कहा कि जो भी लोगों की इस उन्होंने टार्गेट दिया इफा शेर प्राइस तचेस दिसमच आफ्टर रही यह देन ओल फिल गेटर बोनुस ऑफ तैन परसंट अफिर सैलरी ठेक है एक विक्ति सैलरी यह पचास हज़ार कि मारफ ने टार्गेट दिया है कि शेर प एंड में सबको बोनस किस फॉर्म में मिलेगा शेर के एक व्यक्ति की सैलरी थी पचास हजार टार्गेट टाच हो गया इसको बोनस कितना मिलना चाहिए कि यह पचास जार का दस परसेंट पांसो मत करो इसे काम है मैं छोड़ो वह जो गड़े में आप कूद रहो ना बहुत लोग साथ में आ जाएंगे मत करना इसे काम फोकस करो आपे पांच हजार अब सवाल प्रॉब्लम डाउट समझा एमरेफ का एक शेरी 75,000 का है यह कैसे सब्सक्राइब होगा तो इसकेस में कभी भी कंपनी इसका ध्यान रखेगी ना इसे अगर के भी केसिस हो गए तो 100% इस वोड़ बी गिवन इन कैश हां हमारे कंपनी के डिरेक्टर्स वगरा है उनको भी बोनस मिलेगा उनकी सैलरी ही है 50,000,000 अब उनको 5,000,000 का मिलने वाल उसको हम 5,000,000 रुपए के शेर दे रहे हैं तो एक शेर मानलो 78,000 का मुझे बता उसको कितने शेर दे पाएंगे हम करो ना फाइफ लैग डिवाइड बैसेवंटी थाउजंड इसक्स पॉइंट का रहा है अब शेर तो आदा नहीं दे सकते हैं तो क्या करेंगे इस केसमें दे देंगे 6 शेर कितने हो जाएंगे 78,000 26 करो 4,68,000 ना बचा कितना 32 तो उसको 6 शेर दे देंगे और 32,000 रुप उसको लिफाफ में डालके देंगे कहने का मतलब ही इल बी गटिंग 6 चैर्स एंड रमेनिंग पॉर्शन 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 आ गया structure लेक्ष्ट पॉर्शन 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 बॉर्भ याद्थ के बाऴ एक इव ह। नहीं परफेक्ट चल्ड वन दन सेगें तो पहला पॉइंट तो कह रहा है कि फ्रैक्शनल हम दे देंगे एकुटी में कैश में सॉरी नेक्स रीड नेक्स्टू पॉइंट्स आपको अलड़ी पड़ा चुका हूं मैं रेपिटेशन कि अब लोग सब्सक्राइब सकते हैं अब लोग सब्सक्राइब अब कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो करना है अगर किसी व्यक्ति को कुछ हो जाता है तो इसा मान लेंगे उसका वेस्टिंग उसी टाइम पे हो चुका है से मतलब आपको इतना याद रखने अगर आप चुली पढ़ना चाहरे हैं तो कि कोई भी स्कीम हो जाओ अगर किसी व्यक्ति की भृत्य हो जाती है या फिर पर्मनेंटली इंक पैसिटी हो जाती है तो दा कंपनी सब्सको देने पड़ेंगे जितने सब को देने है लेकिन शिफ्ट तो हो रहा है किसी और को बेनिफिट मिल रहा है तो इस सिर्फ इन दो केसे में अलावड और यहां पर आके हमारा सार भी कंप्रीट जाता है लेकिन रुखो अब अगर मैं आपको कल हमने लिखा था ना इसाउप येस अब मैं यहां पर अगर हलक असा सार लेना चाहता हूं सुना नहीं नहीं पीजस्ट इन सम्ट कर पर स्क्रीन पर फोक्स करो पहला मीनिग तो मीनिग के अंदर प्रिपल इचाने है एट्सार के अंदर हो क्या रहा है यू आर लिंकिंग्ग द इंसेंटिव टो बिगवें टो देंप्लोई इंप्लोईज विद शेर प्रैस इफ द्थ is linking in the super easy language if a company is linking the incentive to be given to the employees with the share price that is known as stock appreciation rights it is of two types it can be either equity settled or cash settled what's meaning can the door point to go asan bhasana doosra pricing again yeah but the company's free to determine the terms and conditions cap for target character equity share the tenure character now the company is free to determine vesting period calico one year minimum missing period is one year and lock-in nothing lock-in but I come to fight lock-in is different there's no lock-in when you get sir because I have to be able to show me I hope you're all with me when he's doing any questions up till here life easy children I'm the pilot discuss credit busque provisions could be on this me though gary point other general employee benefit scheme and retirement benefit scheme surely hundred percent focus is can actually you read it once you realize there's nothing here it is completely theoretical so if it is interpretation can I have to which is there don't know cases read both ones Xu? not residue dot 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 एक बार सब्सक्राइब आजओ वापिस आपको समय रिट करनेगा पहले तो बने बता है जिसके पैसे पॉइंट लिखा है यह पांचों स्कीम एक चीज लिखिए कि इंका इंप्लेमेंटेशन कैसे हुगा इंका अपनी स्कीम अपनी थे इस्कीम चाहिए लिखिया तो यहां पर लॉने कुछ ने लिखा है लॉने बस यह लिखा है कि स्कीम विल बी इंप्लिमेंटेट एंडिस्टर आज मैंशन इंड़ स्कीम एंड इस मेड़ाइब कॉम्पोजिशन कमिटी यह हो गया अब उसके बाद में एक लाइन एक बार सब लोग साथ में रीट करते है आज स्कीम श्यर्व इस लिस्टेड लोग सर्ट इस सिट्विशन इस फिर इस कि नोटने सीम रेंपेस की वर अपर पेशन बैस चीम यह अँपर एक 3.2. इस्क्रेट टीन एंड़ इस तो इंडेट्स. इस कॉना ब्राइब एसिज विए मिटीज पॉलेंगे स्टेज की अव the company shall certify the above mentioned point compliance at the time of adoption of such balance sheet by the company is secretary auditor check करेगा कि यह जो चीज लिखी है यह complied है यह नहीं है यह पॉइंट उन्होंने लिखके नहीं दिया है यहां पर लेकिन यह पॉइंट यहां पर भी बिलकुल आ सकता है कि यहां पर इस पर दिची देंगिन यह रिखेंट करेंदी यह चीज लिकी हुई यह रिप यह जीश लिखेंटे करीट आप चाहू तो प्रिंग कर सकते हो ना ठीक है perfect ऑफक्त सेंब जैसे मैं कह रहा हूं फर्ड पॉन्ट प्रेजिए वहां पर निया हुआ है perfect 3rd point वही चीज लिख्यों हए थे से कृटर लो जो चेक्ट लिमेट कि जो कफेडयां है यह नहीं चल परेख what I want you to do कुछ लिखा ही नहीं है सिर्फ यह जो हाइलाइटेड पार्ट अगर समझ में आ जाता है तो यह टॉपिक हो जाता है बाकि तो कुछ काम की चीज नहीं राइन इंटर्प्रेट थी हाइलेटेड पार्ट बायोसल रोहत आप भी कोशिश करो अब बाकि सब भी कोशिश क क्या होता है मोस्ती तो आपको से मीक है सकते हैं लेकिन कुछ चीज है होती है जिसके अंदर मार्ट वेलेट मेंकर्ना इस वरी डिफिकल तो अब उसको अलग अलग तरीके से रिटमीन करते हैं इसा तो इसके वैश्यक्या वांट रेसे मशीन वित उस नोबड़ी इंडिया वो एक चीज़ मैनिफेक्टर गाथ हम इसको बेचने चाहेंगे तो बाकियों के लिए तो उसकी फैर वेल्यू कुछ और हो सकती है उसकी मार्केट वेल्यू कुछ और हो सकती है एक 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 है पुर्वीत रडीयो तू फान हम विश्ने पागल युश्य उडर्ट त्रैंप मजेदार झाल चलिए खूड बॉन्टो ट्राइ ये सर्ट जी बिल्कुट सही बाती कतम होगी अरे एकदम करेक्ट है पहले पही आइल टेल यू कहां पर गलती हुई होगी जिन बच्चों से इंटर्पेशन में गलती होगी आई रिपीट इंटर्पेशन फर उनलाइन सुन वारी यहां पर गलती क्या गलती मिजॉर्टी जनता दस शेयर्स ऑफ दे कंपनी तो यहां पर वो क्या सोचते हैं इस इस अबाउट टोटल शेयर्स कितने अगर वहां से आपने इंटर्पेशन शुरू कि हमारी इंटर्पेशन से होता ही यह लेकिन उस पंड किते इंप्लायर और इंप्लायर ऑर मिघ्न दिया जाता था सए है यह बट प्रॉबलम क्या था आज मान लिए हमने व पैसे आप इन्टेरेस्ट घया तो मैं भी दस पर दे रहोओ आप बिदस रुपर दे रहोओ आप भी दस रुपर दे रहोओ इंप्लोई, employer employee ने मिलके वहाँ पर पांच करोड इखटा कर लिया है ठेक है बट वो पांच करोड पर आपको बस मेसिक minimal interest मिलता था और कुछ नहीं मिलता था वो पांच करोड है वो दस साल बाद भी उतना ही amount रहता था apart from the use utilization we have done फिर यह idea आया कि सुनो ना यार जब हम हमारी company कि पास इतना पैसा पड़ा है we can actually buy shares of the company यह नहीं करों market में invest करेंगे इस पैसे से हमारी company के shares खरीद लेते हैं अब यह company के जो share का price है वो बढ़ता रहेगा जब वो share का price बढ़ता रहेगा तो हमारे यह 5 crore रखा 5 crore रुपर सिर्फ interest की बात की तो तो 5 crore 10 lakh 20 lakh 30 lakh 40 lakh ऐसा कुछ बढ़ेगा तो वह उतना magnify नहीं होगा are you understanding the idea behind this कि यूस तो employee के लिए करना है लेकिन रादर देन keeping it in money let's keep it in shares अब हुआ क्या जब fund manage कर रहा है यह तो of course trustee manage करता है जब वो trustee fund को manage करता था तब वो एकदम उत्यजित हो जाता था उनके 5 crore रिकटी हुए पांच क्रोड के शियर से लिए अभी तो बहुत वैसा investment होता है जिसको आपने कर रखाए जब चाहो आप उसको बेच के वापस cash में रख कर सकते हैं जैसे कि लिक्विड मूचल फंड आते हैं ऐसे कुछ लिक्विड इन्वेस्ट आते हैं वह आप जब चाहो बेच के पैसा तरवर्ट कर सकते हो तो कहने का मतलब यह है कि प स्कीब टोटल 50 Seins इ Damenका अप लिए फिर वेल्यूंwe कौन गरे दीया हूआ है फिर वैल्यू आप जो फार्मला से केल्कुलेट कर सकते हैं एन मार्केट वेल्यू किया कज तो इतना पैसा मिलेगा 3540 से जो भी लोघ्र है जो भी लिए साय χvenir का 10% इतना जो है इतना जो आरज आप ट्रस्ट का इंवेस्ट में कर सकते हो शेर में मैं आपको इग्जांपल देख करता हूं वाली जे हमारा एक हमने स्कीम मना यह के इशेज दुश मैंस के टोटल एसथ बताता हूं तो आसरा के इसका इसका इसकी बैलेन्स शीट के अनदर मझी दिख रहा एक तो पांच करोड का तो कैश ही है और उसके लावा इन्होंने कुछ इन्वेस्टमेंट किये हैं तरेजरी बिल्स करता है ट्रेजरी बिल्स ट्रेजरी बिल्स क्रूड के बस ही है यही इनके दो को इनवेस्मेंट्स है आए और मुझे बताओ किसी स्कीम के पास घर गाडी यह सब थोड़ी ना होगा यहाँ पर प्रैक्टिकली पैसा ही रहेगा या फिर लिक्वेड इनवेस्मेंट्स रहेंगे तो इन्वेस्मेंट्स है अब हम पता करना है यह रहा है हम लोग जो है न हम तो थोड़ा सा शेर्सें निवेस्ट करें हम्सेयर् Souls यह सिर्फ अपनी कम्पणी के..? यह फिर अपनी वूल्डिंग कम्पनी के शेर्ट सकते स्पीडिरी के शेटा बिलाव नी CHS वॉस्टिण लगह सकतें अब यह जो आपका ट्रेशयिट यह कितने का वेल्व वैलिव चारकरोब इसका मार्केट वैल्यू कितना है 4कROड इसका फैर वैल्यू कितना है 4कROड इस चेस्ट और नाइन परसंट केसेज में टिसी हौन्हिए सोब भी दा स tornado कि पर रहे गा कभी-कभी दशकता है for example economic stability नहीं है तो हमने treasury bills RBI को दिये हैं लेकिन हमें डर लग रहा है कि हो सकता है पैसा recover ना हो तो यह 4 करोड का market value हो सकता है 3 करोड हो जाए कल को war situation आ गई RBI पैसा आपस नहीं कर पा रहा है 3 करोड 2 करोड हो सकते हैं तो in those rarest of the rare situation any one of them might reduce but 99.9% यह हमेशा सेम ही रहेंगे तो आपका book value market value fair value whichever is lower it will always be same तो 4 करोड ही आ गया तो 4 करोड प्लस 5 करोड 9 करोड आपके total assets है उसका सिर्फ कितना 10% आप 90 लाग shares में invest कर सकते हो बाकी कुछ में तो आप इस balance sheet में से 5 करोड में से आप चाहो आर्वी अंडेस्टाइब अभी बारत में लोगों का मानना है इधर वांट वांटो कीप इट कंप्लीटी शेयर बेस और यहां पर आकर हमारा प्रैक्टिकली पार्ट यहां पर आप आप यहां पर आके मारा पार्ट इद्व चाप्टर एंड्स आर यू ओल सुबर कंफिबल इस वेट फॉर्टी सेकंट्स कुछ भी कुरी दिमांग में आती है उल जलूल भी ता पूछ सकते हूं उसके आद में विल फड़ावट से गोएड तो दे सेकंट पार दो चैप्टर विच शूपर इस पार बाद से गो आरे पो झालीज शूपर पॉटिर तो आरे लिए में आती है झालीज चाहते हूं दो एक चलिए यहां पाद में नहीं है यह यहां पर सवाल दूब को अधिर आप टो चलो एजब झाल वाद दीडिये इस रेगलेशन वर दीर धिर गाम को बहुत धीर धिर इस्ट्रक्षर दिरीश देडि़ जने इस लिए वह को फिर जन्रल इन नेचर आप समझ रहे हो इतना जन्रल एक हमें लगता है कि यहां इसको पड़ना इसको पड़ना इसको करकर करके मागे बढ़ जाते हैं है तो इसी बड़ी केर भी वेरी कैरफुल एक्जाम में सवाल आ सकता है क्योंकि नया है और जबकि मुझे बताओ एक्शली नया भी है क्या नाई मैं आपको बता है ना कंटेंट is more or less the same बस यह दो अलग अलग रेगलेशन को कभी पेस्ट करके यहां पर रखती है आजाओ आजाओ नितर इतनी देर ऊपर तो नहीं बैठे थे अभी आया हो ना बहुत-बहुत वेलकम आपका नहीं बैठ पाओ गया नहीं बैठ पाओ अरे मैं कर नहीं बैठ पाओ गया हो जाओ फिट फुल लीन चलो इधर और चलो तो फिर यारो हम लोग इस चैप्टर के दूसरे सिस्टे मागे बढ़ता है दस्टें बार चाप्टर अपार्ट बीव दॉट इस स्वेट एक्विट हमने बढ़ा वापिस एक बार दो रेगुलेशन दिया लग अलग दोजार दो की दोजार चौदा की उनको मिक्स करके हम लेग रहा है दोजार की नहीं रेकुलेशन लाए हैं यह इसका चैप्टर बने स्प्रिम्नरी चैप्टर टू एं थ्री टॉक्स बाओ शेर बेस इंप पहले कि स्वेट एकुटी के साथ टॉपिक्स पर नजर कुमा लेते हैं उसके बाद में आगे बढ़ेंगे क्योंकि हमने जब ओवर्व्यू लिया था ऑक्टोबस बनाया था उस हमने सब्सक्राइब को इंक्लूरी नहीं किया था था कि अगर मैं यहां पर देखता हूं सब आख़े एफ से बाद़ा टेशन ओवियू आपको यादे लेफ इंप्लोई फोर्शेर बैसिंप्लोई इंप्लाइब ईसके निशर वाथ मेलिगा था कि इस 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 गवर्जान में रिखा था कि दिस बवन सब्सक्राइब परपश आफ शेर बेसें ब्लाइप बेर यह सं इंप्लोई इसको और डिरेक्टर को और कुछ भी नहीं लिखा है कोई exclusion भी दिख रहा है नहीं दिख रहा है अभी हम सिंपल बढ़ रहे हैं एंड तक जाहेंगे काफी असान डिफिनिशन दिख रही है यह थे इंप्लाइब means employ means a company working in India or abroad and director of the company whether whole-time director or not part-time director whole-time director उसका पीस आप दे सकते हैं और employee का पीस आप दे सकते हैं रुकना अभी बीटू पर आते हैं यहां पर कुछ सीखने को मिलेगा a company whose equities रिस्ट रिस्ट को ने स्टॉक इक्स्चेंज में इस्टेडिक बीटिष इसे इन अच्टेशन को अपने को कमप्ला करना 54 यह जो इसको कमप्ला करना है लिस्टिंग एवाला रिगलेशन जो 2021 21 विश्ट सकते हैं ध्यान से फ़ोर देर प्रोवाइडिंग प्रोवाइडिंग आगचली नो हाव और मेकिंग अविलेबल राइट्स इन देनेचर आफ इंटलेक्ट्ट्र प्रोप्ट ईथ और वेल्यू एदीशन वाट एवॉटेवर नेमक्ड समय अच्छा से विद्ध ने कंपनी लोगा कंपनी लोग इंदर स्वेडी क्रीजियर के पूरी रीटेशन पड़ी होगी यहां पर हम एक्दम छोटी सी डेफिनेशन की बात करें अच्छे समझना इस देफिनेशन के अंदर क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं उन्होंने इतना सका कि आप जब भ इंप्लोई और डिरेक्टर्स बोलते हैं लेकिन जब इन्होंने क्लियरली इंप्लोई की देफिनेशन में डिरेक्टर को इंक्लूड कर दिया तो सेपरेटली और रेक्टर बुलने की अवशकता नहीं है तो यू कन गेव दस्वेडिक्रिश तो और इम्लोई नाओ अगेंस इस तो इस तो इस नहीं विट इन्स थे तो इस दो की आपकेट में और यूचा है तो यूट जोग आपना अच्छे से प्यार मोबच ते उसको बोले उसकी बाखरवडी इस उपर फीमस बाविमस है वो इतना से पैकट बेशने कुछ दो दूट के अए तिवानों की दिवा तो जो भी लोग बाहर से पूने आते हैं देवांट के रोट चितले की बाखरवडी चाहिए उसके लावा दैर आर टाइप आफ बिसकित जो कि पूने की काफी पेवस है श्रूबरी बिसकित तेक है तो बहुत नहीं के लेके जाने एंड इस प्रकार से आपको अपने अपने स समरी में वो तो यार बहुत लोग बनाते हैं पूने के पुरे महराष्ट में पर वहीं का फीमस क्यों है उनके अंदर कुछ तो एक टेस्ट है या कुछ तो बाद जरूर है मतलब वह पन देखते ना वो कुछ तो बाद जरूर है हम लोग हम लोग हम लोग लोग for example इस प्रक वोड़ी रेडी टुपे मनी एन बाइट क्या सब्सक्राइब कोई भी एक चीज है जिसके अंदर उसकी एक्जाक फॉर एक्जांपल बेटर एक्जांपल देते हैं फार्मेसिटिकल कंपनी एक दवाई बना रही है अब वो दवाई का एक्जाक्ट मिश्रण क्या है एक्जाक आप इस डवाई के अंदर आप क्या कितने एमल कितनी कॉंटिक्स कर रहे हैं उसका वैल्यू है वो बताया का नहीं वो बताया का नहीं बट अगर वो बताता है तो उसकी वैल्यू है नोहाँ आज अगर कोई नई चीज इन्वेंट करता है कोई व्यक्ति तो उसने एक फॉर से इंवाइब किया उसका वैल्यू है know-how what I am trying to tell you if your employer director has some know-how which is of value he can tell you I am ready to give you this know-how but let me you give me shares but let me give me shares those shares are termed as sweat equity issues sweat equity shares that I am getting equity shares for something which for which I have worked hard sweat equity share look now again or making available right in the nature of intellectual property rights or value addition by whatever name called IPR talks about that I am only a manic booklet and now I am telling someone that you know make company market on inspire private limited I said this is a book written by me I am ready to give the right of this book to the company written companies should give me some shares company is giving me shares and buying the intellectual property rights of my book for that matter even the lectures elective intellectual property is lecture to be a big intellectual property today if I say the Academy so I am ready to say intellectual property I am I am ready to give me I want equity shares of the company the shares they will give me is equity shares but lip console sweat equity share because I am to the shares refers to what shares sweat it refers to shares refers to shares issued as per section 54 of companies act and as well as this regulation of 21 to employees against which you get you are against which the company is getting know-how or intellectual property right or value addition by whatever name you have to see if you have any value addition will rise to your opinion value is software I have a software made a job of a boy by the world where are you going to be a job of a game made a pubg where are you going to be a of a lot of popular water for which I like a Pokemon go what I am trying to tell you I have to bought two fun interesting game made a game called sell company the shares of the I tell you can't even sellable everything is saleable everything is saleable just keep value I keep seeking as room that's top of the city's there company up with the share that equity that those are so delicious as easy as that तोड़ते हैं थोड़ाँ अच्छे से इसको बीडू अच्छे सब्सक्राइब कामपनी विच इस लिस्टिड सो यह मैं बार बार नहीं बोल रहा हूं कि बेसिक्स में चला चला के बताया था के सबी के सारे तो यह मस्या बेसिक प्रिशुम्शन यह सो अकांपनी विच इस इस इसुएं थे carbon equity shares after complying with and they are complying with one is section 54 of companies act and they're complying with this regulation of 21 इस सेभी शेयर बेज्ट इंपलोई बेनेफिट एंड स्वेट इक्विटी रेगलेशन 21 तो इप यहां पर सिर्फ इंपलोई इस तरह इसलिए तू इसलिए तू इंपलोई स्वेट बद इंपलोई इसलिए दू थे लिए फॉर पहली चीज नोहाव प्रोवाइडिंग नोहाव कि आपको employee know-how दे रहा है डिरेक्टर know-how दे रहा है बदले में आप shares दे रहे हैं या फिर intellectual property right IPR पढ़ा होगा न आपने कही न कही कि सब patent, copyright, trademark सब IPR में आ जाते हैं वह आपको कोई भी IPR दे रहा है IPR और बहिया value addition by whatever name called by whatever name call so this is life अभी भी आसान है इसको याद रखना तरीका बहुत सिंपल है स्वेट इकुटी स्वेट मतलब भी पसीना वाला कि जिसके लिए company के employee director ने बहुत पसीना बहा है बहुत महनत किये और बदले में उनको उसके shares मिल रहे है that is sweat equity share तो इसका definition यही वाला definition पढ़ना है आप बच्चों में से जिन बच्चों ने पहले स्वेटिक का definition पढ़ा था उन्होंने दूसरा definition पढ़ा होगा कोई प्रॉब्लम नहीं है वह अपनी जिगा पर सही है लेकिन यह regulation यह definition देता है हमको यह definition पढ़के जानी है what do you mean by sweat equity shares when a listed company is issuing equity shares after complying section 54 of companies act as well as and I say regulation 2021 to the employees for providing know-how और IPR और value addition बाटेवर नेम कॉल life easy है यह हो गया सब्सक्राइब क्या बढ़ा कि कोई भी company अपने employees को डिरेक्टर को motivate करने के लिए उनको सब्सक्राइब कैसे function करते हैं इसके बहुत अलग अलग टाइप से समझो एक company उस company के अंदर अगर IPR और नोहाओ का बहुत ज्यादा वैल्यू है तो वह company में सब्सक्राइब पिक्चर में आएंगे पर एक्जामपल मान लीजिए यू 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 कोटा फैक्री सबने देखा है सब्सक्राइब नहीं देखा है कोई बात नहीं ऐसे से परिशान मत तो समझाता हूं तो इसा बता गया है कि बहुत बड़ी अकैडमी कोशिश करते हैं मान लीजिए के उन सबके लेक्श्र लोते हैं अच्छी तारीक में सब टीचर के लेक्श्र कर रहा हूं तो मान लीजिए कोटा फैक्टरी में एक अकैडमी है बहुत बड़ी तूफान अकैडमी उसके अधर एक टीचर है जो कि बहुत ही तूफान मतला एक दम स्टूरें आप पीपल लाइक हम लॉट एंड और और लॉट इस चुड़ेंट स्कोर वरी ओड़ी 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 तूफान लीजिए पूरा राइट हमको चीए लुट नहीं पर लेक्टर में इंटलेक्शल प्रपटी वह मेरा कॉपे राइटेट कंटेंट है बड़ी एकडमी वंट्सके इंस्ट्ट्रूट नहीं आपके पाइजे मन्जें पाइजे वह बठाएंगे उनको पुणको समझाने की कोशित काम करो ना आपको क्या काम करते ना आउसटूर इंसीट इंट परफॉर्म फरपर विल यू इक्विटिश्ट इस आपने से नहीं आपने से बनाया है वीुटिव इकविटिश्ट इस अको मतल रहे हैं और बदले में उससे लेना चाहते हैं नोहाव आई-पी आर या फिर वाल्य वैल्य एडिशन वाटेवर नेम कॉल क्योंकि अलग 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 टाइप के नोहाव हो सकते हैं तो किसी भी नाम से बुलाते हो वह अगर उनसे आप ले रहे हैं एक टेकनोलोजी का हो सकता ह आप जरोक्स क्या होता है समझते हैं तो जरॉक्स आज की तारिक में फोटोकॉपी को सबसे पहले लाया था तो अब उसके अंदर भी अलग-अलग रूल्स होते हैं कि को टेकनोलोजी अपलाते तो कुछ एर्स तक आप उसको एक्स्क्लूजिव ली यूस कर सकते हैं तो कु पूरे वर्ल्ड में फोटोकॉपी सिर्फ जरॉक्स करता था क्योंकि मशीन उसी के पास थी तो अपने राइट दे सकते हैं और गवर्मनेट उसको पॉब्लिक्ली अवेलेबल भी करती है तो बाद में वह अवेलेबल हुआ है ना तो सोनी क्या कोई भी कंपनी अब वो जिसने उसको बनाया तो माली जब वह बन गया दो साल हुए अब को बड़ी कंपनी आती है माली किसी इंपलाइब बना दिया बहुत तूफान सा वह पॉपिलर हो अभी इंपलाइब यह कंपनी का नया विक्ति बाहर से नहीं जो फेस्बुक वाट्साप पर डील ता उससे दो इस देते हैं तो कोई भी इंपलॉई को या डिरेक्टर को अगर हम हमारे कुटी को देरें बदले में कुछ भी ले रहे इन में से तो बिल बीक विक वर एज़ एक एक आईडिया लग रहा है अभी आगे जाएंगे तो बहुत बहुत बहुतर तरीके से क्लिर होगा पड इसको भी एक कर दिया है बड़ कोई कारन था या लग था विकल्स यह जो आपके शेडिवेस इंपलोई बेनिफिट है इस टारगेट टू इंपलोई इस एट इनको सेपरेट चैप्टर स्टीए कर एक दम माइंड सेट को चेंज करके इसको फ्रेश तरीके समपड़ते हैं स आपको से एक ओवर्यू दिया है थोड़ा रेगुलेशन पढ़ा दूँगा फिर आपके डाउट्स दूँगा तो बीवन इंपलोई का मतलब एंड देर आफ्टर इश्यों सटिक्रिश इंपलोई नेक्स्ट अब आते हैं कि लिमिट पे बी थ्री में कि मैक्सिमुम क्वांटम ऑफ स्वेडिकुली शेर के हमारी कंपनी मैक्सिमुम स्वेडिकुली शेर के नाम पे कितने शेर इश्यों कर सकती है यूल बी अबल टो अंडेस्टेंड बाई और से रीडिट आपको मेरी आवश्यक्ता नहीं पड़ेगी मुस्लिया आपके हो गया क्या कहीं से किसी फरिष्टे ने कर दिया है क्या वास थाई है चलो यहां पर मेरे पास तो कुछ भी नहीं है हाँ आप सबको टाइम दिया पढ़ने का ना बहुत अच्छे से पढ़ रहा हूँ पंचायती क्या हूँ आप सबस्क्राइब कर दिया है आप what is the limit the limit is that in a year you can maximum issue how much 15% of the capital in aggregate issue how much 25% of total capital life is easy now that IGP the point of time we are learning but we are learning from a very hard mind but we are learning what you should do ideally what you should do is your notebook in the last page we have 4 points where IGP which provision so which page for the provision for IGP or service provision because every place you can't remember but if you have a syllabus I have 6-8 provision so if you have a syllabus you can try to read it so you can read it so you can try to read it so henceforth work into what you can do घर पे जब पढ़ते हैं जहां पे भी आईजीपी का सेप्रेट प्रोविशन आता है तो नोट बुक के लास्ट पेस्ट पेस्ट प्रोविशन को इखटे करते जाओ समझ मेरा क्या रहा हूं चल यहां पर सबसाले नॉर्मल लिमिट मिल गए 50% 25% अब आईजीपी की लिमिट पता लेता हूं फॉर्दर कंदी लिस्टरों आईजीपी शेल भी पर्मिटेट टू इशू नॉट मोर देन 15% पेड़ चैपल फिनेंशल यह सेम सब्जेक्ट टू ओवराल लिमिट नॉट एक्सीडेंग 50% अब टू टेनियर्स फ्रॉम देट इस इंकॉर्परेशन और रज लाजानी आएगा की जोपन ट्रेडिशनली पूरा कंपनी लोग पड़ते थे ना अब दुनिया बदल रही है अब आप खुद भी देखोगे ना पिछले दो तीन सालों में स्टाट अप्स को इतना ज्यादा बूस्ट मिल रहा है फिर हम देखते हैं टेक्नोलोजिकल साट लाइक बिक बजार लाइक डून्जो फॉदर मैटर जप्टो जप्टो लिए ना मेना जप्टो जप्टो नया है दस मिटम प्रॉसरी डिलिवरी आरे मतलब उन्होंने मचा रखी है तो कुछ लॉंडों ने मिलके क्या इखटा गया जप्टो चालू करते हैं जप्टो और में क्या फरक है विक बजार में यह लोग थोड़ा कल तक देते ना वगेरा सेप्टो दस मिनिट मतलब दस में नहीं कर पाते कि क्या चीए आपने डिसाइड किया और आइडिया उसमें टर्म सें कंडिशन हजार रहते होंगे एंड और बिक जो भी एपने बिक प्लियर ना यह सब बहुत भारी थी तो उन्होंने उसको अक्वायर करने की कोशिश की बटकुई अक्वायर करनी पाया देडिन वाटेट अब अगर समय उसकरते तो कली समय ने अपडेट पुश किया था कि अब समय भी 10-minute delivery चालू करना चाहरा है तो आप देखोगे तो वह लोगी तो अब शुरुआत में we can hire 10 people कि चार इंजीनेर आजाओ आप सबको लाग रुपी की सैलरी देरें आप यहां से आजाओ आपको इती सैलरी देरें विकस जितने टाइप जितने अच्छी क्वालिटी का आपको टेक्नोलोजी चाहिए आई-टेंस सही आप अफॉर्ड नी कर सकत तो बिल्ड़ कंपनी सुधा टुमोरों देट बेनिफिट अफॉर्टी वहां पर आपको लिमिट यह कितनी 50% हायर लिमिट है विकसो सारी कंपनीजी टेक्नोलोजीकल कंपनीज रहती है लेकिन वह भी सिर्फ अप्टू 10 यह के बाद में आपको स्वेट इक्विटी का जो ह है वह आपको आपको 25% तक लाना पड़ता है उसके अपने प्रोविजिंस है वो सब सेलिबस पर नहीं है पर हमारे लिए उननों क्या का कि नॉर्मल कंपनी का एग्रिगेट लिमिट इस 25% लेकिन वहीं पर इग्रिगेट लिमिट फॉर आईजीपी इस 50% एन पर यह का लिम 15% पर यह 25% एने एग्रिगेट इसके लिए आपको क्या पास काना होगा श्पेशल रिजुशनी करीप सा भी एक एक लं नॉब फॉपस ऑप्सिंग श्पीश रस्पेशल शुस्य पर इवस ऑप्सिंड श्री शॉस्बाइशल इस्टेमें वोस्य बीलुसर इस्तिमि साथ को बहुत अच्छे से शेर बेसिद्स बेए गडवेफेट के अंदर इंपलाई के डेफेनेशन से सीधा तइक दिया था किसको प्रम requiring को promote those were not a part of employees their promoter coo benefit नहीं दे सकते वह पांच स्कीम में promoter benefit नहीं मिलता लेकिन स्वेट इकृटी से प्रमोटर को दीजा सकते और I'll tell you rather ये तो प्रमोटर को ही देते शुरुवात में लोगों को play direktorn in करते हैं पर मुटर बंजाओ आपको शिर दे रहें तेन पर संट शिर दे दिये तो आपको मोटिवेट करें पर मुटर के लिए न तो प्रमोटर को स्वेडिक शेंज दे सकते हैं को इसमें परिशानी नहीं है ओके पर पासिंग सब्सक्राइब आपको अगर आपको स्वेडिक शिर देन यह समझ में आया यह सिंपल मेजॉरिटी अलग है इसलिए अगर आपको स्वेडिक शिर देना यूवी ठॉर सब्सक्राइब करें आपको उड्न रेजलिशन लिवास अ diye करेंगे आज की तारीक में अगर मान लीजी हम रखते हैं कि हाँ प्रमोटर हमारी सारी जनरल मीटिंग है यह लोग प्रमोटर है इन्हीं को थोड़े और स्वेड़ी की रूप में दे रहे हैं अलाउट तो है हम लोग अप्रूवल पास करने के मिले यह यह लोग अगर वोट क एंड सेकेंड इसके अंदर पोस्टल बैलिट या फिर जिससे इवोटिंग कहते हैं वो ऑप्शन देना कंपल सरी है ना उंडर्टेंड वाइपोस्टल बैलेट इवोटिंग इस गिवन हमें पता है क्या प्रैक्टिकली शिरोलस मीटिंग करने आते हैं क्या अरे टाइम क्य हाँ वहाँ पर आपको इडली सांबर खिलाते हैं पर आने जाने का टिकेट नहीं जेते हैं यह मैंज मत रुकित करने नहीं जा रहे हैं प्रमोटर्स वोट नहीं कर सकते हैं तो बहुत थोड़े से जो इन्वेस्टर्स आएंगे वही लोग डिसाइड कर लेंगे इसलिए हाँ पर मेंडेटरी गया गया कि आपको इवोटिंग का ओप्शन देना कंपल सरी है ताकि जो लोग घर पे भी हैं घर पे भी वह अपने मुबाइल से अपने लैप्टोप से वोटिंग कर सके हैं तो जब स्वेडिक्रीशेर था इस्व कर रहे हैं तब आपको इव आपको सेप्रेट रेडिशन देना रहाँ से आप ब्लैंकेट रेडिशन पास नहीं कर सकते आपको सेप्रेट रेडिशन पास करने फॉर इच इस एक बार जो स्वेडिशन पास किया है उसकी वैलुडिटी होती है 12 months इसका मतलब क्या होता है आज मान लीजिए सारे शीरोलर से मिलकर इस डिरेक्टर को हम 1000 देने को लिए एस स्वेडी कृशियस ओके बड़ एड़ अलॉटमेंट हैस्ट विदिन 12 अगर 12 मंस में उस रेक्ति को अलॉटमेंट नहीं हुआ तो वह जो आपने आपने रिजलीशन पास किया था वह इन्वैलिट हो जाएगा वापे सापको फ्रेश रिजलीशन पास करना पड़ेगा वाद बैट मैटर जहां पर रिजलीशन पास किया था जनली उसकी वैलिटी होती है 12 इसी रुख जाओ यहां पर हमने कुछ अच्छा पड़ा है चार पॉइंट आते हैं 1 2 3 & 4 क्या चार पॉइंट पड़े हमने जब भी स्वेटी कृशियर इश्यू करेंगे स्पेशल रिजलीशन पास करना ठीक है अगर आप स्वेटी कृशियर प्रमोटर प्रमोटर ग्रू जो वोट नहीं कर सकता और जो भी आपके पोस्टल बैलिट या इवोटिंग जिसको कहते हैं उसका ऑप्शन देना जरूरी है सेपरेट रिजलीशन पास करना होगा आपको फॉर इच इश्यू आफ स्वेटी कृशियर और लास आ जाता है कि स्पेशल रिजलीशन पास करें होगी 12 months रुख जाना नहीं रुख जाना नहीं रुख जाना रुख जाना यहीं पर लिफॉर हंड़ पसें यह बताने के बाद में यह टीकप डाउट्स विफॉर जब इस वेडिशियर इस्वेश्यू करने यू इड़ीट पास आ स्पेशल रिजलीशन स्पेशल रिजलीशन पास करना होगा रुख जाओ मुझे बताओ कोई भी स्पेशल रिजलीशन आपको पास करेंगे तो स्पेशल रिजलीशन की वेलिटी कितनी रहेगी थर्ड पॉइंट इडिड़िए सब्रेट रिजलीशन आपको पास करना है एक टो क्या केश सपड़ाया अगर इसफेशल पास करना है नीचे आचा पोइंट था इजिवाला हर एक एष्यू के लिए हर बार जब स्विट इसो कर रहे हर बर सेपर डिलिशन सब्सेपर डिलिशन एच इस्जु अबस्वेदिक अद्यू रिफिट डिलिशन इफ याऊट इस्विट आ इस्वेद एकुटी शिर्थ टू प्रमोटर्स इस सट इस टो प्रमोटर्स बने रहना है प्रोप्चर लेकिन विए श्यूर्स टो चीजों का ध्यान रखना है पहला यहां पर प्रमो टर्स और प्रमोटर ग्रूप जो है इन लोगों को वोटिंग राइट नहीं दिया जाएगा यह लोग कि एंदर प्रमोटर को थोड़ी दिरहे हैं किसी इंप्लॉई को दे रहे हैं तो सब का वोटिंग राइट होगा सिर्फ अगर आप प्रमोटर को इसको हम और सेकेंड इस केस में कि जब प्रमोटर को इस दे रहे हैं तब यहां पर आपको सारे शेरोल्डर्स को कौन सा उप्शन देना जरूरी है यह वोटिंग या फिर जिसको हम पोस्चल बैलिट भी कहते हैं यह देना मेंड़ेट्री कि मैंड़ेट्री हो जाएगा and that is as easy as that हो गया है क्या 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 स्पेशल दिशन पास करना स्पेशल दिशन के वैलिडिटी 12 months रहेगी separate resolution पास करने का for each issue and अगर आप issue कर रहे हैं for to promoter promoter प्रमोटर वोट नहीं कर सकता है और बाकी सब वोट करेंगे electronically के लिए हमने क्या बढ़ा हमने सिर्फ के लिए चार चीज़ें बढ़ी हमने बहुत इजी चल रहा है तक भी if there are any queries up till here you can ask एक दमस्ती से अभी तक मैंने पढ़ाया भी क्या वापिस बढ़ां सब्सक्राइब इंडिया में काम करेंगा बाहर इंप्लॉई है बोड़ फ्रेक्टर्स इंप्लॉई है उसके बाद में आप किसको देने पूरी डेफिनिशन में पड़ी फिर क्वांटम पर यह 15 परसें एग्रीगेट 25 परसेंट फिर हमने पड़ा स्पेशल डिशन पास्ट करना पड़ेगा पहला उसकी वालिटी ट्वेल सै इसके अगरेगें स्वेट इकविटि श्यर्स अब सुनना काले तर्शाय से इक चीज्वांट अच्छे से मिप्राक्टिकी क्या हुरा और सुटिकीक description को साथेंटिक के प्रोवेशन को बहुत ऐखिविञेट किया जाता है इसको आख कह सकते हो इस टाइप ओफ प्रेफरेंशल इस्यू प्रफेद इस्यू सुमझते हम लोग आई सीडियर में प्रफेदिल इशू भी कहरे जनरली अभी भी हम लोग अगर मान लिजे हम किसी भी सेलेक्टिड क्लास आफ पर्सन को शिर्स इशु कर रहे हैं और प्राइवेट प्लेस्मेंट बेसिस पब्लिक का ओफ रॉपन ही कर रहे हैं इस प्रेफरेंशल इशु तब बहुत सारी जगह पर सब्सक्राइब पर पर नहीं है हम क्या लिख देंगे के प्रोविशन्स विल भी अप्लीकिबल सेम लाइग प्रेफरेंशल इशु उसका एक बेस्ट एक्जांपल आचाहेगा प्राइसिंग प्राइसिंग कैसी होगी सेम लाइग प्रेफरेंशल इशु लेकर और वियक्ति को शेर से लोट करते हम अगर किसी बirkति को शेरहर करते करते प्राइबेंट ब्रेफरेंशल इशयू कुलिकला इक की लिख करते हुए तो हम कहते हैं qualified institutional placement प्रिफरेंशल इशु कर रहे है तो आप प्रिफरेंशल इशु कर रहे है क्योंकि आप क्यूआ भी को थोड़ी ना दे रहे हैं क्यूआ भी को अगर दे रहे होते हैं तो वह qualified institutional placement हो सकता है there is no possibility that your employee or director would be a QIB वो तो possibility नहीं है तो इस कारण से हमेशा है प्रिफरेंशल इशु का अदर दिन क्यूआ पी क्यूआ पी को हटा के जो प्रिफरेंशल इशु के प्रोविशन होते हैं वह आते हैं लाइफ हमारे लिए एक्षाइम के लोगाउट सोचने तो अफ़ी असने प्राइसिंग ऑस्ट इसेम लाइक प्रेफरेंशल इशु यह एक चीज़ हमें मिली नेक्स्ट वैलिवेश्ट अब सुना यह दो टॉपिक से जिसमें ज्ञागा सकते हैं यह दो टॉपिक ऐसे जिसमें ज्ञागा सकते हैं बड़ गुड़ पार्ट इस कि इंट्रेस्टिंग है आइव और यहां पर जिन बच्छों का अकॉंट स्ट्रॉंग है उनको काफी इजी आएगा इजी जाए गए है और कुछ लोग सिर पकड़ के बैठें एक्दम से सबको समझा दूँगा चिंता मत करो एक बार खुद से पढ़ने की कोशिश करो कर दो कर दो कर दो कर कर दो कर दो कर दो करल कर दो कर दो झाल झाल कि अच्छा लिए कुछ बच्चों ने पढ़ा कुछ बच्चों ने पढ़ने की एक्टिंग की इधर आजाओ मैं आपता हैं कुछ बच्चे मस्ट अक्टिंग करते हैं यसी मैंने बूला उसके बात अगर मैं दो साल तक भी कुछ नी बोलूगा तो ऐसी करते रहेंगे उनको ऐसे नीजब हां सब सब्सक्राइब करें यह क्या रहे हैं कि आप सुना मेरी बात को सबसे बोड़ी परिशा नहीं क्या पता है अरे मतलब छोड़ो यह एक छोटा सा टॉपिक है अथवे कि गहरायू में डूप जाए ना तो इतना तूफान कंसेप्ट है कि वीकें सटीट फॉर मतलब 10-12 आर्स तस दिस कंसेप्ट समझना क्यों क्योंकि हर एक चीज अगर मान लीजी अगर मतलब इस प्रिशिप का वैलिएशन क्या जा सकता है बट वें इत कमस तू एनी नोहाव एनी इंटलेक्ट प्राप्र एड एनी वैलिएशन हाओ विल्यू थे जब यू वैजघ एड़ जाओ वावाड़ी उसका रेसिपी का वैलिएशन निकाल दो नहीं निकाल सकते ह मतलब how do you value that recipe how do you value that recipe because अब हम कैसे जच करें कि उस recipe से future में कितने समय तक वो लोग पैसे कमाएंगे तो वैलिएशन अगर अपन करेंगे तो ऐसी करेंगे ना the profitability in future तो हमें मानते हैं कि अगले 5 साल तक इस बेस पे चलेगा और इतना इतना revenue होगा so my point is it is very difficult to value any know-how किसी भी copyrighted चीज़ का valuation करना काफी मुश्किल है किसी भी value edition का valuation करना काफी मुश्किल है तो अब हम क्या करेंगे किसी ना किस तरीकिस तो valuation करना पड़ेगा क्यों valuation करना ज़रूरी है अरे भाई उसको कितने shares दें decide करना है आज उसने हमें एक value edition दिया मैं आज मेरे books का मेरे lectures का copyright मान लीजी academy को देता हूं तो उसके बतले में valuation तो करना पड़ेगा न so that's the difficult thing that's a difficult thing तो इन्होंने एक बहुत general बात बोली है कि valuation कैसे करेंगे the valuation of the know-how IPR value edition shall be carried out by a merchant banker इन्होंने बोलके लिखके छोड़ दिया आप भी क्या करना exam में लिखके छोड़ देना examiner भी क्या करेगा चेक करके छोड़ देगा और हमारे बैंकर क्या करेगा expert को बुला लेगा रुक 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 रुकॉ the merchant banker may consult such expert and value as it may deem fit having regard to the nature of the industry and the nature of the valuation of know-how or intellectual property or value addition जैसे की merchant banker जो जन्रल होता है उसका करना है तो मर्चंट इंकर तो शेर्मर्केट का उक्सपर्ट है वह इक सब्सक्वर्ट धून देगा जो कि उस इंडस्ट्री का call for industry expert क्या बताओ कि इसका इस सही है कि नहीं है इन्होंने जो रेसीपी दिए हो सही है कि नहीं इसका वैलुइशन क्या होगा फिर प्रोबैबली कोई कि ऐसे व्यक्ति को फूस इंटु मार्केटिंगें मैनेजमेंट अफ सच आइटम कि इसका वैलुइशन आप कैसे कर सकते हो तो यहां पर भी बात खतम हो जाएगी क्योंकि एक्सपर आने की बात क्या करेगा भगवानी मालिक है इन्होंने भी लिखके दिया आप भी लिखके आजाना कॉपी चैकर भी चेक कर लेगा सब खुश यहां पर लेकिन एक्चुली कैसे वैलुइशन करेगा उसका आंसर ही नहीं है आंसर ही नहीं कैसे वैलुइशन हो सकता है विकुस्ट इस तैम डिफिकल्ट तो वैल्यू एनी इंटलेक्टिल प्रॉपटी रही बट हमें क्या बताया मैं वैलिशन करना किसके बास जाएंगे मर्चंट मैंकर वह गरेगा वह भी सर्टिफाइब करतेगा बढ़वान जाने कैसे होगा इस अब आयल टेलिव क्यों क्योंकि इसके अंदर मैं क्यों क्या थे इसको तेलिट कर सकते हैं इट केन ओनली बिश्कर्स विदिग्स कैसे इसे किसे में कुछ जगपर इस वरी डिफिकल्ट आई गिवेश्माल इस अधिल नौट इस वेलिएशन बढ़ जस्ट रिस्ट वेश्ट वाडिट करने के लिए एक कंपनी का काम था और वी मतलब आप समझे वहां पर चॉप अले ते गैस था कुछ उनका फार्मा का काम होगा अलग-अलग प्रकार के ओल चेमिकल्स थे उसका अब उसके प्रका प्रकार के केमिकल्स लिखें आगे उनकी क्वांटिटी लिखें और यहां पर ड्रम से जाओ कलो चेक करेंगा उसके लिए सब एक है अब आप समझो सोयाबीन ओयल या फिर मूफली का तेल थोड़ी ऐसे करके हाँ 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 ही के नोट चेक इना देर कैमिकल्स तो वाट वाट विली डू तो प्रैक्टिकली करने हाँ हाँ यह लिख रहा है इतना यह सब्सक्राइब इस अब बड़ा साइसा एक रॉड आता है जिसके उपर मैजरिंग शिक लगी होती है अब ऑब एक सब्सक्राइब अब और यह जो निकलता है उसका मैजरमेंट लिया और यह बाला यह थे पाते हो कि वो चीज क्या है अब वाट ईस वाली शनक्राइब करना तो इस वरीडिकल को बेषा वाट बडुटीं बोलरों अबस सब्सक्राइब के जीए मौन करेगा मर्चंद मैंकर के अटेक थे लप अ बफी इक्षे एक्स्ट्री एक्सपर एन यह सब हो सबसे है या नहीं था यह होगा आब वालेशन डेसा महाओ यू विल दॉधा आप्लट उपट फॉपट्विज इन शिंट treatment how will you treat the sweat degree shares in terms of your company's accounting so not just whether it's very vicious issued for non-cash consideration because of them you know how the valuation will be done by merchant banker he may consult कुछ लोगोते ना सब कुछ कर सकते हैं वो कर लेंगे उनको करने की जरूरत नहीं है तो ही में consultant expert and last me he needs a certificate from a chartered accountant कि सारा वैलिशन सभी किया अब आपकाउंटिंट पर यह important है कुछ दो एक साल पहले इस पर for a non-cash consideration आपने non-cash consideration पर इशू किया है कि आपने स्वेडिक रिशे दिए बदले में कैस्ट थोड़ी ना है बदले में उसने कुछ आई पर दिया है such non-cash consideration shall be treated in the following manner in the books of accounts of the company उस non-cash consideration को आप कैसे treat करोगे समझना बहुत अच्छे से where the non-cash consideration takes the form of a depreciable or amortizable asset sir what do you mean by depreciable or amortizable asset समझना अच्छे से it means an asset which can be carried to balance sheet रुकना एक्दा माराम से asset लिखने का बाद में समय दोंगा which can be carried to balance sheet where the non-cash consideration take place of a depreciable asset it shall be carried to balance sheet of the company in accordance the relevant accounting standard or where clause is not applicable मतलब ऐसा कुछ asset नहीं मिला है इट शल्बी expense this provided in the relevant accounting standard sir पता है आपको क्या हूँ अभी कुछ भी नहीं समझा इसक्स बीसेवन इधर आओ नहीं नहीं समझा नहीं समझा इधर आज़ा बीसेवन हंड्रेट परसें फोकुस के साथ समझना बाद समझ मैं आएगी आज मान लीजिए मैं शेर्स इस्यू कर रहा हूं स्कूल सामॏकियो एंधर से गुषं कर रहा हूं पैसे लेकर अपंसक्त बैक मैं अप्लिकेशं ओन टू अपकूंटिअ टेम्च बैक ow तह इसक्थे अचोंट सॉब हो ऱैस इस यह भी बात है एवह सब्सक्तिरक्री यह यर्प accounting entry होती है, bank account debit to share capital account, बिल्कुल सही है, bank balance sheet है यह हमारी, इसमें यहाँ पर हमारा आ जाता है, bank रहता है, यहाँ पर share capital हो जाता है, नौर्मली कोई भी account होता है, bank account, share capital account, हर account में debit, credit, debit, credit, लेकिन balance sheet में क्या होता है, यह आपकी liability side और यह आपकी असे रोती होती होता है, लेकिन this is the credit side and this is the debit side, debit balances और credit balances balance sheet के अंदर उल्टे होते है, यह मेंशे ध्यान रखना होता है, कि balance sheet के अंदर जो भी credit balances हो इधर आ रहे है, तो normally debit credit होता है, balance sheet में opposite होता है, चलो, अच्छी बात है, कुछ लोग इस घूर के मत दे कोई, पढ़ा 11-12 में, ठीक है, focus करना अच्छे से, so now when you are effectively making an entry of bank account debit, तो bank account debit मान लीजी आपने कर दिया 10 lakh, to share capital account credit, यह आपने कर दिया 10 lakh, तो आपकी balance sheet में क्या होता है, bank में debit side में 10 lakh rupees आ जाते हैं, और इधर share capital भी 10 lakh से बढ़ जाते हैं, balance sheet मैच होती है, सब लोग मेरे साथ में यहां तर, this is how we pass accounting entries, right, now the biggest problem in issuing sweat equity share is, sweat equity share में, पैसा तो आई नहीं रहे न, पैसा नहीं आ रहा है, तो अब हमारा share capital तो 10 lakh से बढ़ जाएगा, बड़ यहां पे हमें asset side में कुछ तो बढ़ाना पड़ेगा न, this is the trouble, क्यार हमें मिली नहीं रहे कुछ तो क्या करें, मान लीजिए, अब दो case हो सकते हैं, वो हमें जो चीज दे रहे हैं, intellectual property right, know how, कुछ तो दे रहे हैं, अगर that, if that thing can be carried to balance sheet, कुछ चीजे carryable है, copyright carryable है, कुछ चीजे carryable होती है, balance sheet के अंदर, copyright हो सकता है, patent हो सकता है, trademark हो सकता है, कुछ चीजे आप carry कर सकते हैं, but something like a recipe, you cannot carry it यार, उसको balance sheet पे कैसे लेके जाओगे, तो कुछ चीजे ऐसे assets हैं, जो accounting standard कहता है, कि आप उसको balance sheet में ले जा सकते हैं, कुछ assets बली कितने भी valuable होंगे, उसको आप balance sheet में ले जा, नहीं सकते हैं, तो यहाँ पर सबसे बड़ा picture में issue या आएगा, कि आपको ये check करना है, कि जो आप sweaty precious दे रहे हैं, जो asset मिल रहा है, whether that is amortizable or depreciable or not, means, आसान भाशा में, whether it can be carried to balance sheet or not, any asset which can be carried to balance sheet is amortizable and depreciable, हर साल depreciate करते हो न, तो any asset which can be carried to balance sheet means it is amortizable and depreciable, so you have to see कि वो asset balance sheet में आएगा, मान लेते हैं, आएगा, तो तो चिंता ही खतम, कि हमने मानी जी ट्रेडमार्क लिया है, और बदले में उसको shares दिये, तो हम यहाँ पर क्या account क कर देंगे, ट्रेडमार्क, ट्रेडमार्क account debit to share capital हो जाएगा, share capital credit side में बढ़ रहा है और यह debit क्या हो है trademark, यहाँ पर ट्रेडमार्क आ जाएगा, दस दस लग से, problem solve, problem solve, so when you are able, when you are able to get some asset which can be carried to balance sheet, then to there is no problem, you carry that asset to balance sheet and you give the share capital, balance sheet match, problem solve, परेशानी तब हो जाती है, when you are not, it is not possible, when you are not getting any asset which is carryable to balance sheet, वहाँ पर फस जाते हैं, अब क्या करें, तो वहाँ पर कोई option नहीं है, यह पूरा का पूरा खर्चा, you charge to P&L account, then you make the entry, मैं सीधा effective entry बता रहा हूं, otherwise बहुत सारे account बीच में आते हैं, मैं effective entry बता रहा हूं, effective entry will be P& P&L account debit to share capital account, अब इसमें क्या होगा, share capital 10 lakh से आजाएगा, बट P&L वो इसके पहले आपका एक P&L account बनता है, P&L account में expense की तरह चार्ज होगा, अगर expense आया, तो आपका profit 10 lakh से कम हो जाएगा न, मान लो profit आपका होने वाला था 50 lakh रुपे, उसमें आपने 10 lakh का खर्चा डाल दिया, तो अब आपका profit कितना होगा, 40 lakh रुपे, तो जो profit यहाँ पर आने वाला था, आपका 50 lakh रुपे, मानिजे profit आपका यहाँ पर आने वाला था 50 lakh रुपे, एक अधो, profit कहां पर आता है पता ह से profit कम हो गया तो आपकी balance sheet तभी match होगी आपके पास या तो आपने पूरा खड़्चा expense में charge करना है अगर आपने expense में charge कर दिया है तो profit कम हो जाएगा तो आपकी liability side में क्या हुआ capital बढ़ा profit कम हुआ balance sheet settled या फिर आपको कुछ ऐसा asset चाहिए जो कि बैले शीट में कर पाऊ तो आपकी balance sheet में liability side में आपका capital बढ़ रहा है और asset side में आपका वो asset आ गया तो आपको balance sheet तभी मैं चोगी मैं explanation के लिए ये वारी balance sheet रिउस करता हूं बट presentation के लिए हमारी balance sheet हो जाती है ठीक है अब हमारे लिए मैं बढ़ता हूं सिक्यॉर्डी लॉक से इस वरी सिंपल बट अब वो आपको समझ में आएगा जिस लैंग्विज में आपके लिख रहे हैं आफ्टर अंडिस्टैनिक इन अकांटिंग वे देखना क्या लिखा है और जिन बच्छों को अकांटिंग म स्वेट इकुटी शेट सुनों केस वन या केस चुप पहले हमें यह बताओ कि आपको स्वेट इकुटी शेर के बदले में जो मिल रहा है आपको वेदर इट कैन बी कैरी टू बैलेंशी टॉर नॉट समझना मतलब क्या कह रहे हैं दर नॉन कैश कंसिडरेशन प्रैदर सहर नॉन कैश सब्सक्डराइशन और के सबस्द अंतरए देडम के इस तरह में इंब सत्राइशन नोहें क। स्विंड विच इस डेप्रीशियेबल और अमॉर्टाइजेबल इसका मतलब क्या है विच कैन भी कैरी टू बैलेंशीट ओके तो एक तो केस हो गया कि हमें ऐसा सब्सक्राइब विच कैन भी कैरी टू बैलेंशीट यहां पर तेंशन ही नहीं दूसरा केस हमारा आसेट जो हैना सर वो डेप्रीशियेबल या फिर अमॉर्टाइज सेबल नहीं मतलब इट केनाट भी करिए टू बैलेंशीट तो अहां तक तो क्वेश्चन में दिया जाएगा कि क्या है कि कैसा है वो डेप्रीशियेबल अमॉर्टाइसबल है कि नहीं है इसके आगे हमें इत to balance sheet then the effective entry would be effective entry हो जाएगी आपकी PNL account debit to share capital account यह effective entry हो जाएगी आपका expense भो गया sorry I'm sorry I'm sorry मैंने उदर की entry दर पास कर दी PNL account नहीं होगा effective entry हो जोगी आपको मिल रहा है इसेट अकाउंट डबिट टूशेर कापिटल क्या आपको असेट मिला जो भी आपका डेप्रेशिवली आमोर्टाइब असेट वो मिला वो गया आपका असेट साइड और शेर कैपिटल बढ़ गया असेट मिलता ही नहीं है तो आपका यह यह अपिशन ही नहीं इसको करने का देन यूवाब एक्सपेंस चार्ज इस एक्सपेंस इन पीनलकाउंट पीनलकाउंट यह ब्मार्टी आपकाउंट इसेट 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 शाज कर लो उसकी एफेक्टिव एंट्रियों कि अबना पर लिगते हूं अगर आप उसको लॉजिकली भी पढ़ना चाहिए सिंपल समझो शेर कैपिल क्रेडिट तो होगा अब कुछ तो डेबिट करना है अगर किसी वेक्ति का अगर विक है तो उसको यह याद रखना है आपको बता रहे तो अगर तो इसको यह याद रखना है बस यही है यहाँ पर भी सेवन में लिखावा भी है यहां पर यही है यह नौन-कशा यहीं टेक्स फॉर्म टैट यहाँ इन आहीं मिल रहा है दो दो है तो है कि जो भी आप उसको बैलेंशीट में लेकर जाओगे या उसका एक्सपेंस भी चार्ज करते हो यह हम पढ़ रहे हैं इस एस पर दी बैलन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इस अब यहां पर कुछ लोगों परिशानी हो सकती है मस्ती सब सवाल पूछों अगर यहां इस चार्ट में कोई भी कुश्चन आ रहा है इस यह कैसा है जिन लोगों के दिमागों बैठा तीर के मफिक बैठ गया होगा इस नहीं बैठा है उन्होंने याद रख लिया होगा किसा राशेट डप्रेशेबल अबरेशेबल है तो बैलेंशीट में ले जाएंगे नहीं है तो पिलमिशाट इवन इस नौट इस नौट इस नौटेखल बर अथीच्ट के आपके कानि कैसे वह लिए सब्सक्राइब अच्ट के आपके सब्सक्राइब सब्सक्राइब का जाएंगे उसके पाध में क्या है बच्चों असी बाते है प्लेसिंग ऑफ ऑडिटर ऐसेटिफिकेट बिफोर AGM in the general meeting subsequent to the issue of शेरोलडर असर्टिफिकेट फ्रम होम से कुरिटरियल यह प्रैक्टिसिंग सीए सबस्थ हाएगा चेक करेगा कि सब्सक्राइब करें चाहिए कि रहा है रहा है से क्रेटरियल और यह अर्ट मुझे बताओ यह चीज़ कॉमन है न यह पांच और स्कीम में भी तो थी कि अगर क इस पीएस तो यह एंड पे सेकरेटरियल और बताता था कि यह इस साल में इस चीज़ को लेकर सारे प्रोविशन कंप्लाइब हुए या नहीं होगा इस अन्दर कॉमन पॉइंट कुछ परिशन नेक्स अच्छा पॉइंट वापस चोटा सा सीलिंग और मैनेजिरियल रेमु जिसके अंदर एक लिमिट लगाती एक कंपनी के एक कंपनी के जो मैनेजर्स लोग है जो टॉप मैनेजमेंट है वो कितना पैसा ले सकते हैं क्यों लगाना जरूरी है सुनना तोडे मान लीजिए फॉर एक्सांपल को यह कंपनी है इंस्पाइर इस नॉट पॉब्लिक कंप यही जिंदगी जीनिया हमको एक व्यक्ति कंपनी और पैसा अभी अगर वो डिसाइट पैसा उनी का लगाना तो यहां पे जो मैनेजमेंट पैसा किसका लगा है पॉब्लिक का है अब यहां पे जो मैनेजिंग डिरेक्टर है फॉर एक्सांपल मुकेश्मानी नाओ यहां र दस्तंड तका मैं दसक्रों गाएख महीने का इसलिए आया एक सेक्शन कंपणी दाख में जिसने लिमें लगा कि यहां कितनी स्लिए सकता है तो बहुत सारी वापन वापनी परसन फैफ परसन एक्सर्ण एक्टर एक्षय का अपके लिए कि एक कम्पनी का मैंदेग्तर बिले सेलरी ले सकता है 5% of the net profit कि कंपनी का net profit है उसका 5% इससे जाधा वो रमिनेरेशन नहीं ले सकता यह हो गया एक टॉपिक का ओवर्यू सर उसका यहां पर क्या रिलेशन है यह कहना चाहरे है कि जो स्वेट इक्रीशियर्स मिलते न इस विल बीए पार्ट ऑफ मैनेजीरियल रेम इस फट्रीश इस शेल बीटेट इस पार्ट ऑफ मैनेजर रमपसी लाइनी पढ़ानी थी फॉर्ट ऑफ ऑफ फीजिए फ्ट पॉलिए फॉल्फिल प्लिए पहला तस्वेडिशिए शूट तु डिरेक्टर और मैनेजर अगर दिरेक्टर ए मैनेजर को दिया कहने का मतलब ह तो उसके लिए क्यों आएगा मैनेजर को आप दे रहे हो तो ही ये प्रोविजिन अपला होगा नेक्स्ट तस्वेट इक्रीश इसूट फॉर नॉन कैश कंसिडरेशन क्या आपने उनसे पैसे नहीं लिए है और उनसे कोई आई पी आर्या कुछ लेकिए उनको शेर्स इसू बालन शीट और बदले में उनने जो असेट दिया वह बैले जा भी नहीं सकते हो बहुत कॉम्प्लिके टो रूखना सबसे पहला सवाल तो अब सम्झों कि वह द दूस्ट में वाट इस बाद एक फोर लाक रूपीस अ मंत यह अपर लिमित अगर मुझे सवेटिक एश्य मिल तो फिर तो मेरी लिमिट कम हो जाएगी ना माय लिमिट इस फोर लाक रूपीस मान उसमें 30 को इंक्लूड कर दिया है तो मान लीचे मुझे दो लाक रूपए के स्वेटिक एश्य दिये तो मेरी लिमिट फिर टू लाक का मंत की बच गई ना आयो पिर अंदस्टानिंग तो अगर आप डेयक्टर, बैयरेक्टर, मैनेजरए को दे रहे हैं दूसरी कंडिशन इंपोर्टेंट है अप्रिस्ट रिशानी नहीं है तॉपिक चल रहा है स्वेट इकुटी शेर वेदर इल्बी इंक्लूद इन मेनेजियल राइच नौट श्श्ट इंक्लूद क्यों टेक चलूद सबस्यु घरलिशॉइड इस वेटीकीशियस इफ यह जिवन टू मैनेजर रेक्टरडी तो अस्वेटीक शेर अगर आप दियर तो मैनेजरल रिमिरेशन की लेक्ट में निक्लूद but then it will be excluded if manager or director gives any asset for such sweat equity shares which can be carried to balance sheet वाट समझ में आ रीए क्या स्वैट एक कुट इंक्लूर करेंगे बिलकुल करेंगे अगर आप दे रहो manager को या director को लेकिन नहीं करेंगे एक्सक्लूद हो जाएगा अगर वो manager director ऐसा दे रहे जो किया बैले शीट में ले जा सकते हैं अगर मैं पूरा समप करके एक लाइन में बोलू जो कि difficult line है तो यह हो गया कि managerial remunation में include किया जाएगा अगर director manager को दे रहे और साथ में वो कोई asset ऐसा नहीं दे रहे हैं जो कि बैलें शीट के अंदर लेके जा सकते हैं इंक्लूड इस प्रकार से बढ़ते हैं थोड़ा सा समझना थोड़ा सा असान हो जाता है इसा कुछ नहीं हो रहा है ना सब ठीक है इसा कुछ नहीं हो रहा है ना सब ठीक है अपने चालो किस अपिक अफी आसान है लेकिन वहीं के बीच बीच में कुछ ऐसे चोटे चोटे से ऐसे परिशान करने वाल टॉपिक देता है अब एनिवेस क्या बच्छा के हैं वनस लेस्टिंग अजन इस उसके नाम में जनरल उसको पर अगे हम है इधर ओव लिसेंग बादी खतम तस रेकिशेर बाइन अलसे कमनी शेल बीच लेडिबल फो दिस इंग बात खतम जेकर बिलकुल होगी और लास्ट आया जनरल अब्लिकेशन अब कम्पणी शेल इंशेल इंशिया बैट इतना जनरल है कि आपको इसा पहले सबढ़ा एक बाद रिट करो सब्सक्राइब बहुत अब सब्सक्राइब कोई भी ऐसे ऐसी चीज देता है जो असेट नहीं है तो उसको जा रहा है हाँ है नहीं उसकी लिम उस पर्टिकलर डेरेक्टर की लिमिट उस लिमिट के अंदर इंक्लूड हो जाएगा ऐसा कहा रहे है तो माली जैसकी लिमिट है है ऐसा सोच सकते हैं अब प्रैक्टिकल ऐसा क्यों नहीं होता क्योंकि एक कंपनी के अदर जो अपर लिमिट दे रखी है सब्सक्राइब होगी होगी आपकी सेलरी नॉमली होती ना माले जी मेरी सेलरी की लिमिट लॉग कहता है 50 लाग और मुझे दस लाग रुपे देते सा हां लेकिन अब लॉग उन्होंने बनाया तो बहुत कैर्फ़ली बनाया तो इसके अंदर वह पॉसिलिटी बहुत रहर आ जाती है चली यारो जन्रल पढ़के परिसान हो चुके हो इधर आ जाओ पर इसको मैं रैपकरता हूं फिर आप लोगों से बात करता हूं कोई और अब सब्सक्राइब सब्सक्राइब आध और कापनी शेल इंश्यूर्ट एट एक्स मेर इस सी बात है कि इस से फिलीनटरी स्टेटमें चूड है और दिस्क्लोशर यह तो कान ही लिखा है मुझ्व ऑठ लग एक्सिपे है शेड शून रहा है एं आपको समझ यह ऐसी बात है हो घर से निकल रहे हैं जादीभी बाहर का खानना माइद किसे कुछ लेना वाथ किसे बात करना वाथ फिक्स है पता है हमको क्या बोलेगा है जनल रहेगा के अंदर ये और कोई भी रही है तो सैक्रेटरी अटिट का यह द्यूटी है कि वाके बताएगा ऑपको पड़ा कि नहीं अगर नहीं नहीं पताना था तो आपको पड़ा कि रहा होता में कलको प्रेक्टिसिंग सीस्पानों गया तो आप जाके चेक करोगा शुक्रारी यह वैलिवेशन अकाउंटिंग तो यूब बेटाओ कैसे वालिशन वे वालिशन वे तो चेक वेटर अपनी विदिन सेवेंटेशन देशों शेयर सेंट शेयर सेंटेमें तो रिकटने शॉक्टेशन अभी हम बाख करेंगे जैसी आपने श्वेटी कुछ उगए उसके साथ दिन के अपको स्टॉक एंफॉर्म कितने स्वेट इक शुकिये कितनी प्राइस में आपने शुकिये कितना अमाउंट रिसीव हुआ आपको डिटेल्स ऑफ द परसंटुम में इसूर्ण आपने कॉन से इंप्लॉई डिरेक्टर को दिये दग कॉन्सिक्वेट चेंजिस नदग कापिटल स्टॉक्चर एंड शे क्लास में अच्छा लगता है लेकिन वह सबसादा परिशान करते हैं कोई भी टॉपिक का स्पेसिफिक होना क्लास में परिशान करता है लेकिन वह सबस्तरी में इसी जाता है जैसे कि मैंने आपको 15% 25% की लिमिट पढ़ा दी स्वेटी कुली शेर की यह क्लास में पढ़ते यह प्लिक पाहुए तब स्पिक एक्जमेल कि खाँगे ब्रहन थैस्ट पाहुगे लिए IT स्वेट्पिक लिए प्रहे लाग्या है क्या बाखे लिए क्या लिए धिस इनूमें टिस्टमी विए लिग सिवेट टॉडच भी स्टियर क्यों दिस्ट प्रक्राइब था प्रिश्ट पर इस लिए इपकर श्वेट इक विटी शेर्स होता है अंध और यहां पर आपका धी एंटार रेगुलेशन शेयर बेस्ट इंप्लोई बेनिफिट एंड स्वेट इकुविटी रेगुलेशन इंट इक विटीव शेयर रही है अगर हम देखें तो काफी एजी है रुख जाओ एक चीज़ करने तो मुझको बस 30-40 सेकेंड है दिमाग में डाउट कुछ भी आते हैं तो दोड़ाओ मैं 30-40 सेकेंड में आपको डाउट के लिए पूछता हूँ अब वीफाइब वी शिक्स है वी सेवन वी एट वी नाइन ग्या बाता वी टेन एंड वी इलेवन तो अगर हम देखते हैं तो हमारे sweat equity के अंदर 11 topics है बी 11 और एक इतने तक गया था 13 तक न एक अहां तक गया था कि इफ ए 13 न ए 13 तक तो अगर हम देखते हैं तो इसके अंदर regulation में दो part है part A has got 13 topics part B has got 11 topics super easy regulation दिमाग में synopsis बैठता है और comfortably हम इसको कर पाता है बहुत सही रहे क्या timing करेंगे I hope you're all understanding कोई भी सवाल है तो पूछ सकते हैं हाँ वाइल डैट इस दिफरेंट डैट इस कि जब आप special resolution पास करना चाहते हैं तो special resolution पास करने के पहले यह सारी information आपको शेरोडर को देनी है और फिर आप special resolution पास करेंगे that is one thing क्योंकि आप जब special resolution पास कर रहे हैं तो आपको शेरोडर को बताना पड़ेगा हम किस employee को दे रहे हैं कितने दे रहे हैं किस प्राइस में एक्सेटरा that is different this is after issuing within seven days you have to inform stock exchange why is that so हमें special resolution पास करते रहे हैं बनाना है बताना है यह तो सब companies के लिए हैं लेकिन आपको stock exchange को within seven days inform करना है this is only for listed companies stock exchange listed हाँ पूछो अब इते परिशान क्यों हो पहले सब ठीक है जीवन में हाँ अब पूछो एकदम आरा हम से ठीक है जनरल ऑब्लिगेशन के अंदर आप कहे रहे हैं पॉइंट नंबर थ्री थर्ड पॉइंट है है टोटल अमाउंट रिसीव टुवर्ट स्वेडिक्विशेर ठीक है हाँ तो कैसा होता है एक एंगल है स्वेडिक्विशेर का सुना सब लोग अच्छे से इनका क्वेशन किया है सर यहां पर लिखा है टोटल अमाउंट रिसीव ठूस्वेडिक्विशेर तो स्वेडिक्विशेर में एक टाइप का ऐसा भी इशू होता है जो कि इस रेगुलेशन ने पूरा डिमोटिवेट किया है इसके अंदर आप इम्प्लॉई को या फिर डिरेक्टर को शेर देते हों डिसकाउंट जिसके अंदर आप क्या करते हो मालीजिए शेर है सौर्पे का आप उस इंप्लॉई को कहते हो चलो आपको 40 में देंगे तो अगर आप याद करोगे इसकाउंट तो उसका डेफिनेशन के ता है शेर करो 100 रुपी इसकाउंट अब 30 दे तो इस चेस में यह पूरा मोटिवेट करता है कि उनको छोड़ो आप क्या करो शेर देखके और उन से कुछ एच्ट लो तो आप देखोगे तो पूरे रेगुलेशन के अंदर उस बारे म बात नहीं कि वहिए हैं डिस्चाउट पेशु करकें पहले से रगलेशन था उसके इंदर स्पेसिफिकली डिस्काउट इसु करने की बात की गई थी तो बिलकुल डिस्काउट पेशु कर जासकता है कि बिलकुल लगेगा पूरा प्रोसीजर से मुगा special resolution 100% अराम से पूछो तीस चालीज सेकेंड है हाँ है हम पढ़ रहे हैं क्या क्या चीज़े लीगली अलाउड है अब अगर कंपनी की स्पेसिफिक नीड हुई कभी तो कंपनी ऐसा करेगा अधर इसको नहीं करेगा कि इस कि मिट पफर्ब ऐसे कौन करता है भाई अब बिलकुल हो सकता है बिलकुल हो सकता है नहीं नहीं कि येस बीबल स्वारियोल सूपर कमफ़ड़ेवल एक बार चलो किसी बेक्तियों को चीज़ पूछना रहा है क्या तकि यहांसे चुछ तॉपक करते हैं और उसके आत्रीवह पूरा रीकाप दो बाद में रखते हैं पहलीव एक रिकाप करते हैं एक यहांसे चुछ टॉपिक हैं बी वन सब लोग साथ में बोलके इसको खतम कर लो ताकि आज ही आप घर जाएंगे टॉपिक पढ़ते हैं अभया स्टीट एन लाइफ सबसेला डेफिनेशन वेंप्लाइशन इस्यू ऑफ स्वेडिकूरी शेर के इंपलाई में कौन आता है इंपलाई वेदर वरकिंग इन इंडिया और अबरोड डेरेक्टर रफदे अब मेधर होल व्ल्याम और राविस इसी के डिरेक्टर बाली होल तेम पार्ट-्देम इंकुर रत हां एक पर इंडू और शुजर् सभरेशन में पर म्यां पर जिप्डिशन उन में पैप प्रिशन होरे को एकूरी शिस इस इस बाइट भ इंपलोई फॉर्दर नीचे के लिखा है हूँ प्रवाइज ओड नोहाव और आई-पी आर और वैल्यू अदिशन बाइव नेम कॉल एक बार स्केरफुली मैं बोल रहा हूं सब लोग अच्छे सुनना ठीक है क्या करना लोग पढ़ रहे हैं कि सवेडिक्री शेयर स्वेडिक कोशिश करें बार सब्सक्राइश इंपलाइश इंपलाइश इंपलोई नेक्टी वन फॉर्ट वेड़न विडिक्री वन तू इंपलोई फो प्रवाइदिंग नोहाव और इंटलेक्ट्ट्यल प्रविटियर और वाल्यू आइशन बार नेम कॉल यह हुआ है पर हमारा सब्सक्राइब क्वांटम इन यह 15 पर सब्सक्राइब कापिटल एन एग्रीगेट इस 25 परसेंट फिर हमने पड़ा कि जो आई जीपी होता है उसको कहा तक जाना लाओड है 50 पर सेंट तक फिर फिर स्पेशल दिलिशन यहां पने पड़ा का प्राइसिंग प्रेफरेंशल इशू उसके आता है वैल्यूएशन कौन करेगा मर्चेंट बैंकर ही में कंसल्ट एक्सपर्ट ही हास तो डेका सर्टिफिकेट फ्रॉम इंडिपेंडेंट चार्ट चार्ट अकांटेंट के अकांटिंग सब्सक्राइब का आपका जो नॉन कै सब्सक्राइब करेंट तो बैलने शीट सोर्योवर इफ यह नॉट रसीव नॉट रसीट इन इस अच्छिट थैन युल बी चार्टिंग एस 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 एक्सेंस लाफ इसी थैन जो सेक्रेटरी लॉट्टरी उसको यरेंड परिपोर्ट किंदर लिके दियना है तो अल्ट अल्ट रेक्री विंपलेच वित सीट रडुट सेक्षा नॉट रूट एफ ऐन एदेटर विए विल्स विब्स स्राइब बैलनेजिव नॉट इस पर इस देट लिमिट थो लिमिट एक्स्या झायगा अधर्वाइश् हो जाएगी जनल अबले किना पड़ा एक्स्रेटरी स्टेविसार डिस्क्लोशन होने चाहिए सेक्रेटर अरिटर का सर्टिफेट ना चाहिए और आपको स्टॉक इस विदिन सेविट इस इन फॉर्म करना बाइब आल फीज थिंग्स आए होब यूर आप अपलो यहां पर हमारा यह वाला रेगुलेशन साइग्ण मस्ति में यह पुरा रेगुलेशन इंपलीट हो जाता है इस पूर्पिपल सब्सक्राइब तुम एक गड़ाइं थे रप दियुक्ति कुछ पूछना था पूछ सकता है रुख जो रुख जो पेंडाउन में कर रहा हूं थेक है चलना मन पेंडाउन कर नहीं करनें को सर पर हमारी इच्छा है के पेंडाउन हम जो ना करना चाहते हैं पर नहीं भी करना चाहते हैं ए रुको कर दो नहीं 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 छोड़ी दी चीज़ें मैं बता देता हूं ओवरॉल भी क्या पेंडाउन करना है ताकि आपको समझ मायाएगा वान तू थ्री सिर्फ तीन करके बी लेवें तक नंबर दे दो और उसके पीछे जो पेजिस ब्लैंक है उसमें जहां पर जगे है वहां पर और अर्गनाइस अरीके से लिखो कि यह आपको लिखने में बहुत फटावट से लिख लोगे आपको समय लगेगा नहीं फूश्यों में पने लगुति आप वड़ा विफ लगको अपने लुद के लिखने हुतित पने लुद के लिखने है वो उपर मैंने ट्रीटमेंट लिखा है कोड़ वर्ड में तो आप लोग समझ जाना ठीक है ना ठीक है एए नइए आप एक्जाम पास ओजो फिर एक्जाम के बाद ने अपना रफरेंसिंग देदिना वाले बी नाइन टेन पेज बीन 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 विरा इन रेफरेंसिंग देदो एक है चला अब जी जान से पेंड़न करना शुरू करदो आए आए यौल आप फोटोस असवल आप लोग उससे लिख सकते हो जैसे आपको लिखने लिखो अब फुल स्वीड में लिखो well for this session thank you so much for a nice nice spatial and I will see people tomorrow thank you so much bye bye you